नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास के अंदर। आज हम एनसीईआरटी की सीरीज में बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है क्लास शुरू कर रहे हैं, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पार्ट टू, जो कि आपकी क्लास टेंथ की है और नौवीं क्लास तक हमने ऑलरेडी जो है क्लासेस कंप्लीट कर दी हैं Polity के पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना। एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन, मेरा नाम जगदीश चंद्र जांगिड़, आप मुझे जे जे सर के नाम से जानते हैं और डेफिनेटली मैं यहाँ पे आपके जनरल स्टडीज के अंतर्गत इंपॉर्टेंट Polity सेगमेंट में आने वाली एनसीईआरटीज को इन्वॉल्व करने वाला हूँ। दोस्तों आइए आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे सबसे पहला जो है आपके पास में चैप्टर है ना, लोकतांत्रिक राजनीति के अंतर्गत और डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पार्ट टू के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण रहने वाला है वह है आपका, देखो टोटल आपके पास में यह चार यूनिट है, है ना, और लगभग लगभग दो दो चैप्टर हर यूनिट के अंदर दे रखे हैं। तो पहली यूनिट हम यहाँ पे स्टार्ट करें दोस्तों पावर शेयरिंग पे। कौन सी है? पावर शेयरिंग पे है जो इस यूनिट को हम लोग स्टार्ट किए देते हैं दोस्तों। पावर शेयरिंग क्या होती है और क्यों यह जरूरी होती है? हमने कहा सर अगर सत्ता, अगर शक्ति, अगर आपके पास में रेस्पॉन्सिबिलिटीज कह तो उस रेस्पॉन्सिबिलिटीज को कंप्लीट करने के लिए जो गवर्नमेंट अपनी तरफ से काम करती है वो सारा the one who is calling the shot, the one who is making the decision, अगर एक ही आदमी करे, एक ही ग्रुप करे, एक ही जाति या एक ही धर्म करे, तो बाकी लोग क्या करेंगे वहां पे, राइट? वहां पे क्या असंतुलन आ सकता है? हमने डेमोक्रेसी को तो बेसिकली यह काम कहा कि सर लोकतंत्र का मतलब होता है जनता का जनता के लिए शासन, राइट और रॉन्ग, है ना। हमने कुछ ऐसा ही कह के पढ़ा उसके बारे में, है ना, हमने तो कुछ ऐसा ही पढ़ा है सर। पर अब जब बेसिकली हम कहने की कोशिश कर रहे हैं कि सर अगर डेमोक्रेटिक हमारी कंट्री को होना है, लोकतांत्रिक होना है, तो सर पावर शेयरिंग करना जरूरी है, है ना। ये ऐसा नहीं हो सकता कि मोदी जी कहेंगे कि आज से हम ही बेसिकली हम है, तुम कुछ भी नहीं हो, है ना। आज से बेसिकली संविधान साइड में, आज से सारे सीएम साइड में, है ना, प्रधानमंत्री पूरे देश को चलाएगा, हर राज्य को भी चलाएगा, नहीं हो सकता, राइट। अतएव यहां पे पावर शेयरिंग होना जरूरी है। तो पावर शेयरिंग क्यों जरूरी है आपके पास में, आओ उसके बारे में बेसिक जानकारी लेने की कोशिश करते हैं। देखिए, power sharing is good because it helps to reduce the possibility of the conflict. कभी भी दो ग्रुप्स के बीच में लड़ाई क्यों होती है? दो ग्रुप्स के बीच में लड़ाई होने का नंबर वन जो सॉलिड रीजन है ना आपके पास में, वो रीजन यही है कि ग्रुप ए जो है अगर वह हंड्रेड परसेंट पावर एंजॉय कर रहा है और ग्रुप बी पॉपुलेशन के दस बीस परसेंट पॉपुलेशन होते हुए भी अगर वहां पे कोई उसको शक्ति में नहीं है, तो क्या यहां पे कभी भी यह हॉस्टाइल हो सकता है? यस और नो, यह हॉस्टाइल हो सकता है? कभी भी इनके बीच में लड़ाइयां हो सकती हैं? हो सकती है सर। कंफ्लिक्ट हो सकता है? हो सकता है सर। तो सामाजिक समूहों के बीच में संघर्ष की संभावना को कम कर देंगे अगर हम कहेंगे ऐसी सरकार बनाएंगे जिसमें ए और बी दोनों ही बेसिकली क्या होंगे, सत्ता में होंगे, है ना। अब बी को खुद का काम कराना है तो करा सकता है, उसके भी जनप्रतिनिधि है, एक को कराना है तो वो भी करा सकता है। तो अब चाहे आप जनसंख्या में ज्यादा हो चाहे कम हो, यहां पे अगर आप डेमोक्रेटिकली सत्ता में क्या करते हैं, आपके पास में पावर शेयरिंग करते हैं, है ना, यहां पे पावर को, शक्ति को कहीं ना कहीं आप साझा करते हैं, तो डेफिनेटली यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो यही है कि संघर्ष, कंफ्लिक्ट कम हो जाएंगे सर।
सत्ता की साझेदारी जो है वो लोकतंत्र की आत्मा होती। अगर आप पावर को शेयर नहीं करेंगे, अगर आप खुद ही सारा काम कर देंगे, मैं ही जज, मैं ही कलेक्टर और मैं ही सीएम पीएम, तो डेफिनेटली लोकतंत्र वहीं पे खत्म। तो लोकतंत्र की स्पिरिट क्या है? What is the spirit of democracy is power sharing. क्या इसी पावर शेयरिंग को ट्रू, ट्रांसपेरेंट और कॉन्स्टिट्यूशनल वे में रखने के लिए हम इलेक्शंस करवाते हैं? हाँ, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज फाइट करती है, कंटेस्ट करती है वहां इलेक्शन, यस। तो डेमोक्रेटिक रूल भी है आपके पास में कि जब भी आप सत्ता का साझा करेंगे, सत्ता को साझा करेंगे, शेयर करेंगे पावर को with those affected by its exercise and those who have to live with its effect. तो कौन सी जनता है जो उसके प्रभाव में रहने वाली है, राइट? मेरे डिसीजन का जनता पे प्रभाव पड़ेगा, तो क्या मुझे जनता के साथ में, उनके प्रतिनिधि के साथ में पावर को शेयर करना जरूरी है? हाँ सर। तो क्या आपके पास में जो एक्सरसाइज कर रहा है, जैसे मैं हूं आपके पास में कम्युनिटी ए से बिलोंग करता हूं और मैं ऐसे निर्णय ले रहा हूं जो कम्युनिटी बी को भी प्रभावित करेंगे, तो मेरे को कम्युनिटी बी को साथ में लेकर के काम करना चाहिए या नहीं चाहिए? यस। तो ये तो तब तो डेमोक्रेसी की स्पिरिट के अकॉर्डिंग है, अदरवाइज उसके खिलाफ बात हो जाएगी आपके पास में। So the forms of the power sharing अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो सत्ता को क्या हम संतुलित कर सकते हैं, सत्ता को क्या हम बेसिकली शेयर कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं सर। पर जो पावर शेयरिंग होती है उसको बेसिकली किस तरीके से हम कर सकते हैं कि सर अलग अलग जो पावर शेयरिंग हो सकती है आपके पास में, पहला हो सकता है डिफरेंट ऑर्गन्स के बीच में। कौन कौन से डिफरेंट ऑर्गन होते हैं आपके पास में? जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर। तो आपके पास में भारत सरकार, अगर मैं कहूं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, वो खाली मोदी जी नहीं है, पता है आपको भारत सरकार का एम्बलम बेसिकली किस किस के पीछे लगता है? अशोक स्तंभ। आप हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जाओ क्या अशोक स्तंभ लगा होता है, हैं? आप पीएम ऑफिस में जाओ क्या लगा होता है, हैं? आप विधानसभा में संसद में जाओ क्या वहां पे भी पीछे एम्बलम लगा होता है? यस, है ना। तो अशोक चिन्ह तो वहां भी लगा होता है। So power is shared among the different organs of the government. तो सरकार के, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अलग अलग, जैसे लेजिस्लेचर हो गया आपके पास में, एग्जीक्यूटिव हो गया हमारे पास में, और कौन सा हो गया, जजेस, जुडिशरी हो गया, इन तीनों के बीच में पावर को साझा किया जा सकता है। क्या यहां पे पावर को साझा किया जा सकता है दोस्तों? Can we just do that? Yes. So we call this government distribution of the power because it allows different, uh, government, uh, uh, organs of government placed at the same level to exercise the different power. अब यहाँ पे लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी कोई किसी से ऊपर नीचे नहीं है। ऐसा नहीं है कि लेजिस्लेचर सबसे ऊपर है, फिर एग्जीक्यूटिव है कार्यपालिका, और फिर जुडिशरी आती है, ऐसा कुछ नहीं है। हमारे पास में ये कहा जाता है हॉरिजॉन्टल पावर डिस्ट्रीब्यूशन। क्या है? क्षितिज, है ना, कि सर सब एक ही लेवल पे है, सब हॉरिजॉन्टली है, है ना। पर अगर इसने कुछ गलत किया तो ये देख लेगा, इसने कुछ गलत किया तो ये देख लेगा, इसका अपॉइंटमेंट ये करने वाला है, इसका रिमूवल ये करने वाला है। तो चेक्स एंड बैलेंसेस है। क्या है? चेक्स एंड बैलेंस है, नियंत्रण कर सकते हैं हम लोग इसको। कहीं बेसिकली हमारा एग्जीक्यूटिव ऐसा काम ना करते, लेजिस्लेचर ऐसा काम ना करते, अगर गलत कर भी लिया तो जुडिशरी, न्यायपालिका, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट कहीं ना कहीं उसको देखने की कोशिश करेंगे, उसको कहीं सही करने की कोशिश करेंगे। तो यहां पे कोई भी ऑर्गन के पास आ, चाहे जुडिशरी हो, चाहे कार्यपालिका हो, चाहे आपके पास में विधायिका हो, किसी के भी पास में अनलिमिटेड निरंकुश सरकार पावर नहीं है। तो इससे बेसिकली क्या होगा कि सर चाहे जुडिशरी हो, है ना, चाहे एग्जीक्यूटिव हो, है ना, और चाहे लेजिस्लेचर हो, यह भी बेसिकली क्या करेंगे आपके पास में, एक दूसरे को कंट्रोल करेंगे। हर एक बेसिकली जो है वो एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं। एग्जीक्यूटिव दोनों के अंदर बेसिकली डिसीजन मेकिंग रखेगा, जुडिशरी भी दोनों को बेसिकली जो है कहीं ना कहीं रोक सकेगी, कुछ चीजों में अलाउ करेगी, कुछ चीजों में डिसअलाउ करेगी। लेजिस्लेचर भी एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी को कंट्रोल करता है कि नहीं करता है? यस। अब ये चीज कैसे होती है, हम अलग-अलग आर्टिकल्स के अंतर्गत पढ़ेंगे कि क्या जुडिशरी के पास में न्यायिक, अ, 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 समीक्षा है, जुडिशियल रिव्यू है, कोई कानून बनाया, वो कानून अगर संविधान सम्मत नहीं है, चाहे पार्लियामेंट ने कानून बना दिया, विधानसभा ने बना दिया, उसको हटा सकते हैं। चाहे एग्जीक्यूटिव ने कोई आरक्षण का निर्णय दे दिया, पर अगर वह संविधान सम्मत नहीं है, अगर वह जजमेंट्स के खिलाफ है, उसको हटा दिया। तो इस तरीके से जुडिशरी क्या करती है कि इसकी जो सत्ता है, इसकी जो पावर है, उसको संतुलित करती है, balance of the power, right. At the same time कोई जज साहब हो सकते हैं मनमानी कर रहे हैं, मेरा वचन नहीं मेरा शासन है, तो यहाँ पे लेजिस्लेचर मतलब हमारी संसद उन जज के खिलाफ महाभियोग ला सकती है, उनको हटाने का, इंपीचमेंट की प्रोसेस शुरू कर सकती है। अरे हाँ या ना, कर सकती है ना। चलो बस वही तो बात बताई जा रही है आपके पास में। चाहे मंत्री हो चाहे सरकारी अधिकारी हो, अपनी शक्ति का प्रयोग करते हैं। संसद और राज्य विधानसभाओं के प्रति वे उत्तरदायी होते हैं। तो एग्जीक्यूटिव होता है वह लेजिस्लेचर के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। परंतु न्यायाधीशों को कार्यपालिका द्वारा नियुक्त किया जाता है, एग्जीक्यूटिव होता है वही तो जुडिशरी को अपॉइंट करता है। याद करो, प्राइम मिनिस्टर, लॉ मिनिस्टर, ये सब लोग रेक्टिफाई करते हैं। कॉलेजियम सिस्टम अपॉइंटमेंट फाइनल में कौन करता है? प्रेसिडेंट करते हैं आपके पास में। तो वे कार्यपालिका के कामकाज में विधेयकों द्वारा बनाए गए कानूनों की जांच भी कर सकते हैं। सोचो, एग्जीक्यूटिव जुडिशरी को कहीं ना कहीं अपॉइंट करने में इंपॉर्टेंट है, और ये जुडिशरी एग्जीक्यूटिव को वापस कंट्रोल भी करता है। गलत काम करोगे तो रोक भी देगा तुम्हें। तो है नहीं चेक एंड बैलेंसेस, है ना, है ना, कहीं ना कहीं चेक्स एंड बैलेंसेस हैं आपके पास में, नियंत्रण और संतुलन की प्रणाली है। This is the arrangement of the system of checks and balances. So ये तो हो गया आपके पास में सेम लेवल पे, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर एंड जुडिशरी के लेवल पे, ठीक है। ये हो गया हॉरिजॉन्टल लेवल पे। क्या वर्टिकल लेवल पे भी ऐसे ही क्या हम सत्ता को साझा करते हैं, क्या हम पावर को शेयर करते हैं? हाँ सर करते हैं आपके पास में। So power can be shared among the governments at the different level. The general government for the entire country and the government at the provincial और द रीजनल लेवल. तो यहाँ पे ब्रेक किया जाता है। जैसे आपके पास में एक हो सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर हर राज्य में अलग से राज्य सरकार, स्टेट गवर्नमेंट, फिर अर्बन एरियाज में म्युनिसिपल गवर्नमेंट है, म्युनिसिपल आपके पास में होगा निकाय, अर्बन लोकल बॉडीज, और गांव में क्या होगा, प्राइमरी आपके पास में क्या होगा, गांव के अंदर पंचायती राज निकाय होगा। गांव में कौन सा निकाय होता है दोस्तों? पंचायती राज, पंचायत वाला सिस्टम रहेगा कि नहीं रहेगा? हम्म, यस, यहाँ पे यह सिस्टम रहेगा। तो क्या आप देख सकते हैं इस बार बेसिकली चीजें जो हैं वर्टिकल वे में हुई है, है ना, चीजें इस बार जो है ऊर्ध्व वे में हुई है, तो इसको बेसिकली हम वर्टिकल पावर डिवीजन कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्टिकल पावर डिवीजन। कि सर अब इसमें कुछ मामलों में केंद्र सरकार ताकतवर है, कुछ मामलों में राज्य सरकार ताकतवर है, कुछ मामलों में म्युनिसिपल काम करेगी और कुछ मामलों में पंचायत काम करेगी। हर एक का कार्यभार इंडिपेंडेंट है और अलग-अलग रहने वाला है। तो general government for the entire country को हम कहते हैं फेडरल गवर्नमेंट, है ना, या फिर संघ सरकार कहते हैं इसको, और इसको बेसिकली कुछ शब्दों में केंद्रीय सरकार या यूनियन गवर्नमेंट भी कहते हैं। क्या कहा जाता है आपके पास में? केंद्र सरकार कहा जा सकता है या संघ सरकार कहा जा सकता है, हाँ या ना? हम्म, तो अलग-अलग लेवल हो सकते हैं। Government can be provincial also, government जो है आपके पास में प्रोविंशियल लेवल पे भी हो सकती है। प्रोविंशियल लेवल का क्या मतलब हुआ बच्चा? स्टेट लेवल, राज्य के लेवल के ऊपर। प्रोविंशियल का मतलब होता है रीजनल, जैसे राजस्थान की अलग सरकार है, स्टेट गवर्नमेंट है, अशोक गहलोत जी बैठे हुए सीएम बन के, है ना, यूपी के अंदर योगी आदित्यनाथ जी सीएम बन के बैठे हुए हैं, है ना। तो यह डिफरेंट नेम से अलग-अलग जगह जाती जाती है। तो इंडिया में इसको स्टेट गवर्नमेंट कहते हैं, इंडिया में इसको स्टेट गवर्नमेंट कहते हैं आपके पास में। In countries where there are the different levels of the government, the constitution lays down the power of the different levels of the government. कि सर एक तो पूरे भारत के ऊपर हमारी क्या है, पूरे भारत के ऊपर हमारी क्या है सर, सेंट्रल गवर्नमेंट। कौन सी है? सेंट्रल गवर्नमेंट है, हाँ या, हाँ या ना, है ना। और वापस हर राज्य के अंदर भी बेसिकली क्या है, अलग से स्टेट गवर्नमेंट है। हर राज्य में भी बेसिकली क्या है, स्टेट गवर्नमेंट। तो अलग से स्टेट गवर्नमेंट के लिए भी क्या पावर होगी, क्या लिमिटेशन होगी, वो भी कॉन्स्टिट्यूशन देगा। और पूरे भारत के अंदर काम करने वाली हमारी फेडरल गवर्नमेंट को अभी क्या पावर होगी, क्या रेस्ट्रिक्शंस होगा, वो भी कौन निर्धारित करेगा, हाँ, कॉन्स्टिट्यूशन निर्धारित करने वाला। यस और नो बेटा? हम्म, क्या यह चीज क्लियर है, क्लैरिटी के साथ है? तो इंडियन गवर्नमेंट जो है आपके पास में यहाँ पे बेसिकली लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, इस तरीके से भी पावर शेयरिंग कर सकती है। और इंडियन गवर्नमेंट जो है सेंट्रल, स्टेट, म्युनिसिपल और ग्राम लेवल पे भी बेसिकली क्या कर सकती है, पावर शेयरिंग कर सकती है। पावर शेयरिंग बहुत ही ज्यादा जरूरी है, है ना। अच्छा, अब ये तो हो गई आपके पास में हॉरिजॉन्टल वर्टिकल डिवीजन। अगर एग्जाम में आया तो क्या याद रख सकते हैं, पीवाईक्यू फंसेगा, हंड्रेड परसेंट लिख के ले लो इस पे, है ना। Among the different social group, क्या अलग-अलग सामाजिक समूहों के अंदर भी बेसिकली जो है सत्ता संतुलन करना जरूरी है, है? नहीं तो लड़ाइयां हो जाएगी, दंगे हो जाएंगे, हाँ या ना। सो रिलीजियसली हो, लिंग्विस्टिक ग्रुप हो, आपके धार्मिक आधार पे हो, भाषा के आधार हो, जितने भी सामाजिक आपके पास में क्या है समूह है, रिलीजियस ग्रुप्स है आपके पास में, उनके साथ में भी पावर शेयरिंग होना जरूरी है आपके पास में। क्योंकि भारत क्या है, है ना, रंग रूप वेश भूषा चाहे अनेक है, हिंद देश के निवासी सभी जन एक है। सो डाइवर्स है बहुत कंट्री, लिंग्विस्टिकली, रिलीजियसली, सोशली, है ना, प्लेंटी ऑफ द डाइवर्सिटी। सोचो जो आपके लिए सही हो सकता है वो किसी के लिए रिजर्वेशन सेंसिटिव मुद्दा भी हो सकता है, है ना। और जो चीज आपके लिए जो है सेंसिटिव मुद्दा है वो कोई आदमी ढोल बजा के आराम से कर रहा है, कोई गाय का मांस नहीं खाता, कोई गाय का मांस बोले नॉर्मल हमारे तो रिचुअल्स में भी खाया जाता है, और किसी के लिए सफेद पहनना उचित है, किसी के लिए काला पहनना उचित है, किसी के लिए कुछ, तो हर एक आदमी का बिलीफ सिस्टम है। अगर आप किसी एक स्पेसिफिक ग्रुप का बिलीफ सिस्टम को नकार देंगे, है ना, और एक पर्टिकुलर ग्रुप जो है वही डोमिनेट करने वाला है, तो बेसिकली वो वहां पे क्या आ जाएगा, कहीं ना कहीं ये ग्रुप फिर कहेगा है मरता क्या ना करता, वो डंडा उठाएगा हाथ में, सड़क पे आएगा, यस और नो, है तो कंफ्लिक्ट होगा। तो बोले इनको भी बेसिकली हमको क्या लेना है, गले लगा के चलो, साथ लेके चलो, इनसे भी सत्ता संतुलन करते हुए चलो। चलो तो पावर में भी also be shared among the different social groups such as religious groups, linguistic groups में भी की जा सकती। सो, यहाँ पे कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल अरेंजमेंट किया गया है ना सोशल वीकर सेक्शंस के लिए, वीमेन्स के लिए क्या किया गया है, हाँ इनको कैसे किया गया आपके पास में, वीमेन्स के लिए बेसिकली हम लोगों ने रिजर्वेशन दिया है, याद करो अर्बन लोकल बॉडीज में, पंचायती राज में है। तो क्या ये भी एक इंपॉर्टेंट सोशल ग्रुप है, सामाजिक समूह है? क्या वीकर सेगमेंट के लिए भी क्या हमने ऐसा ही कुछ किया, एससीज के लिए, एसटीज के लिए, ओबीसीज के लिए रिजर्वेशन दिए हैं? Yes sir. So reserve constituencies जो है आपके पास में, है ना, आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था भारत में विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता को बंटवारे करने के लिए तो की गई है कि सर ये वीक है, यह अपने आप से नहीं पहुंच पाएंगे, चलो आओ इनको थोड़ा सा बाईपास करने के लिए रिजर्वेशन की व्यवस्था, आरक्षण की व्यवस्था दे डाले। तो क्या हमने इसी तरीके से भी उनके साथ में सत्ता को संतुलित कर दिया? हाँ, वो मिनिस्टर नहीं बन पाया कि वो किसी एरिया का वार्ड पंच तो बन पाया, वो सरपंच तो बन पाया कहीं का, वो कहीं का एमपी, कहीं का एमएलए तो बन पाया। हाँ, इस तरीके से भी बेसिकली क्या हो सकता है, अच्छा फिर वो उस डिसीजन मेकिंग पावर पे आके वो अपनी कम्युनिटी को अपलिफ्ट कर सकता है, वो अपना पक्ष, अपना मत जो है वह सत्ता के गलियारों तक पहुंचा सकता है। हाँ या ना? हाँ, सो यह पॉइंट क्लियर हो गया आपके पास में। अच्छा, ये तीसरा पॉइंट था आपके पास में। पहला पॉइंट क्या था? हॉरिजॉन्टल, फिर वर्टिकल, तीसरा क्या था? डिफरेंट ग्रुप्स के बाद में। चौथा पॉइंट आता है among different political parties and the pressure groups. कई पॉलिटिकल पार्टीज है, अगर उनको पावर में आने का मौका ही नहीं मिले तो कहीं ना कहीं वो ऑब्वियसली वो भी एक ग्रुप की तरह है, वो भी बेसिकली चाहेगी कि भाई हम भी बीएम बने, हम भी सीएम बने, हम भी एमपी एमएलए बने, हम भी बेसिकली मिनिस्टर बने। तो पावर शेयरिंग अरेंजमेंट इस तरीके से किया जा सकता है कि जो पॉलिटिकल पार्टी, जो राजनीतिक दल होते हैं, जो प्रेशर ग्रुप्स हो सकते हैं, जो दबाव समूह हो सकते हैं, जो मूवमेंट को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं ना। अदरवाइज बेसिकली क्या हो सकता है आपके पास में, मूवमेंट चालू हो जाएगी, है कहीं पे बीजेपी जो है एक पॉलिटिकल पार्टी से, राजस्थान में तो बीजेपी लड़ती है उसके खिलाफ, और महाराष्ट्र में उसी के साथ में बेसिकली क्या कर रखा है, गठबंधन कर रखा है, है? बीजेपी और शिवसेना यहां राजस्थान में तो बेसिकली आमने सामने खड़ी हो जाती कई बार, और बीजेपी और शिवसेना का बेसिकली कहां पे, महाराष्ट्र में गठबंधन है। ये चीज देखने की कोशिश करो, ऐसा क्यों किया? पॉलिटिकल इक्वेशन कुछ रही होगी, राइट? उन्होंने क्या करने की कोशिश की कि सत्ता को साझा करो, है ना, चाहे दल बड़ा है चाहे छोटा है, अपने साथ लेके चलो। तो इससे क्या होगा, उस दल को भी लगेगा हाँ मेरा भी आदमी दो एम, मेरे दो एमपी है आपकी सरकार में, अब चाहे सरकार बनाने के लिए 370 लोग चाहिए, हमारे पास 400 लोग हैं, पर फिर भी हमने दो आदमी आपके लिए, है ना। उससे आपका कद बड़ा और मेरा कद आपसे भी ज्यादा बड़ा कि सर मैं शक्ति में निपुण, मैं नंबर्स निपुण होते हुए सरकार बना सकता हूं, फिर भी मैं आपको साथ लेके चल रहा हूं, है ना। उससे आप भी शांत रहेंगे क्योंकि आपको भी कहीं ना कहीं ये मैं सरकार का हिस्सा हूं, मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हूं, मैं मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हूं। सो यहां पे डेमोक्रेसी में सिटीजन्स के पास फ्रीडम होनी चाहिए कि वो अलग अलग जो पावर कंटेंडर्स है उसमें से किसी को चुन सकता है। वो वीमेन को चुन ले, एससीज में, एसटीज में, वो निर्वाचन में किसी को चुन सकता है, कोई पॉलिटिकल पार्टीज को चुन सकता है। ये तो वह प्रत्यक्ष तरीके से जो है सत्ता को साझा करना। कई लोग जो है अप्रत्यक्ष तरीके से साझा करते हैं, कैसे कर सकते हैं, उनके पास वो शक्ति नहीं है, है? अब शक्ति, शक्ति नहीं होती तो क्या करते हैं आप लोग? अच्छा, छोटा बच्चा जो होता है वो खुद से कुछ नहीं कर पाता है, है? तो फिर वो उसको कुछ चीज चाहिए, है? वो क्या करता है, रोता है कि नहीं रोता है? प्रेशर ग्रुप्स भी होते हैं कुछ हमारे पास में, आंदोलनकारी ग्रुप्स भी होते हैं हमारे पास में। अब वो आगजनी तो कर नहीं सकते, अब वो धावा बोल नहीं सकते, है ना। तो वो बेसिकली क्या करेंगे, प्ले कार्ड पकड़ेंगे, उस पर लिखेंगे फार्म लॉज नहीं चाहिए हमको, एनआरसी नहीं चाहिए हमको, है ना, फला फला कानून नहीं चाहिए, फला फला पॉलिसीज नहीं चाहिए हमको, और वो लेकर संसद के बाहर, पीएम ऑफिस के बाहर, सीएम ऑफिस के बाहर, गवर्नर के ऑफिस के बाहर खड़े हो जाएंगे। होते कि नहीं होते? तो ये होते हैं दबाव समूह। और ये दबाव समूह क्या करते हैं, सरकार को कंट्रोल करते हैं कि भैया जो शक्ति तुम यूज कर रहे हो, जो पावर तुम यूज कर रहे हो, दैट इज नॉट राइट. आपने वो पावर को कहीं ना कहीं यूज करते हुए ऐसी पॉलिसी बना डाली जो हमारे खिलाफ, जो हमारे खिलाफ है। तो यहां पे अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज के साथ में पावर को शेयर करना बहुत जरूरी हो सकता है आपके पास में, ताकि एक सत्ता का संतुलन बना रहे। क्या बना रहे? पावर का बैलेंस बना रहे। सो कंपटीशन हो सकता है पॉलिटिकल पार्टीज में कि कौन ज्यादा से ज्यादा सीट लाता है, कौन ज्यादा से ज्यादा बेसिकली पावर में आ सकता है, है ना, ज्यादा से ज्यादा शक्ति उनके हाथ में ही रहे। अब बीजेपी एनडीए करके जो है आपके पास में एक तरह का अलायंस चला रही है, पर बीजेपी खुद कोशिश करती है अब, अब की बार 380 पार। क्यों कहता है ये डायलॉग बार बार? हाँ, मोदी जी हर बार ये डायलॉग कहते हैं कि अब की बार बीजेपी को पहुंचा तो 380, क्यों? ताकि बाकी अलायंस की जरूरत ही ना पड़े, बीजेपी अकेले ही बेसिकली सरकार बना ले, सत्ता को दूसरों की फिर सुननी नहीं पड़ती। नहीं तो मनमोहन सिंह जी जब बेसिकली कांग्रेस के टाइम में जब सरकार बनाए थे, क्या तुमने मूवी देखी वो एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर? है एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर संजय बारू की एक किताब के ऊपर लिखी गई मूवी है, है ना। इन्होंने किताब लिखी थी जो प्रधानमंत्री साहब के बेसिकली क्या थे, एक तरह के प्रेस सेक्रेटरी थे, है ना, तो मीडिया को कंट्रोल वगैरह करते थे। और इन्होंने पहली और दूसरी टर्म में पीएम साहब के सामने काम किया था और इन्होंने एग्जैक्टली शब्दों में लिख डाला। और ये बताते हैं कि सर किस तरीके से लेफ्ट ने, किस तरह से अलग पॉलिटिकल पार्टीज ने जो उस वक्त कांग्रेस के साथ में मिलकर के यूपीए अलायंस बनाया था, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, यूपीए गवर्नमेंट, है ना, तो उस वक्त बोले कि न्यूक्लियर डील कर दी तो हम सरकार गिरा देंगे, ये डील कर दी तो हम वो कर देंगे, ये नहीं किया तो हम वो कर देंगे। बार बार आकर के पीएम साहब को परेशान करते थे। और क्यों? क्योंकि नंबर्स नहीं है सर। तो इन लोगों को पावर फील होता था ना कि हाउ पावरफुल आई एम, एक एमपी एक एमएलए हटाया तो सरकार गिर जाएगी, नहीं तो हम कह रहे हैं वो करो, तो they feel powerful, right? They feel powerful, they feel competition among themselves. तो इलेक्शन में कंपटीशन है, फिर सत्ता में कंपटीशन, सत्ता में बने रहने के लिए भी कंपटीशन है वहां पे। और अगर ये तो है सर प्रत्यक्ष तरीके से, ये तो है प्रत्यक्ष तरीके से जो सत्ता के लिए लड़ते हैं। कुछ लोग जैसे किसान समूह जो नहीं लड़ सकते, फिर वो प्रेशर ग्रुप्स बनाते हैं, जैसे ट्रेड यूनियंस वाले, जैसे लेबर यूनियंस वाले, वो प्रेशर ग्रुप्स बनाते हैं, सरकार को बाहर जाकर के नारे लगाते हैं। अब 10 दिन 15 दिन 20 दिन तक तो सरकार सहन कर ले, अब सरकार के खिलाफ 2-3 महीने तक अगर चल रहा है विरोध, विरोध प्रदर्शन तो क्या होगा? फिर सरकारें क्या करेगी भैया आपके पास में? एट दैट मोमेंट सरकार को भी है झुकना पड़ता है। प्रेशर ग्रुप्स हैं, बोल रहे हैं नहीं चाहिए, फिर मोदी जी आते हैं टीवी पे वापस, शायद मेरी मेहनत में कमी रह गई थी कि जो मैंने फार्म लॉज बनाए आपको पसंद नहीं आए, जो मैं कन्वे करना चाह रहा था। मोदी जी ने बहुत इमोशनल भाषण दिया था उस दिन, दूसरे दिन पार्लियामेंट में वो कृषि कानून वापस ले लिए जाते हैं। समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सत्ता को बैलेंस करने के लिए सत्ता को साझा करना, पावर को शेयर करना जरूरी है, तभी डेमोक्रेटिकली वो है, डेमोक्रेसी की स्पिरिट में, तभी जो है वह लोकतंत्र के अनुसार काम होगा, अदरवाइज नहीं होगा आपके पास में। तो प्रेशर ग्रुप्स क्या होता है आपके syllabus में है, है ना, दबाव समूह क्या होते हैं। अब कुछ इंटरेस्ट होगा इनका, कोई कृषि का हो सकता है, कोई ट्रेड का हो सकता है, कोई पॉपुलेशन रजिस्ट्रार से रिलेटेड हो सकता है, वगैरह वगैरह। अब they use the modern as well as traditional method. Modern method क्या हो सकते हैं आपके पास में? सोशल मीडिया है। ट्रेडिशनल मेथड क्या हो सकता है आपके पास में? भीड़, सड़क को जमाव करना, चौराहे पे बैठ जाना, जाने नहीं देंगे किसी को कहीं भी, है ना, जब तक हमारा मुद्दा नहीं सुनते हो, है ना। रिप्रेजेंट द चेंजिंग कॉन्शियसनेस। अब ये क्या बताता है सर, अब तक सरकार ने 50 कानून बना लिया, हमने कुछ नहीं कहा, इक्यावनवां कानून और बनाया जो हमें समझ में नहीं आया, अब तो सर हम सड़क पे उतरेंगे ही उतरेंगे। पूरा का पूरा पंजाब हरियाणा सड़क पे उतर गया था वहां पे। अब जब दो स्टेट के मेजर पॉलिटिकल पार्टीज और मेजर वहां के किसान समूह उतर गए तो बोले सरकार, बोले ओके सॉरी गलती हो गया, ले लिया वापस दूसरे दिन कानून, ठीक है ना, दूसरे दिन नहीं, मतलब डेढ़ दो साल लगे थे। So resulting out of resulting out in the increasing pressure and the demands of the resources, कि सर हमें संसाधन दो, हमारे फेवर में काम करो, हमें ज्यादा से ज्यादा बेसिकली जो हमारी डिमांड्स को मीट करो, ठीक है ना। तो ये सारे काम किए जाते हैं। अब ये काम करने क्यों पड़ते हैं? क्योंकि सर पॉलिटिकल पार्टीज जो है उनके पास में एडिक्यूसीज नहीं है। एक पॉलिटिकल पार्टी है जो लोकसभा और राज्यसभा में 80% मत रखती है, एनडीए गवर्नमेंट अभी की, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस बीजेपी वाली, ठीक है ना। अब लोकसभा से बिल पास करा दिया, राज्यसभा से पास करा दिया, कांग्रेस बेचारी बेंच थपथपाती रह गई, नो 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 नो, कुछ नहीं कर पाए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे अनुसार तो बेसिकली कानून बनेगा, है ना। प्रेसिडेंट साहब ने साइन ठोक दिया, प्रेसिडेंट साहब ने साइन ठोक दिया तो हो गया काम इनका, तो it is done, done and dusted, done and dusted, isn't it, है काम खत्म हो गया। तो बोले सर ये पीछे पीछे बचे हुए बीस परसेंट लोग, है ना, क्योंकि बाकी के लोग कुछ नहीं कर पा रहे, तो फिर अब हमको ही उतरना पड़ेगा। अब इन लोगों को तो बेसिकली जो है पप्पू कह के या किसी को झाड़ू वाला या किसी को टोपी वाला कह के, किसी को छड्डी वाला कह करके ये लोग एक दूसरे को चिढ़ा करके कद नीचे कर सकते हैं, पर जनता का कद करके बताओ, क्या मोदी जी बाहर आके कह देंगे कि तुम दस पंद्रह बीस लाख लोग जो हो वो गलत हो, मैं अकेला सही हूं? नहीं, मोदी जी भी समझदार है। इस प्रेशर ग्रुप्स के आगे अच्छे अच्छे को झुकना पड़ता है, अच्छे अच्छे, क्योंकि यही प्रेशर ग्रुप है, ये जनता के बीच में जो है आम राय जिसको कहते हैं वो बहुत जरूरी होती है, वो आपके फेवर में होनी चाहिए। अगर वो है ना, नहीं तो कहते हैं ना कि जिस धारा में सवार होकर आप ऊपर आए हो वो धारा नीचे भी जा सकते हैं, मोदी वेव है वो नीचे भी जा सकते हैं। इसलिए प्रेशर ग्रुप्स का कहीं ना कहीं सहायता दिया। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, और ग्रुप्स के साथ डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, पावर ग्रुप्स के साथ डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, हाँ या ना। हाँ, फार्मर प्रोटेस्ट हुए थे इंडिया के अंदर, है ना, तो यहाँ पे टीयर गैस कैनन्स वगैरह कुछ समय के लिए तो प्रोटेस्ट को रोकने के लिए यूज किया गया, फिर लास्ट में जाते हुए सरकार ने गिव अप कर दिया, okay fine you are right, आप सब अपने घर जाए, just go back to home, कल टीवी में देख लेना। दूसरे दिन मोदी जी ने आकर के वो सारी चीजें वापस ले ली। तो जितना समझा सकते थे उतना मोदी जी ने समझा दिया, जितना मैं अभी आपको समझा रहा हूं उससे कई गुना ज्यादा मोदी जी ने समझाया। पर प्रेशर ग्रुप्स है ना, उनकी डिमांड्स माननी पड़ी लास्ट में जाते। तो सोचो वो किसान जो खेतों में काम करता है उसको कभी एमपी एमएलए का इलेक्शन नहीं लड़ा, उसने सेंट्रल गवर्नमेंट को, पार्लियामेंट को झुका दिया। पार्लियामेंट ने जो काम कर डाला, जो कानून बना डाला है, उसको रिवर्सल करने के ऊपर बाधित कर दिया सर। इसलिए कहते हैं we the people of the India, है हम भारत के नागरिक। बेसिकली हम लोग क्या है, सॉवरिन, हमारे ऊपर कोई नहीं आ सकता है, राइट। सो ये पीएम सीएम जजेस वगैरह को जो इन सबको जो पावर दी है ना, किसने दी है? आपने दिए, हमने दिए, संविधान ने दिए, हमारे द्वारा बनाए गए संविधान में, हमारे द्वारा जनप्रतिनिधियों द्वारा बनाए गए संविधान के द्वारा। कुछ मजा आया, कुछ जान के समझ में आया, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल और पावर डिस्ट्रीब्यूशन समझ में आया अपन को, ठीक है। चलो, with this being said, that's it. कोई भी डाउट होता है टेलीग्राम पे रीच आउट कर सकते हैं, जे जे सर pw bpsc, ये लिखिए टेलीग्राम ग्रुप पे, you can reach out to me if you have any doubt, right. All पूरी बुक का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर ये वाला चैप्टर है ना, तो अटेंशन से पढ़ोगे और इसको फाइव स्टार लिख दो, क्योंकि यह चैप्टर टू जो है आपका फेडरलिज्म, यह आपका मेंस तक पीछा नहीं छोड़ेगा, प्रीलिम्स नहीं, मेंस तक पीछा नहीं छोड़ेगा। और हो सकता है कि अगर लक ने साथ दिया या बैड लक ने साथ दिया तो ये इंटरव्यू में भी पूछ लेंगे आपको, ठीक है ना। सो, तो इसको आपको लक में क्रिएट करना है, कन्वर्ट करना है या बैड लक में, ये आप डिसाइड कर लो। यह एनसीईआरटी टेंथ का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये जितने भी बाकी के चैप्टर है ना, चुन्नू मुन्नू से चैप्टर, बाकी के क्या है, दस बीस पंद्रह मिनट के अंदर हम हर एक को समरी देखेंगे, बट सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, फेडरलिज्म। चलो।
आओ दोस्तों शुरू करते हैं। फेडरलिज्म क्या होता है, जिसको हिंदी में लिखा जाता है हमारे पास में संघवाद। क्या लिखा जाता है? संघवाद। क्या होता है फेडरलिज्म? क्या है? एक सिस्टम है, इसके अंतर्गत बेसिकली जो सरकार होती है उसके अंदर सरकार की पावर को डिवाइड कर दिया जाता है। केंद्र सरकार के अंदर between the central government and various constituent, है ना, हर स्टेट का एक अलग सरकार भी होगा, है ना, मतलब पूरे भारत की एक केंद्र सरकार भी होगी जिसको फेडरल गवर्नमेंट कह दो, और हर स्टेट का, हर स्टेट का बेसिकली क्या है आपके पास में अलग-अलग सरकार भी हो सकता है। यस और नो, इसको फेडरलिज्म कहा जाता है। तो फेडरेशन का मतलब है दो लेवल की सरकार, एक पूरे कंट्री की एज सच है और एक उनके कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट की, एक उसके राज्यों की, एक उसके प्रोविंसेस की, उसके प्रदेशों की है। क्या ये समझ में आया हमको? क्या ये पता चला? तो फेडरलिज्म का क्या मतलब है? जब भी मैं संघवाद कहता हूं या ऐसी प्रणाली जिसमें शक्ति को केंद्रीय प्राधिकरण व देश के विभिन्न घटक इकाइयों के बीच में विभाजित किया जाता है, स्पेसिफिक कहूं तो सेंट्रल और स्टेट के बीच में, है ना, क्या किया जाता है, केंद्र और राज्यों के बीच में शक्ति का बंटवारा, यही संघवाद है, है ना, सिंपल शब्दों के अंतर्गत यह याद रख सकते हैं हम लोग। तो फेडरलिज्म देखो, आप देख सकते हो यहाँ पे इस तरीके से बना सकते हो, कभी एग्जाम में भी बनाना हो ना आपको, कि पॉलिटी में भी डायग्राम बनाते हो, ज्योग्राफी पढ़ाते हो तो सर बात अच्छी बात है, पॉलिटी में डायग्राम बना सकते हो, यह कहीं ना कहीं आपके अंडरस्टैंडिंग को बताएगा कि sir federalism is the right balance, इसमें केंद्र की शक्तियां और राज्य की शक्तियों का एक संतुलित किया जाता है, उनको डिवाइड किया जाता है, राइट और रॉन्ग, फेडरलिज्म के अंतर्गत। चलिए सर, सो यहां पे government of the entire country that is usually responsible for the few subjects common national interest के जो हो, ऐसे को बेसिकली हम लोग क्या कहते हैं, federal government, central government, national government. जबकि आपके पास में on the others are the governments at the level of the provinces, राज्यों के लेवल पे, स्टेट के लेवल पे भी कुछ सरकारें बन सकती हैं जो उनके डे टू डे मैटर्स को एडमिनिस्टर करे। सो यहाँ पे फेडरेशन का क्या मतलब है? कुछ विषय हैं जो केंद्र सरकार के हाथ में, कुछ विषय हैं जो राज्य सरकार के हाथ में, कुछ विषय हैं जो दोनों देखने वाले हैं, राइट। तो यहाँ पे सत्ता का संतुलन स्थापित किया जा रहा है। पावर शेयरिंग देखो, अपने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, क्या पावर शेयरिंग है? अच्छा, ये कौन सा पावर शेयरिंग याद करो, centre, state, urban and rural. तो वहां पे ये वर्टिकल था, क्या ये वर्टिकल डिवीजन है, है ना? चलो शाबाश, ये भी समझ में आ गया आपको। So both this type of the level of the government enjoy the power independent of the other. तो केंद्र सरकार को जो शक्ति है ना, वह शक्ति कॉन्स्टिट्यूशन से मिलती है, है ना, और राज्य सरकार को जो शक्ति है वो भी कॉन्स्टिट्यूशन से मिलती है। मतलब केंद्र का और राज्य का कोई लेना देना नहीं है। केंद्र सरकार में पीएम और सीएम बेसिकली जो है आपस में राम राम जरूर कर लें, है ना। बीजेपी का बीजेपी का सीएम और पीएम है तो एक दूसरे को भाग के जाएगा पीएम साहब आते ही, है ना। जबकि ममता बनर्जी भी जाती है हाथ में फूल लेके, इस तरफ लेके, यूं लो, लो। आया ना, ऐसा नहीं होता, पूरा <laughs> बुके हाथ में दिया जाता है, शिष्टाचार उनमें भी होता है, बट वो एक दूसरे का कुछ नहीं उखाड़ सकते, ये एक दूसरे का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि इन दोनों को शक्ति किस कहां से मिलती है? संविधान से। इन दोनों को लिमिटेशन, हदें कहां से मिलती है कि सर इस हद में, इस दायरे में रहना है, है वो भी संविधान से मिलती है। तो दो both are independent of each other. तो जो हमारी केंद्रीय और जो हमारी राज्य सरकार रहने वाली है, यहाँ पे जो सत्ता को हमने डिवाइड किया, पावर को जो शेयर किया है, पावर को जो डिवाइड किया है, वो इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर है, है ना। मैंने कुछ पावर्स राज्य को दे दिए, कुछ पावर्स केंद्र को दे दिए, है ना। केंद्र और राज्य उसके लिए आपस में नहीं लड़ सकते, है ना। एक दूसरे को केंद्र सरकार नहीं कह सकती मैं केंद्र सरकार, मैं तो पूरा भारत देख रही हूं, तुम तो खाली राजस्थान या तमिलनाडु देख रहे हो, so how dare you questioning me, I can question you, क्योंकि तुम्हें भी शक्ति किसने दी? संविधान ने, मुझे भी संविधान ने दी है, राइट। समझ में आएगा? तो केंद्र सरकार कभी ऐसा नहीं है कि वो सुपीरियर गवर्नमेंट है और राज्य सरकार ऐसा नहीं है कि वो इंफीरियर गवर्नमेंट है, है ना। कोई सुपीरियर इंफीरियर नहीं है, कोई ऊपर नीचे वाला मामला नहीं है, दोनों ही बेसिकली कहां है आपके पास में, यहां फेडरल सेटअप के अंतर्गत होते हैं। ये चीजें समझ में आई भैया, है? केंद्र सरकार जो है शेड्यूल सेवन है ना, ये कौन सा है आपका शेड्यूल सातवां, सातवीं अनुसूची में बेसिकली क्या लिखा गया है, यहाँ पे कौन से विषय पे केंद्र सरकार जो कंट्रोल रखेगी, कौन से पे राज्य सरकार जो है कानून बना सकती है, कंकरेंट समवर्ती सूची किस पे जो है दोनों सरकारें कानून बना सकती है। देखो डे टू डे आपके पास जो नेशनल इंटरेस्ट के मामले, defence, banking, currency, foreign affairs, communication, ये सब कौन देखता है? केंद्र सरकार, है ना। डे टू डे मैटर्स है, पुलिस, पब्लिक, एग्रीकल्चर, इरिगेशन, ये सब कौन देगा? ट्रेड एटसेट्रा, ये राज्य सरकार देखेगी। और जब जो मुद्दे कॉमन इंटरेस्ट के हैं, जहां पे पूरे नेशन के अंदर, पूरे भारत के अंदर क्या है, यूनिफॉर्मिटी चाहिए, है ना, समानता चाहिए, तो ऐसा education, forest, trade, marriage, adoption, succession, ये कंकरेंट में आते हैं <clears throat> कि केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं, पर केंद्र के राज्य को वरीयता दी जाएगी, प्रायोरिटी दी जाएगी। तो यहां पे आपके पास में ये दो तरह के सिस्टम हो सकते हैं। फेडरल, हमारे भारत में क्या है, फेडरल व्यवस्था, संघवादी व्यवस्था है कि सर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में पावर को ब्रेक किया गया। इसका उल्टा क्या हो सकता है? इसका उल्टा क्या हो सकता है? यूनिटरी फीचर। यूनिटरी फीचर्स का क्या मतलब हुआ हमारे पास में? When we talk about the unitary feature, जब हम यूनिटरी फीचर की बात करते हैं, जब हम एकात्मक प्रणाली की बात करते हैं, तो इस बार बेसिकली क्या नहीं है, यहां पे खाली ये बाहर वाला एक ही बॉर्डर है, खाली सेंट्रल गवर्नमेंट ही है, यहाँ पे ये स्टेट्स, ये प्रोविंसेस है ही नहीं, यहाँ पे ये जो इकाइयां हैं, जो राज्य हैं, इनकी कोई अलग से इनको शक्तियां नहीं दी गई हैं। तो there is only one level of the government, खाली एक ही लेवल ऑफ द गवर्नमेंट होगा आपके पास में, है ना। अब यही केंद्र सरकार या यही नेशनल गवर्नमेंट का या यही यूनियन गवर्नमेंट का दिल्ली में एक ऑफिस, कर्नाटका में एक ऑफिस, राजस्थान में एक ऑफिस, आंध्रा में एक ऑफिस होगा, मिजोरम में एक ऑफिस होगा, तमिलनाडु में एक ऑफिस होगा, लक्षद्वीप में एक ऑफिस होगा, है ना। मतलब यही केंद्र सरकार के ही बेसिकली क्या है, they are the different branches. तो पूरे भारत को चलाने वाली सपोज ऐसी कोई अगर व्यवस्था हो, जैसे अपने पास में यूके में ऐसी व्यवस्था है, एकात्मक व्यवस्था है कि सर पूरे यूके में जैसे अपने पास में अलग अलग इनके क्या है, नॉर्थ आयरलैंड है, स्कॉटलैंड है, इंग्लैंड है, वेल्स वगैरह है, तो यहां पे सबको चलाने वाला तो कौन है, प्राइम मिनिस्टर है। और बाकी सब जगह कोई सीएम वीएम अलग से नहीं होते, इसी का एक ऑफिस यहाँ पे, एक ऑफिस यहाँ पे, एक ऑफिस यहाँ, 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 इस तरीके से अलग-अलग ऑफिसेज लगते हैं, ठीक है ना। सो यहाँ पे इधर there is only one level of the government और sub units at the subordinate unit to the central government. मतलब यहाँ पे जो केंद्र सरकार जो शॉर्ट लेगी है ना, इसको झक मार के उसको एग्री करना पड़ेगा, क्योंकि ये सबऑर्डिनेट ऑफिसेज है सारे, क्या है, सबऑर्डिनेट ऑफिसेज है। Central government can pass an order to the provincial और द लोकल गवर्नमेंट। केंद्र सरकार प्रोविंशियल गवर्नमेंट को कभी भी ऑर्डर दे सकती है, ये काम करवाओ, ये काम मत करवाओ, ये कहीं नहीं कह सकता आ, मैं संविधान बोले, संविधान कहाँ संविधान मैंने बनाया तुमको, तो मैं कल तुमको हटा दूं, मैं दूसरे को बिठा दूं, तो यूनिटरी गवर्नमेंट होती है, है ना। Unitary government example Japan, example अपना यूके यूनाइटेड किंगडम, है ना। तो यहाँ पे उप इकाइयां होती है वो केंद्र सरकार के अधीनस्थ होती है, उप इकाइयां जो होती है वो केंद्र सरकार के अधीनस्थ होती है यूनिटरी गवर्नमेंट में। तो फेडरल सिस्टम में तो बेसिकली क्या है, केंद्र सरकार ऑर्डर नहीं कर सकती राज्य सरकार को कि तुम करो कि कुछ मत करो, तो दोनों को ही पावर जो है वो संविधान से मिलती है। मतलब राज्य सरकार केंद्र सरकार को जवाब देनी है, they are not answerable, state government is not answerable to the central government, so these are separately answerable to the people. केंद्र सरकार जो है, केंद्र सरकार जो है केंद्र के मामले में, केंद्र सरकार केंद्र के मामले में जिम्मेदार है, है? कुछ भी डोकलाम में गलत हुआ हम सीधा कहेंगे राजनाथ सिंह जी अपना काम नहीं कर रहे हो क्या, है? जैसे ही कुछ अपने पुलिसिंग के मामले में गलत हुआ तो हम कहेंगे कि यूपी में आजकल गुंडा राज बढ़ गया है, योगी आदित्यनाथ जी अपना काम नहीं कर रहे क्या, है? ये क्यों कहते हैं? क्योंकि सर ये इनका ही काम है, ये इनका ही काम है आपके पास में, राइट। यूपी में कोई बेसिकली क्राइम बढ़ रहा है, तुम अमित शाह को नहीं कह सकते आप गृह मंत्री हो, आपके कारण क्राइम बढ़ रहा है, आप पुलिस को कंट्रोल, वो कहेंगे नहीं नहीं पुलिस राज्य सरकार के अंतर्गत आती है, मैं केंद्र का मंत्री हूं, तो कहां पे पुलिस मेरे अकॉर्डिंग है, वेस्ट बंगाल में कुछ हो रहा है मेरे ऊपर थोड़ी ना है वो, है। हाँ अच्छा, बैंकिंग में कुछ व्यवस्था में गड़बड़ी है, अब मोदी जी सारा काम करते हैं ना, याद करने की कोशिश करो, रात को आठ बजे आकर के मोदी जी बोल के गए कि नोटबंदी होगी, या कोई सीएम पीएम आके बोल के गया था? सीएम के हाथ की बात है, स्टेट के हाथ की बात है क्या? ये स्टेट के हाथ की बात नहीं, ये बात किसकी है? केंद्र के हाथ की बात, कि आज रात आठ बजे के बाद में हजार पांच सौ के नोट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे, डिमोनेटाइजेशन कर दिया, नोटबंदी कर दी इन्होंने। तो ये बैंकिंग से रिलेटेड, करेंसी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिसीजन कौन ले सकता है? केंद्र सरकार ले सकती है। उसके लिए राज्य सरकार के लिए जवाब देनी, राज्य सरकार बोले उन्होंने कितने ही तबले पटके, सुप्रीम कोर्ट में चले गए, वहां चले गए, हाईकोर्ट में चले गए, कुछ हुआ क्या? कुछ नहीं हुआ। हाईकोर्ट बोले क्या हुआ? कि सर वो नोटबंदी कर ली। बोले चलो रुको मैं कॉन्स्टिट्यूशन खोलता हूं, सातवां स्केड्यूल, हाँ कर सकता है, लिखा तो है इसमें, ठीक है जा रहा हूं मैं, नहीं खेल रहा है। बोले इतनी मुश्किल से करप्शन से बेसिकली पैसे इकट्ठे किए थे, हैं? अब वो सब पैसे काम के नहीं रहे। कब करोड़ों रुपए अरबों रुपए जो है मात्र पाइल ऑफ पेपर्स बन गया रातों रात, एक घंटे में, एक चुटकी में पता ही नहीं चला वो, राइट।
ये सारी चीजें समझ में आई? तो यूनिटरी सिस्टम समझ में आया तुमको व्यवस्था? दोनों सरकारें सेपरेट होती है फेडरल सिस्टम के अंदर, जबकि यूनिटरी के अंदर क्या है, मात्र एक केंद्र सरकार होगी, बाकी सब उप उपइकाइयां हैं आपके पास में, सब सबऑर्डिनेट ऑफिसर्स होने वाले हैं इसके। एग्जाम्पल जापान, एग्जाम्पल यूके। हमारा भारत क्या है, हमारे भारत में तो बेसिकली क्या है वो है फेडरल सिस्टम है, दो level of the government central state पाया जा रहा है, पॉलिटिकल पावर्स दोनों के द्वारा शेयर की जाती हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में रिजिड है, कोडिफाइड है, बता दिया सातवें अनुसूची में केंद्र क्या करेगा, राज्य क्या करेगा, और दोनों मिलकर समवर्ती सूची में क्या करने वाले हैं, है ना। यस और नो। यूनिटरी में क्या होता है, खाली एक लेवल पे सरकार होती है, है ना, पॉलिटिकल पावर सिर्फ सेंट्रल सरकार के पास ही होती है, स्टेट गवर्नमेंट होती ही नहीं है तो पावर ही नहीं है उसके पास में, और कॉन्स्टिट्यूशन फ्लेक्सिबल है, अनकोडिफाइड है, है ना, only one set of the law रहेगा, पूरे भारत में सेम लॉ रहेगा। हमारे यहाँ पे देखो, दिल्ली में अलग टैक्स है, है? गुड़गांव में अलग टैक्स है, हरियाणा में अलग टैक्स है। तो कुछ लोग जो है दारू खरीदने के लिए कहाँ जाते हैं, फिर दिल्ली से गुड़गांव जाते हैं, या सस्ती दारू मिलती है। क्यों मिलती है भाई वहां पे? एनसीआर वाला रीजन है, ये है वो है वो है वगैरह वगैरह, यूनियन टेरिटरी का है, कुछ ना कुछ तो वो बताते रहते हैं उसके अंदर कि सर यहाँ पे बेसिकली क्या है, हमारा टैक्स कम है, टैक्स स्लैब कम है। तो बोले एक टोल क्रॉस करके तुम गुड़गांव में जाकर के जो चीज यहाँ दो हजार की मिल रही है वो वहां पे तुम हजार रुपए की खरीद के लाए। बोले हाँ हजार रुपए की खरीद के लाए हो, यार गजब चीज बात कर रहे हो। ये चीज कैसे हुई, ये चीज कैसे हुई कि सर अलग अलग जगह पे अलग अलग कानून है, डिफरेंट टाइप ऑफ लॉज है, केंद्रीय कानून अलग है, अलग अलग राज्यों के अलग अलग कानून, अलग अलग राज्यों के कर अलग है, टैक्स अलग है, अलग कानून है उनके, ठीक है ना। कई जगह पे बेसिकली मोटर व्हीकल के कानून अलग अलग है, ट्रैफिक कानून अलग अलग है, पुलिस कानून अलग अलग है, प्रोसीजर अलग अलग है, है ना। समझ में आया? तो ये चीज समझना बहुत जरूरी है। इस पे प्रश्न आएगा प्री के अंदर, इस पे प्रश्न आएगा मेंस के अंदर, है ना। अभी सेंट्रल स्टेट की बहुत ज्यादा लड़ाइयां चल रही है, फाइट चल रही है, है चल रही है कि नहीं चल रही है आपके पास में? तो हर चीज के अंदर ये फेडरलिज्म आएगा, इसीलिए इसीलिए हर जगह पे इसका सॉल्यूशन बताया जाता है, लड़ो मत रे, कोऑपरेटिव रहो। क्या रहो? कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। फेडरलिज्म रखो, संघवाद रखो, पर कैसा हो? सहकारी हो। दोनों सहकारिता से साथ में आकर के काम करो, माथे मत फोड़ दो एक दूसरे के। समझ में आ रही है ना बात तुमको? चेहरे पे मुस्कान बनी रहनी चाहिए। फिर ये तो हो गया आपके पास में कि मेरी सरकार यूनियन यूनिटरी है या फेडरलिज्म है। तो अभी आपने पढ़ते पढ़ते पता कर लिया कि हमारी सरकार तो सर कैसी है, फेडरल गवर्नमेंट है, केंद्र और राज्य सरकार में जो है पावर्स को डिस्ट्रीब्यूट करता है कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है सर। तो फेडरल गवर्नमेंट में भी बेसिकली टाइप्स होते हैं, there are different types of the federal governments. कैसी हो सकती है? एक होता है कमिंग टुगेदर, है बुद्धि है, खुद साथ में आ गए, हाँ है ना, जैसे अलग अलग जो स्टेट्स थे वो सब साथ में आकर के एक सेंट्रल एक फेडरल गवर्नमेंट बना लिए, जैसे यूएसए अमेरिका, जैसे यूएसए अमेरिका, तो United States of America basically क्या है, कमिंग टुगेदर। वहां पे 50 से ज्यादा बेसिकली पहले कॉलोनीज थी, अलग अलग स्टेट्स थे, वो 50 के 50 स्टेट साथ में आ जाते हैं और कहते हैं हम बनाते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, एक ऐसी फेडरेशन जो कमिंग टुगेदर फेडरेशन है, मतलब किसी ने पुश नहीं किया है, हमको तो पुश किया गया था। याद करो आजादी के बाद में भी बेसिकली क्या है आपके पास में, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने गोवा को, सिक्किम को, जम्मू कश्मीर को, जूनागढ़ को कैसे कैसे करके पुलिस एक्शन, साम दाम दंड भेद करके इकट्ठा किया। हम क्या है? होल्डिंग टुगेदर है। हम क्या है? होल्डिंग टुगेदर है आपके पास में। हाँ, ये लोग क्या है? कमिंग टुगेदर आपके पास में। होल्डिंग टुगेदर में बेसिकली क्या होता है आपके पास में, एक बार आगे तो जा नहीं सकते। तुमने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन कर दिया, अब तुम हो ही नहीं कुछ, क्योंकि इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है? इंडियन यूनियन, भारत का फेडरलिज्म, जो इंडिया की यूनियन है, भारतीय संघ जो है, it is, it is indestructible union, इसको कभी भी अनश्वर है ये, ऑफ अ डिस्ट्रक्टिबल स्टेट। जो स्टेट्स है, जो राज्य है, जो सब यूनिट्स हैं, वो क्या है? डिस्ट्रक्टिबल है, वो विनाशकारी है। तो भारतीय संघ विनाशकारी राज्यों का अविनाशी संघ है। समझ में आया? Indian, Indian state is a indestructible union of destructible states कहा जाता है। सर स्टेट्स डिस्ट्रॉय किए जा सकते हैं, जैसे तमिलनाडु को तोड़ करके आंध्रा बनाया, आंध्रा को तोड़कर तेलंगाना बनाया, यस और नो? हाँ, आ, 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 महाराष्ट्र को तोड़ करके गुजरात बनाया, पंजाब को तोड़ करके हरियाणा बनाया, यस और नो? क्या ये हमने बिहार को तोड़ के झारखंड बनाया। मतलब स्टेट्स की कोई आइडेंटिटी नहीं है सर। अब चेंज कर लिया, यूँ चेंज कर लिया मैंने, हाँ? हालाँकि बहुत मेहनत लगती है इसके पीछे भी, पर आसानी से हो सकता है। पर तुम कल की तारीख में भारत को अलग करना चाहो तो भारत से तीन स्टेट बना लो अलग से, चार राज्य भारत से जो कहे वह टाटा बाय बाय, आज से हम भारत में नहीं रहेंगे, अब हम हमारा ममता दीदी के मैं, मैं रसगुल्ला स्थान बना लूँगी खुद का, है। कल की तारीख में मोदी जी वापस सीएम की पोस्ट लड़ते हैं अगले दस पंद्रह साल बाद में, वो कहेंगे जब ममता दीदी पीएम बनी बैठी है, राहुल गांधी पीएम बना बैठा, बोले मैं खुश नहीं हूं, मैं अभी बेसिकली मेरा खुद का फाफड़ा स्थान बनाऊँगा गुजरात। पॉसिबल है, क्योंकि गुजरात की बाउंड्री नेम कभी भी ऑल्टर किया जा सकता है केंद्र सरकार चाहे तो। समझ में आई बात, राइट? सो हम कैसा है? फेडरेशन होल्डिंग टुगेदर। ये कैसे है? यूएसए और कमिंग टुगेदर। आओ इसको जानने की कोशिश करते हैं आपके पास में। So there are two categories of the federation. पहली कैटेगरी है जहाँ पे इंडिपेंडेंट राज्य जो होते हैं वो सब साथ में आते हैं, जैसे कि अमेरिका के पचास से ज्यादा राज्य साथ में आए और वह अपना खुद का एक बिगर यूनिट बनाते हैं। वो अपने एक राज्य छोटा है, ऐसे ऐसे पचास राज्य साथ में होकर के कितना, कितना बड़ा राज्य बनाया होगा सोचो, right? A very big country, right? So bigger state, so that they pulling the sovereignty and retaining the identity. सभी कंट्रीज मिल, छोटे छोटे राज्य मिलकर के पूरा बड़ा। और सोचो ये छोटे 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 पहले कॉलोनीज हुआ करते थे, फ्रांस के, इंग्लैंड के, डैश के, है ना, ये सब इकट्ठे होकर के क्या बोले, यहाँ पैसिफिक से लेकर के अटलांटिक के बीच में से लेकर के अलास्का है और हवाई है, ये सब पचास राज्य बोले आज हम सब साथ में आते हैं, मैं अकेला कमजोर हूँ, क्या अब हम पचास लोग साथ में मिलकर के एक बहुत ही बड़ी आइडेंटिटी बना सकते हैं? बोले मेरे राज्य का अलग सुप्रीम कोर्ट है, मेरे राज्य का अलग झंडा है, मेरे राज्य के अलग नियम रहेंगे, पर क्या हम सब साथ में आकर के पूरे यूएसए का एक अलग सुप्रीम कोर्ट, यूएसए का एक अलग कॉन्स्टिट्यूशन, यूएसए का एक अलग झंडा बना सकते हैं? क्या इसकी एक अलग सिक्योरिटी होगी? यस, आज देखो यूएसए कितना पावरफुल है, कितना सिक्योर है, कितना ताकतवर है। कारण होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन, कारण holding together federation, coming together federation, ठीक है। अच्छा, this type of the coming together federation जो है वो यूएसए, स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। This category of the federation all the constituent states usually have the equal power. उनके पास में क्या होती है दोस्तों? समान शक्तियां होती है। मतलब यूएसए के अंदर ऐसा नहीं है कि सर वहां की जो फेडरल गवर्नमेंट है वह कहीं न कहीं आपके पास में जो है ताकतवर है वहां के स्टेट गवर्नमेंट से, ऐसा नहीं है। वहां की फेडरल गवर्नमेंट, जैसे वहां का जो प्रेसिडेंट होता है, फेडरल गवर्नमेंट का मुखिया वही है प्रेसिडेंट, वह वहां के स्टेट गवर्नमेंट के गवर्नर के बराबर ही होता है। स्टेट गवर्नमेंट का गवर्नर को अगर लग रहा है कि आज ट्रंप का प्लेन नहीं उतरेगा तो नहीं उतरेगा, जा तू घर तेरे, वापस जा तू न्यूयॉर्क जा, वॉशिंगटन जा, मेरे यहां पे तो नहीं घुस सकता। अड़ सकते हैं ये लोग, है ना। और क्या है, कमिंग टुगेदर है, मैं मेरी मर्जी से साथ में आया हूं ना, मैं मेरी मर्जी से जा भी सकता हूं। तो अमेरिका में कई बार पॉलिटिक्स में अड़ जाते हैं ना लोग, तो कहते हैं ठीक है मैं मेरा राज्य लेकर के अलग देश बना दूंगा। तो फिर उसको समझाना, अरे भाई मत जा, याद है हम साथ में नर्सरी में पढ़ते थे, हैं, हमारे अब्राहम लिंकन चाचा हुआ करते थे, वो घंटी बजाते थे, कॉन्स्टिट्यूएंट बनाया करते थे वो, है। फिर उसको थोड़ा इमोशनल करके जनता को थोड़ा समझा के फिर उसको वापस भाई थम जा थम जा थम जा, क्योंकि ये बहुत पावरफुल है। ये अभी भी क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, बाहर निकल सकते हैं। तो holding together coming together federation इसलिए खतरनाक है। ये कमिंग टुगेदर फेडरेशन में ये स्टेट आ तो गया, ये स्टेट आ तो गया आपके पास में, पर अगर ये स्टेट को कोई डील अच्छी नहीं लग रही, बोलो मजा नहीं आ रहा है, आ कुछ तूफानी करते, तो तूफानी बोले तो मैं अलग हो रहा हूं, है मैं अलग हो रहा हूं, वो हो सकता है। इसीलिए हम लोगों ने इस तरह की फेडरेशन नहीं बनाई। वल्लभ भाई पटेल को पता था भारत में कितनी डाइवर्सिटी है, है ना। और तो और हमारे अंबेडकर जी को भी पता था कि सर भारत के लोग चालू भी बहुत होते हैं, पढ़ाई लिखाई का नकारात्मक उपयोग भी कर सकते हैं। तो फेडरेशन हमने अच्छा प्रिंसिपल है, पर कहीं संविधान में फेडरल शब्द लिखा ही नहीं। जब बी आर अंबेडकर साहब ने फेडरेशन शब्द <clears throat> इन्होंने यूज किया, डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब ने, तो कहीं भी बेसिकली ये शब्द यूज नहीं किया कि फीचर सारे यूज कर लिए। एक डंडी ली, उस पर बारूद लगाया, रॉकेट सा शेप दिया, है ना, और उसके नीचे बेसिकली जो है जलाने के लिए बेसिकली धागा भी डाला, है ना। अब उसको जलाते हैं वो रॉकेट की तरह ऊपर भी जाता है, तो वो रॉकेट के सारे फीचर है, फेडरेशन के सारे फीचर दे दिए। Central government, state government, central government को दोनों को लिमिटेशन और पावर कॉन्स्टिट्यूशन से मिलती है, दोनों एक दूसरे के ऊपर नहीं है। सेवन शेड्यूल और डाल दिया, केंद्र राज्य समवर्ती सूची सब डाल दिया, मतलब सारे फीचर्स तो दे दिए, पर कहीं भी फेडरल शब्द यूज नहीं किया। क्यों यूज नहीं किया अंबेडकर जी ने? बोले याद है ना, हाँ याद है, क्या याद है आपके पास में कि सर ये लोग जा सकते हैं छोड़ के, क्यों? क्योंकि यहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट दोनों बराबर है। भारत के केस में क्या है, India is a federation with a strong centre. Bharat में क्या है, जो फेडरेशन जो है वहां पे जो फेडरल गवर्नमेंट है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो क्या है, स्टेट गवर्नमेंट से हमेशा ताकतवर है। ताकतवर है कि नहीं है? तो स्टेट गवर्नमेंट को अपना नाम चेंज करना होगा, प्रपोजल भेजो केंद्र सरकार को। वो कहेंगे हमारे हमारे राज्य का बंटवारा कर दो, तेलंगाना बना दो, प्रपोजल भेजो राज्य सरकार को। लिंग्विस्टिक रीऑर्गेनाइजेशन करना, प्रपोजल भेजो केंद्र सरकार को। यस और नो? तो हर चीज में बेसिकली केंद्र होना जरूरी था। क्यों जरूरी था? क्योंकि जब हमारा सत्ता का केंद्र नहीं था, याद करो पहले किन्होंने लूटा? दिल्ली सल्तनत, फिर किन्होंने लूटा? मुगल्स ने, फिर किन्होंने लूटा हमको? ब्रिटिशर्स ने 200 साल। केंद्र था ही नहीं, सत्ता थी नहीं। नॉर्थ ईस्ट वाले अलग लड़ रहे हैं, साउथ वालों का अलग चल रहा है, सेंट्रल वालों का अलग चल रहा है, राजस्थान में अलग चल रहा है, नॉर्थ ईस्ट प्रोविंस के अंदर अलग ही चल रहा है, कश्मीर वाला, पंजाब वाला रीजन अलग ही फाइट कर रहा है। हर आदमी खुद के राज्य खुद की बाउंड्री के लिए लड़ रहा था, but there was not a centre. बोले वापस ब्रिटिशर्स जा रहे हैं, ब्रिटिशर्स उन्नीस सौ सैंतालीस में जाए, फिर वापस ऐसा कुछ हो गया तो बोले हाँ ऐसा नहीं हो, इसलिए हमको क्या कर लेना चाहिए इस बार, we should make such a kind of arrangement कि सर एक बार आ तो गए, there is a central government and now that central government should be very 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 powerful to the state government, है ना। स्टेट गवर्नमेंट को हाँ नीचे नहीं हो पर तुम्हारी शक्तियाँ लिमिटेड कर दी हमने, क्या कर दी, थोड़े पर काट दिए, पर दिया एक ही दिया, वह आगे पीछे हो सकता है पर उड़ नहीं सकता, आगे पीछे ऊपर नीचे हो सकता है, ज्यादा उड़ नहीं सकता। मतलब सेंट्रल के पास में ज्यादा पावर है और राज्य के पास में कम पावर है। राज्य एक बार ज्वाइन कर सकता है। अब सिक्किम ज्वाइन कर दिया इंडिया को 1960s के अंदर, भारत के अंदर आ गया, भारत में विलय हो गया। अब कल की तारीख में सिक्किम के मजा नहीं आ रहा है, बोले मैं जाऊँ क्या वापस, नहीं जा सकते हैं। Raja Ranjit Singh instrument of accession sign करते, कश्मीर का भारत में विलय करते आजादी के पश्चात। अब राजा रंजीत सिंह का पड़पोता गए, मैं, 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 वो, मेरे दादाजी बुखार थे तो तुमने गलत अंगूठा दिलवा दिया, मैं तो जा रहा हूं, अब नहीं जा सकते। क्यों? India is a holding together federation. Holding together मतलब तुम यहाँ से हाथ नहीं हिला सकते, पीछे किसी ने पकड़ रखा है, राज्य छोड़ के नहीं जा सकते। यहाँ पे क्या है, यह राज्य छोड़ के जा सकता है। यहाँ पे क्या है, सक्सेशनिज्म। यहाँ पे क्या है, अलग से बेसिकली अलगाववादी प्रिंसिपल्स दे रखे, पर हमारे यहाँ पे अलगाव नहीं हो सकता। हमारे यहाँ पे नहीं कह सकते अलग से राज्य बना दो, अलग से देश बना दो, ना बनाओ, आओ आर्टिकल 370 के नाम पे रातों रात क्या हो गया था याद है ना। तो फिर केंद्र सरकार कुछ भी कर सकती है, केंद्र सरकार कुछ भी कर सकती है यहाँ पे, ठीक है ना। सो इसीलिए राज्यों को इतना ज्यादा जो है शक्ति संपन्न नहीं किया गया। तो फेडरेशन समझ में आया, फेडरेशन की गणित समझ में, थोड़ी इक्वेशन समझ में आ रही है, है? क्या अब तुम्हें रियलाइज हो रहा है आज से 75 साल पहले सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कितना शानदार दिमाग लगा के काम किया है, और आज से 75 साल पहले बी आर अंबेडकर साहब ने कितना शानदार काम लगा करके कहीं फेडरेशन शब्द का यूज ही नहीं किया। हमने कहीं भी फेडरल वर्ड यूज नहीं किया, हमने हमेशा वर्ड यूज किया है यूनियन, संघ। क्या नाम यूज किया? Union. We never said India is a federation where the state is, uh, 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 central government is more powerful than the state government. No, we used union, uh, federation की जगह यूनियन शब्द, हमने यह शब्द यूज किया।
मजे की बात है कि नहीं है? ये पूरे चैप्टर का निष्कर्ष है तुम्हारा, ये इस पूरे चैप्टर का निष्कर्ष है। कुछ एंजॉय किया इस क्लास में? हाँ, सो सेकंड कैटेगरी के अंदर कैसे आते हैं? जब एक बड़ी कंट्री अपने आप को सबऑर्डिनेट यूनिट्स में डिवाइड कर दे और कॉन्स्टिट्यूएंट स्टेट्स और नेशनल गवर्नमेंट अलग-अलग काम करे कि सर ये पूरी केंद्र सरकार है और अलग-अलग राज्यों में राज्य सरकार ओपन कर रही है आपके पास में, तो इनको होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन कहते हैं आपके पास में। इंडिया इसका एक एग्जांपल है। केंद्र सरकार अपना काम करेगी, राज्य सरकार अपना काम करेगी और कुछ विषय पे दोनों मिलकर काम करेंगे, है ना, सेवन शेड्यूल। तो कई फीचर्स है आपके पास में कि सर अलग-अलग लेवल की सरकारें पाई जाएगी आपके पास में, है ना, और वो अपने अपने फियर्स में। जैसे केंद्र सरकार भारत के अंदर आज की तारीख में आप जो घर पे बैठे हो आपके ऊपर भारत सरकार के कुछ कानून लगते हैं, यस, कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट के बनाए हुए, पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून तुम पे लगते हैं। जैसे तुम इनकम टैक्स भरते हो, हाँ, इनकम टैक्स कौन तय करता है? बजट के अंदर तय करती है सरकार, तय करती है। तो ऑब्वियसली तुम केंद्र सरकार के तुम्हारे ऊपर कानून चल रहे हैं। और आज की तारीख में आ, आ, जो तुम जीएसटी भरते हो उस जीएसटी में देखो एक एसजीएसटी भी होता है, स्टेट जीएसटी, है, उसको कौन गवर्न कर रहा है? उसको कौन गवर्न कर रहा है बच्चा? उसको गवर्न कर रहा है आपके पास में स्टेट गवर्नमेंट। तो आदमी वही है, आदमी वही है कि सर वह इंडिया के राजस्थान के जोधपुर के अंदर बैठा है, तो उसको राजस्थान सरकार भी कंट्रोल कर रही है, उसको इंडिया इंडियन गवर्नमेंट भी कंट्रोल कर रही है कुछ विषयों के ऊपर। यस और नो? सो संघवाद की विशेषता है कि different tiers of the government govern करती है सेम सिटीजन को, but each tier has its own jurisdiction, कि वो कहीं टैक्सेशन में कर रहा, कोई कम्युनिकेशन में, कोई एग्रीकल्चर में, कोई ट्रेड में, अलग-अलग कानून लगाए जा रहे हैं जो लेजिस्लेशन, टैक्सेशन और एडमिनिस्ट्रेशन के मैटर पे होने वाले हैं। हर सरकार का एक जुरिस्डिक्शन होगा, है ना। So the existence and authority of the each tier of the government are constitutionally guaranteed, है ना। अभी हमने सातवीं अनुसूची पढ़ी थी कि कुछ विषय में सिर्फ केंद्र सरकार कानून बनाती है और कुछ विषय में सिर्फ राज्य सरकार बनाती है, और कुछ विषय होंगे जिसपे दोनों कानून बना पाएंगे। सेंट्रल लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। यस और नो? यस और नो? चलो, so the fundamental provisions of the constitution can not be unilaterally change by one level of the government, है ना। और यहां पे आपके पास में बोथ ऑफ द लेवल की जरूरत होगी। तो फेडरेशन बनाने की जरूरत इसलिए पड़ी हमको, केंद्र सरकार खुद से यहां पे फंडामेंटल राइट्स, है ना, बाय फार हम जान चुके फंडामेंटल राइट जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थ्री के अंतर्गत है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे फ्रीडम को लेकर के, हमारी लिबर्टीज को लेकर के, राइट। तो अगर केंद्र सरकार कल की तारीख में कोई फंडामेंटल राइट चेंज करना चाहते हो, बोले राज्य सरकारों से परमिशन लो पहले, क्या लेनी पड़ेगी? Ratification by the two third of the state. तो हमारे भारत में सपोज तीस राज्य है, तो टू थर्ड का क्या मतलब हो गया तीस में से आपके पास में, है? दो तिहाई राज्यों का हमको अनुमति चाहिए होगा, उनकी विधानसभा में रेजोल्यूशन पारित होगा तो वह संविधान के अंदर संशोधन होगा, अदरवाइज वो होगा नहीं। तो इंपॉर्टेंट चीजों को आप चेंज नहीं कर सकते। मतलब केंद्र सरकार माना के इंपॉर्टेंट है, ताकतवर है, है ना, central government is more powerful than the state government, पर पर स्टेट गवर्नमेंट होने का फायदा क्या, फेडरल फीचर होने का फायदा क्या कि सर फंडामेंटल राइट जैसे इंपॉर्टेंट संवैधानिक फीचर्स को आप नहीं बदल सकते। याद करो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन आएगी हमारे पास में आगे, what will be there, there will be basic structure doctrine as well, ठीक है ना। तो courts has the power to interpret the constitution. तो संविधान के अंतर्गत बेसिकली सुप्रीम कोर्ट को बना गया कि यह फाइनल जो है इंटरप्रिटेशन देता है। क्या देता है आपके पास में, यहाँ पे न्यायालयों के पास में बेसिकली जो है शक्तियों की व्याख्या करने का पावर है। क्या अलग अलग, जैसे केंद्र सरकार क्या करेगी, राज्य सरकार क्या करेगी, है ना, वो क्या कर सकती है। तो highest court act as an umpire in the dispute. तो कभी भी सेंटर और स्टेट के बीच में डिस्प्यूट होगा, सेंटर और स्टेट के बीच में कोई भी डिस्प्यूट होगा, तो यहाँ पे काम कौन करने वाला है, सुप्रीम कोर्ट करेगा आपके पास उसको सॉल्यूशन, ठीक है ना। Source of the revenue of the each level of the government are specified. केंद्र सरकार को कहां से पैसा मिलेगा, राज्य सरकार को कहां से पैसा मिलेगा, सारी चीजें जो हैं कहां पे कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफाई की गई है। यस और नो, हर चीज क्लियर है। सो फेडरेशन का यही तो मजा है आपके पास में, किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ता, कोडिफाइड है टोटल, ड्यूअल ऑब्जेक्टिव है आपके पास में कि भारत का एकता भी सुनिश्चित हो जाती है, एट द सेम टाइम हमारी अनेकता भी सुनिश्चित हो जाती है कि हम अनेक होते हुए भी एक रहते हैं। That is our federation, that is our federation. समझ में आई? हम्म, दैट वाज योर चैप्टर। तो दोस्तों अगला चैप्टर हम पढ़ रहे हैं डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी के बारे में। किस पे पढ़ रहे हैं? डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी के बारे में। ये हमारी एनसीईआरटी सेम चल रही है अभी, दसवीं की एनसीईआरटी है ये पॉलिटी की, ठीक है। हम यूनिट टू में एंटर कर चुके हैं जहां पे डेमोक्रेसी, डाइवर्सिटी और डाइवर्सिटी किस बेस के ऊपर, जेंडर पे, रिलीजन पे, कास्ट पे। तो it is more of a diversity. तो जब तुम पॉलिटी का आंसर लिखोगे ना मेंस के अंदर तो ये काम आएगा। क्या प्रीलिम्स में काम आएगा? एकदम ही एग्जामिनर को तुम्हारे ऊपर तथास्तु सिलेक्शन ले जा बच्चा, ऐसा करके वो आपको आशीर्वाद देना चाहे तो एक दो क्वेश्चन यहां से पूछ ले, है ना, जो आंख बंद करके भी बेसिकली तुम सॉल्व कर जाओ, है ना, ब्रेली लिपि जाने बिना भी। तो यह ऐसा सिंपल चैप्टर है जो कहीं ना कहीं ऐसे में काम आएगा, कहीं ना कहीं मेंस के आंसर राइटिंग में काम आएगा, और एग्जामिनर बहुत ही कम, अ, अ, लेवल का अगर पेपर बनाना चाहता है सिंपल, तो यहाँ पे ये दो यूनिट में से कुछ क्वेश्चंस आपको सटीक तार्किक तरीके से बना के देगा, जो कि एक एवरेज आईक्यू का बच्चा भी सॉल्व कर लेगा। चलो आगे बढ़ते हैं, इसको एनालाइज करना शुरू करते हैं। यहाँ पे डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी को समझने के लिए इन्होंने सबसे पहले जो कीवर्ड यूज किया है यहाँ पे वो है सोशल डिफरेंसेस। ये सामाजिक मतभेद क्या होते हैं? क्या हमारे बीच में सामाजिक में समाज में कुछ मतभेद होते हैं? हाँ होते हैं सर। तो social diversity can take different forms in different societies. अलग अलग समाजों में अलग अलग तरीके से जो है विविधताएं होती हैं, और वह विविधताएं क्या कर सकती हैं? मेरा पहनावा आपसे अलग है, मेरी बोली आपसे अलग है, मेरी वेशभूषा आपसे अलग है। ये सामाजिक अंतर ज्यादातर जन्म की दुर्घटना पर आधारित होते हैं। जन्म को दुर्घटना बता रही है, बोलो भाई, हैं? हम लोग केक काटते हैं, हैं? मुंडन करवाते हैं, हैं? घर में मिठाई बांटते हैं, मोहल्ले में ढोल पीटते हैं। ये कह रहे हैं कि सोशल डिफरेंसेस क्यों हैं? Because based on the accident of the birth. यहाँ पे एक्सीडेंट वर्ड यूज किया गया है, जिसको कि हिंदी में इसका रूपांतरण यहाँ पे गूगल ट्रांसलेट के थ्रू क्या हुआ है, क्या हुआ है आपका कि सर हाँ, क्योंकि इट्स अ शीयर कोइंसिडेंस।
तुम किस जाति से पैदा हुआ, तुम किस धर्म से पैदा हुआ, तुम कौन सी भाषा बोलते हो, तुम कौन से राज्य से पैदा हुए हो, उसी के आधार पे तो तुम्हारा डाइवर्सिटी है, उसी के आधार पे तुम्हारा वेशभूषा, खाना पीना, बोलचाली, वो सब वही चीज डिसाइड करेगा। हमारे आसपास के लोग पुरुष या महिला हो, वो लंबे हो या छोटे हो, अलग अलग रंग के हो सकते हैं, अलग अलग उनकी शारीरिक क्षमताएं या विकलांगताएं हो सकती है। ये सब समाज में मतभेदों के विभिन्न कारण होते हैं। The reasons for the differences in the society. तो सोसाइटी में सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि डिफरेंस नाम की चीज होती है सर। क्या है डिफरेंस? ये डिफरेंस क्यों है? तुम कहां पैदा हुए, कौन से राज्य में रहते हो, कैसा खाना है, कैसा धर्म है, कैसी जाति है, कैसा रंग है, कैसा लिंग है तुम्हारा, अलग अलग, right. There are the different vast differences, right. सबसे पहले तो यह चीज जानना जरूरी है आपके पास में। तो रंग, रूप, वेशभूषा बहुत अलग है भारत में, अलग अलग है आपके पास में, है या नहीं आपके पास में? चलो, so the sum of the differences. अब यहाँ पे कुछ डिफरेंसेस है, ये जो अंतर यहाँ पे डिफरेंसेस जो आ रहे हैं आपके पास में, they are based on our choices. कोई चावल खाएगा, कोई क्या खाएगा, रोटी खाएगा, कोई जो है बाजरा खाएगा आपके पास में, राइट। सो यहाँ पे हमारी चॉइसेस, फॉर एग्जांपल कुछ लोगों के पास में है ना, for some people are atheist, कुछ लोग जो है आपके पास में नास्तिक होते हैं, कुछ आस्तिक होते हैं, राइट और wrong, and they do not believe in the God. कुछ लोग धर्म में विश्वास रखते हैं, कुछ लोग नहीं रखते, और जो धर्म में विश्वास रखते हैं जरूरी नहीं एक ही धर्म रखे, अलग अलग धर्म में रखते हैं, और अलग अलग डिग्री का होता है। कोई आदमी वो सुबह से शाम तक माला ही फेर रहा है, कोई आदमी जो है घर से निकलते टाइम हे भगवान आज जिंदा घर पे लौट जाऊं। <laughs> और कुछ आदमियों को एनसीईआरटी पढ़ते और प्रीलिम्स देते टाइम ही भगवान याद आता है, उसके बीच में तो क्या है, हम ब्रह्मास्मि है, हा? हम ही भगवान है, है? स्वयंभू। <laughs> चलो, सो कुछ लोग धर्म के अलावा किसी अन्य धर्म का पालन करना चुनते हैं जिसमें वे पैदा हुए थे, है ना। जैसे एक धर्म में उनका जन्म हुआ, वो पैदा हुए हिंदू, है ना, बाद में मुस्लिम, वो पैदा हुए बुद्ध, बाद में हिंदू बन गए, हो सकता है इस कारण भी डाइवर्सिटी आ सकती है। ये सभी सामाजिक समूहों के गठन की ओर ले जाते हैं। इसके कारण क्या बढ़ते हैं आपके पास में, all this differences will lead to the formation of the social groups. तो क्योंकि हमारे पास में डाइवर्सिटी है, क्योंकि हमारे पास में डिफरेंसेस हैं, अतएव हमारे पास में क्या होने वाले हैं, ग्रुप्स होने वाले हैं। अतएव हमारे पास में क्या होने वाली है, समूह, कम्युनिटीज होने वाली। क्या होने वाली है, कम्युनिटीज बनने वाली है। यस और नो? हाँ, और ये सारी चीजें का बेसिस क्या बताया, तुम्हारा जन्म किस घर में हुआ रे, कौन सी जाति में हुआ, कौन से धर्म में हुआ, कहाँ पैदा हुए, केरला में हो तो मलयालम बोलोगे, हाँ, राजस्थान में हो तो मारवाड़ी बोलोगे, राइट और रॉन्ग? हाँ, वहां पे चावल खाओगे, मछली खाओगे, यहाँ पे क्या खाओगे, दाल बाटी चूरमा खाओगे। <laughs> चलो, तो ये चीज समझ में आया क्या इंडिया एक हॉटस्पॉट है अपने आप में डाइवर्सिटी का, है या नहीं है? हाँ? यहाँ पे कहा जाता है कि चार कोस पे बदले वाणी, पांच दस कोस पे बदले वाणी। तो आपके पास में जियोलॉग ज्योग्राफिकल डिविजन्स भी काफी है, डाइवर्सिटी काफी है, और सोशल डाइवर्सिटी भी काफी देखने को मिलती है। तो social divisions takes place when some social differences overlap with other differences, है ना। क्या सामाजिक विभाजन तब होता है, देखो अभी तक हमने क्या पढ़ा है कि सर ग्रुप्स बन गए। अब ये ग्रुप्स ए ग्रुप बी से ग्रुप बी से कैसे अलग है, how it is different.
कि सर इसकी रोटी खाना पीने की तरीका अलग है, इसका अलग है, इसका धर्म अलग है, इसका अलग है, इसका पोशाक पहनने का तरीका अलग है, इसका अलग है, है ना, इसके शादी का, इसके रिश्तों का, इसकी परंपराओं का तरीका अलग है, इसका अलग है, राइट और रॉन्ग। तो अब इस लाइन को वापस पढ़ोगे मेरे लिए, कैन यू रीड? सामाजिक विभाजन मतलब ग्रुपों के बीच में तब होता है जब सामाजिक अंतर या मतभेदों के साथ साथ ओवरलैप होने लग जाए। Social division takes place when social differences overlap with the other differences. क्या सर ये डिफरेंस है, नंबर वन टाइप का डिफरेंस है, नंबर टू टाइप में भी डिफरेंस है, नंबर थ्री टाइप का भी डिफरेंस है, नंबर फोर टाइप का डिफरेंस है। तो अब एक गुजराती एक लद्दाखी से बहुत चीजों में, खाने पीने, शादी परंपराओं में, बोली चाली में, भाषा में, हर चीज में डिफरेंस है, धर्म में, हर चीज में, जाति में, हर चीज में डिफरेंस रहेगा, कद काठी, शरीर के रंग में, खान पीने की प्रेफरेंसेस में, हर चीज में, माइंडसेट में, हर चीज में डिफरेंस है। यस और नो? सो कई सारे डिफरेंसेस जब ओवरलैप होते गए होते गए तो इस ग्रुप की, इस समूह की एक अलग ही पहचान दे दी, है ना। हेंस जो मेरी सोसाइटी पहले एक थी वह अब अलग अलग भागों में विभाजित हो। तो diversity led to the differences, differences ज्यादा होते गए, led to the, this led to what, this led to the social division. तो अब पता चला तुमको कि सर जब डिफरेंसेस बहुत ज्यादा लेवल पे बढ़ जाए तो क्या होना शुरू हो जाता है आपका डिवीजन, है ना। ये डिफरेंसेस और division still is good, still is good, because ये अभी तक क्या है आपके पास में, they are the part of the diversity. किसका भाग है ये? डाइवर्सिटी का पार्ट है। हमारे देश में Dalit tend to be poor and landless, there are often face discrimination, injustice, situation of this kind produce the social division. अब हैव्स और हैव्स नॉट में आ गए कि सर एक आदमी है दलित, एक आदमी है ब्राह्मण, इसकी शिक्षा नहीं मिल सकती, इसको शिक्षा मिलेगी, इसको अच्छा खान पान नहीं मिल सकता, इसको मिलेगा, इसको अच्छे कपड़े रेस्पेक्ट नहीं मिल सकती, इसको मिलेगी, राइट और रॉन्ग। ये अच्छे पद पे जाएगा, इसके लिए जाना लगभग मुश्किल के बराबर है। तो अब जो ये विशेष कम्युनिटी यहां पे जो ये सोशल डिवीजन पैदा हुआ है, ये हैव्स और हैव्स नॉट पे, संसाधनशीलता और संसाधन विहीनता के ऊपर डिपेंड करता है। अतएव हमारे देश में Dalit tend to be poor and landless, उनके पास में ना ही तो बेसिकली क्या है, और ना ही तो पैसा है, ना ही धन है, गरीब है और, और भूमिहीन भी है। They often face the discrimination, भेदभाव देखते हैं, अन्याय होता है उनके साथ में, ऐसी सिचुएशन आ जाती है, इनको सोशल डिवीजन कहा जाता है। तो शुरुआत में जो डिफरेंसेस देखने को मिल रहे थे वो बर्थ के कारण देखने को मिल रहे, वो प्रेफरेंसेस के कारण देखने को मिल रहे, हम कैसी प्राथमिकताएं देते हैं चीजों को करने में। पर इस बार <clears throat> सामाजिक डेवलप अगर हो जाए तो इसको सोशल डिवीजन कहा हमने। क्या कहा हमने? We call it as a social division. और ये सोशल डिवीजन जो है आपके पास में होते हैं सोशल डिफरेंसेस के कारण। किसके कारण हुए? सोशल डिफरेंसेस के कारण। They become more important than the others, other people start feeling that they belong to the different communities. तो ये सोशल डिफरेंस इतने स्ट्रांग हो गए कि अब दलित जय भीम बोलने लग गया और यहां पे ब्राह्मण जो है जय मीम बोलने लग गया। यस और नो?
ये चीज होता है कि नहीं होता है? यहाँ पे यह बंदा जो है इसकी अलग ही बेसिकली विश्वास चलेगा, ये पुराणों में, यह रिलीजन में, <clears throat> ये बुद्धिवाद में, इन सब चीजों में विश्वास करेगा। और ये आदमी कहेगा कुछ भी नहीं होता, हजारों साल से हमारे साथ में गलत हुआ है, ये बुद्धिज्म में ज्यादा कन्वर्ट हो रहा है, ये अंबेडकर जी को ज्यादा मानता है जो इनके हकों की बात करता है, ये गांधी जी को ज्यादा मानता है जो हरिजनों की बात करता है। यस और नो? सो <clears throat> यहाँ पे क्या होगा, सोशल डिफरेंसेस के कारण यहाँ पे जो ज्यादा डिवीजन हो गया, ये सोशल डिवीजन क्रिएट हो गया, एक डिवाइड क्रिएट हो जाता है इनके बीच में। सो, यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे डाइवर्सिटी देखने को मिल रही है और डेमोक्रेसी में डाइवर्सिटी होना जरूरी है, सोशल डिवीजन्स को कम करना जरूरी है, है ना। तो हमारा चैप्टर क्या है, हमारी डाइवर्सिटी में डेमोक्रेसी है। क्या है हमारी, हमारी डाइवर्सिटी में बहुत सॉरी, इतनी डाइवर्स कंट्री होते हुए भी हम डेमोक्रेटिक है और हमारी डेमोक्रेसी जो है वो बहुत ही डाइवर्स है। और इस डाइवर्सिटी से हमको डिवीजन और इस डिवीजन से हमको सोशल डिवीजन्स पे नहीं जाना है, हम सोशल डिवीजन्स को कम करने की कोशिश करनी है, ज्यादा से ज्यादा लोगों को मुख्य धारा मेन स्ट्रीम सोसाइटी से जोड़ने की कोशिश करनी है, है ना। इसीलिए हम politics of the social division को रोकना चाहिए कि भाई और बहनों ये जाति है, वो जाति है, तुम मेरी जाति को, वो पराये जाति के, वो पराये धर्म के, ना, stop them. Social division affect voting in the most countries, है ना। जैसे people from the one community tend to prefer some parties. Sir मेरे लिए तो पार्टी ये अच्छी है, फिर कोई कम्युनिटी आएगी वो कहेगी नहीं नहीं मेरे लिए तो पार्टी ये अच्छी है, फिर कोई और कम्युनिटी आएगी वो कहेगी नहीं मेरे लिए तो ये वाली पार्टी अच्छी है। यस और नो? क्योंकि इसमें एक धर्म वाले ज्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, एक विश्वास वाले ज्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, एक ग्रुप वाले ज्यादा विश्वास कर रहे हैं। बाकी कंट्रीज में there are parties that focus only on the communities. ये पार्टी इस कम्युनिटी पे फोकस करती है, है ना, जो धर्म ए, धर्म बी, धर्म सी, समूह ए, समूह बी, समूह सी के ऊपर वो उस पर फोकस करती है। तो ऑब्वियसली क्योंकि जब मैं सत्ता में हूं, मैंने तुम्हारा सबसे ज्यादा साथ दिया, तो अब इलेक्शन होगा तो तुम मेरा साथ दोगे, तुम मुझे वापस पावर में लेके आओगे। यस और no? Yet all this does not lead to the disintegration of the society. ऐसा होते हुए भी सोसाइटी में कभी भी डिसइंटीग्रेशन, देश में कभी भी विभाजन तो नहीं देखने को मिलता है, ठीक है ना। चलो, तो यह सोसाइटी के अंदर बेसिकली हमने क्या क्या चीजें जानने की कोशिश की है कि हमारी सोसाइटी में कई जगह पे, कई लेवल पे हमें डिविजन्स देखने को मिलते हैं। On the basis of the birth हमें डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। On the basis of the diversity यहाँ पे अलग-अलग ग्रुप्स और कम्युनिटी विभाजित है। On that basis social division भी पॉसिबल है। और सोशल डिविजन्स को यहाँ पे बताने की कोशिश की, हो सकता है यह फेवर करे कम्युनिटी को या कोई पॉलिटिकल पार्टी को। आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। तो दोस्तों हम बढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 4 की तरफ, और हमारा जो चैप्टर नंबर 4 है दोस्तों वह बात कर रहा है बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, और यह टॉपिक है आपका जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट से रिलेटेड। देखिए हम सेकंड यूनिट में चल रहे हैं जिसके अंदर कहीं ना कहीं हमने ऑलरेडी डाइवर्सिटी की बात की है, है ना। अब डाइवर्सिटी के नेक्स्ट एस्पेक्ट्स की बात कर रहे हैं जो कहीं ना कहीं हमने पढ़ा था, डाइवर्सिटी से सर डिवीजन आता है, डिफरेंसेस पैदा हो रहे हैं, राइट, सोशल डिवीजन्स इससे आ सकते हैं, है ना। तो diversity is good, but division को हमने देखा था that is not so good in spirit, right. तो आइए इसको जानने की कोशिश करते हैं। जाति, वह राजनीति के आधार पर, जेंडर और पॉलिटिक्स के आधार पर भी <coughs> क्या होता है। So boys and girls are the brought up to believe that main responsibility of the women is the work house, housework and bringing up the children. तो बच्चों को यही कहा जाता है, लड़कियों को कहा जाता है कि तुम्हें ये पर्टिकुलर दो चार काम करने हैं, लड़कियों को कहा जाता है ये पर्टिकुलर दो काम कर रहे हैं। और यहाँ पे जो ये डिवीजन ऑफ द लेबर कर दिया जाता है, मतलब मैन को अलग काम दे दिया जाता है और वीमेन को बोला जाता है तुम अलग से काम करने वाले हो। यहाँ पे आपने क्या किया, सेक्सुअल जेंडर बेस्ड डिफरेंसेस और the division of the labour. लड़के को ये काम करना है, लड़की को ये काम करना है आपके पास में, ठीक है ना। Although the women constitute the half of the humanity, आज हम कहते हैं मानवता, है ना, जितने भी ह्यूमन बींग्स आज इस दुनिया में हैं उनका आधा बेसिकली देखा जाए हिस्सा तो वह तो क्या है आपके पास में, महिलाएं हैं। पर श्रम में बेसिकली हम क्या कहते हैं कि महिलाएं क्या बाहर जाके काम कर सकती हैं? नहीं नहीं, वो तो पूरा काम पुरुष ही करेंगे। अच्छा, क्या पुरुष किचन का काम कर सकते हैं? नहीं नहीं, वो तो पूरा काम महिलाएं ही करेगी। क्यों भैया, हम क्यों नहीं कर सकते? तो प्रश्न चिन्ह यहां उठता है। तो उनका पब्लिक लाइफ में क्या रोल हो सकता है, स्पेसिफिकली जो पॉलिटिक्स में क्या रोल हो सकता है, वो बहुत ही मिनिमल है। सोसाइटी के अंदर, समाज के अंदर कहीं न कहीं यह शब्द आपको बराबर यूज करना आना चाहिए, डिवीजन ऑफ द लेबर क्या है, श्रम का विभाजन। तो ये श्रम का जो विभाजन कर दिया जाता है, इसके कारण इनका यहाँ पे राजनीति में उनकी भूमिका जो होती है वह न्यूनतम हो जाती है। फॉरगेट अबाउट दूसरे फील्ड में, अगर पॉलिटिक्स में ही उनका रिप्रेजेंटेशन नहीं है तो क्या होगा? जब पॉलिटिक्स में रिप्रेजेंटेशन नहीं है, प्रतिनिधित्व नहीं है, उनकी सुनी नहीं जा रही है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण रूप से बेसिकली यह निगेटिव एच पे रहेंगे, है ना। यस और नो? भाई जिसकी लाठी उसकी भैंस, हाँ, जिसकी लाठी उसकी भैंस। अगर ये इनकी अगर सुनी नहीं जा रही है और सारे के सारे पार्लियामेंट में यही लोग भरे हुए हैं, तो कहीं न कहीं वह, हालांकि थोड़ी बहुत जरूर देखी जाएगी, सुनी जाएगी, संवेदनशील रखा जाएगा, बट नकारात्मक एक इन्फ्लुएंस जरूर रहेगा आपके पास में। There will be a negative influence on this as well. So earlier only mens are allowed to participate in the public affairs, ठीक है ना। वोट करना, कंटेस्ट करना पब्लिक ऑफिसेस के लिए, ये सब कौन कर रहा था आपके पास में? सिर्फ पुरुष कर पा रहे थे। ग्रेजुअली धीरे धीरे जेंडर इश्यूज को उठाया गया, पॉलिटिक्स को वर्ल्ड लेवल के ऊपर, और महिलाओं को भी अलग अलग देशों के अंदर बेसिकली जो है यहाँ पे इक्वल राइट, समान हक की एक लड़ाई शुरू होती है, आंदोलन शुरू होते हैं। पहले यूएसए, यूके, हमारे यहाँ भी बेसिकली जैसे ही भारत आजाद होता है तो हमने भी बेसिकली क्या किया, हमारे महिलाओं को पुरुषों के समान हक दिए, है ना। ऐसा नहीं, पहले क्या होता था, वोटिंग राइट्स महिलाओं को नहीं मिलते थे, पुरुषों को मिलते थे, संपत्तिहीन को नहीं मिलते, संपत्तिशाली को मिलते थे। पर आधुनिक भारत के इतिहास में तो ऐसा नहीं हो रहा है। सो रेडिकल विमेन्स मूवमेंट्स यहाँ पे शुरू हो गए थे जो इक्वालिटी की बात करते कि सर व्यक्तिगत जीवन में, पारिवारिक जीवन में हो चाहे सामाजिक जीवन में हो, महिलाओं को क्या मिलनी चाहिए, बराबर का हक मिलना चाहिए। इन्हें फेमिनिस्ट मूवमेंट का नाम दे दिया। कई बार आपने फेमिनिस्ट मूवमेंट्स जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शब्द है, आपने देखा होगा कि क्या नारीवादी आंदोलन होते हैं। तो ये नारीवादी आंदोलनों का मतलब और उनका उद्देश्य यही है कि सर अब व्यक्तिगत जीवन, पारिवारिक जीवन के अंदर महिलाओं को समानता मिलनी चाहिए, ठीक है ना। अगर उन्हें समानता मिलेगी वो अपने हक को ले पाएगी, अदरवाइज वैसे ही उनका न्यूनतम बेसिकली रोल देखा जाता है सोसाइटी के अंदर, है ना। So women in India face the disadvantages, discrimination and oppression in the various ways. Like literacy rate के ऊपर हो सकता है, among the women is only 54% compared with the 76% among the men. तो जो इनकी लिटरेसी रेट एक है, लिटरेसी रेट भी बहुत कम है या नहीं आपके पास में? Literacy rate among the women कितना है आपके पास में? 54% ही है, जबकि हर 100 में से पुरुष कितने? 76% पुरुष जो है वो साक्षर है, जबकि महिलाओं की बात आती है तो सिर्फ आधी 54% के करीब ही वो साक्षर हो रही है, ठीक है ना। Smaller proportion of the girl students go for the higher studies. तो जितने स्टूडेंट्स 10वीं पास कर पाती हैं, है ना, लड़कियां बहुत ही कम 12वीं पे जाती हैं, 12वीं पास करने के बाद बहुत ही कम जो है ग्रेजुएशन या मास्टर्स या प्रोफेशनल एजुकेशन में आगे जाती है। उनके साथ में क्या होता है? डिस्क्रिमिनेशन। लड़के को भेजिए साहब, वो घर का चिराग है, वो पढ़ेगा लिखेगा, धंधा आगे बढ़ाएगा, वो पढ़ेगा लिखेगा, घर में दो रोटी कमा के लाएगा, राइट। लड़की को तो ब्याना है, पराया धन है। बेसिकली समाज में तो ये चल रहा है, जो कि पूर्णतः गलत है। आज की तारीख में ये सारे के सारे डॉगमास कैंसिल किए जा रहे हैं। आज महिलाओं को देखो कहां तक नहीं पहुंची। हमारे राष्ट्रपति महोदया को देख लीजिए, हाँ, हमारे स्पीकर्स को देख लीजिए, हमारे सीएम्स को देख लीजिए, हमारे एमपीज, एमएलएज, हमारे जर्नलिस्ट को देख लीजिए, हमारे ऑफिसर्स को देख लीजिए, इवन आपको देख लीजिए, right? So you can see yourself as well. So on an average जो Indian women's works 1 hour more than the average man every day. अगर आदमी 10 घंटे काम करता है ना, दिन की महिलाएं 11 घंटे काम करती है, पर फिर भी उनको क्या बराबर हक का पैसा मिलता है? Yet much of her work is not paid. आदमी जाता है, सुबह गया, शाम को आया, 12 घंटे का वो नौकरी का क्या लेगा आपके पास में? पैसा लेगा। तुम्हारी मम्मी सुबह 6 बजे उठती है, हाँ या ना? हाँ, सुबह 6 बजे उठती है, रात को 11 बजे तक वो खड़ी रहती है, तो 12 प्लस ऑलमोस्ट 5 आवर, 17 आवर वो काम कर रही है। ये मेरे को बताओ इनको कितनी सैलरी दी जाती है? हाँ, ये तुम्हारे पापा 8 घंटे 10 घंटे कोई दुकान पे, कोई शॉप पे, कोई ऑफिस में जाके आते हैं, यूं सीना चौड़ा करके बेसिकली बात करते हैं, हाँ या ना? वहां गया था, टिफिन पैक कर दो, आदमी दिन भर बिजी रहता है, काम पे रहता है, दिमाग गर्म रहता है, हैं? अच्छा, इनका फिर क्या होगा? इनका तो फिर भी माइंड फ्रेश होता है, बाहर निकलते हैं, लोगों से मिलते हैं, इनका क्या होगा? हैं? तुम्हारे जैसे चेहरे वो के वो सेम <laughs> हर रोज छाती पे मूंग दलने के लिए <laughs> हैं? हैं? तो यहाँ पे बेसिकली जो है इनके अवसर तो है इनके पास में, ये काम भी ज्यादा करते हैं पर इनके वो कहीं मूल्य नहीं मिलता है, राइट। इनका अधिकांश भुगतान नहीं किया जाता है, right. It is not valued as well. So इसी के लिए भारत के अंदर इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट आता है, समान पारिश्रमिक अधिनियम 1976 आता है। इसमें प्रावधान आता है कि इक्वल वेजेस मिलना चाहिए, है ना, इक्वल काम के लिए। अगर जैसे मैं मेरी बात करता हूं, यहां पे एक जगह पे वन, एक स्कूल की बात करते हैं, सरकारी स्कूल की बात करते हैं कि सर एक मैडम लगे हुए हैं और एक सर लगे हुए हैं, है ना। सर को मिल रहा है महीने की दस हजार सैलरी, राइट, तो क्या मैडम को नौ हजार मिलनी चाहिए? नहीं मिलनी चाहिए, उनको भी दस हजार मिलेगी, यस और नो। तो इस इक्वल वेजेस रिम्यूनरेशन के बाद में बेसिकली ये चीजें पॉसिबल हो पाई है, पर उससे पहले तो नहीं थी। There are reports of various kinds of harassments as well, ठीक है ना, exploitation, violence against the women, ये सारी चीजें भी देखी जाती है। तो इंडिया में बेसिकली देखा जाए आपके पास में लेजिस्लेचर में तो महिलाओं का हक, महिलाओं का परसेंटेज बहुत ही कम है, विधायिका के अंदर बहुत ही कम एमएलएज और एमपीज बेसिकली बन पाती है ये। So percentage of the elected women members in the Lok Sabha has touched 14%, मतलब 100 में से मात्र 14% ही जो है लोकसभा में एमपी विमेन्स हैं, ठीक है ना, for the first time in 2019। तो ये भी ज्यादा नंबर बता रहे हैं, ठीक है ना। In their share the state assembly is less than 5%, और एमएलए राज्य के अंदर जो विधानसभा होती है उसमें तो सिर्फ 5% ही नहीं है महिलाएं। लोकसभा में 14.3% पहुंचा तो सही है आपके पास में। तो अब बेसिकली मैं आपकी जगह होता ना तो मैं इस रेम्यूनरेशन एक्ट को अच्छे से पढ़ता, मैं बेसिकली लोकसभा की स्ट्रेंथ को अच्छे से पढ़ता, मैं यह विधानसभा की स्ट्रेंथ को <coughs> अच्छे से पढ़ता। यहां से कीवर्ड्स निकालो, क्या निकालोगे? कीवर्ड्स निकालोगे। अदरवाइज हमने एग्जाम के लिए पढ़ना है। तो इस मुद्दे से बाहर आने के लिए पंचायत, नगर पालिकाओं के स्थानीय निकायों के अंदर एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित की गई। सर ह्यूमैनिटी का, मानवता का हम कहते हैं कि मेल और फीमेल 50-50% है या नहीं है? हाँ, मेल और फीमेल 50-50% है, पर फिर भी कहते हैं कि सर 66% तो अभी भी जो है वह पंचायत राज के अंदर, अर्बन लोकल बॉडीज, म्युनिसिपल के अंदर मेल हो सकते हैं। एक तिहाई तो महिलाएं होनी ही चाहिए, एक तिहाई तो महिलाएं होनी ही चाहिए, 1/3 आरक्षण दिया जा रहा है। अच्छा, कहां दिया गया? पंचायती राज के अंदर, जहां पे गांव, शहर, कस्बे, तुमको लगता है महिलाओं को इतनी स्वतंत्रता है गांव के अंदर, वो क्या चाह के कुछ कर पाएगी? हाँ, they will not be able to do so, they will be entirely dependent on their families, their husband. That is why यहाँ पे ये कितना भी रिजर्वेशन दिया जा रहा है ऑलमोस्ट धरातल पे तो विफल देखा जा रहा है। रीजन क्या है? क्रिटिकली सेइंग रीजन क्या है? क्योंकि सर पुरुष प्रधान समाज है। तो सपोज यहाँ पे एक गांव के अंदर फीमेल सीट आती है ओबीसी की, तो इस गांव के अंदर जो पहले मेल था ओबीसी का, जो पहले पंच या सरपंच था, वो अपनी वाइफ को खड़ा कर देता है यहां से। साइन, सिग्नेचर, नाम, फोटो, प्रचार वगैरह, इलेक्शन फाइटिंग सब वाइफ के नाम पे हो रहा होता है, पर पीछे नाम किसका है? ये फलाराम की वाइफ है साहब, ये फलाराम की पत्नी है साहब, है, इसको जिताना है साहब, है ना। वो खाली mere rubber stamp, rubber stamp. कहीं मीटिंग होता है, यह सरपंच पति जाता है मीटिंग्स अटेंड करने के लिए। हाँ बोलो, अभी तुमने क्या मूवी देखी आ, कौन सी मूवी देखी, पंचायत मूवी सीरीज देखी होगा, उसके अंदर भी देखो यही चीज होता है। हाँ, वो मुखिया होती है गांव की, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, पर उसका पति है वो सारा कुछ करता धरता है, उसका पति करता धरता है। लास्ट एपिसोड में जाते हुए पता चलता है कि ये एमएलए से भी कुट के आ रहा है, सब जगह से सब कुछ हो रहा है, बट स्टिल हमें क्या पता चलता है वहां पे, हमें ये पता चलता है कि सर जो महिला है वो है मेन इलेक्टेड, बाकी लोग तो क्या है, उसका पति तो क्या है वो, हाँ, he was just a person who was exercising the real power, कहाँ क्या होना है, कैसे करवाना, वो करा रहा। तो यहाँ पे एक तिहाई दे रहे हो तुम, एक तिहाई ऐसा करो लोकसभा में दो, राज्यसभा में दे दो एक तिहाई, एक तिहाई छोड़ो बीस परसेंट दो, चलो दस परसेंट कर दो, दस परसेंट तो मिनिमम सीटें है ही है, उसके बाद में ओपन कंपटीशन रखते हैं। नहीं करेंगे सर, नहीं करेंगे, क्योंकि जनरली भारत अभी भी बेसिकली किस तरीके से देखा जा रहा है, पुरुष प्रधान समाज, पत्र पत्र पेट्रियार्कल सोसाइटी देखा जा रहा है आपके पास में। क्या ये पॉइंट क्लियर हुआ आपको? हाँ, ये पॉइंट्स आपको क्लियर होने बहुत जरूरी है। सो, यहाँ पे गवर्नमेंट ने रिजर्व जरूर की है पंचायत म्युनिसिपैलिटीज में सीटें रिजर्व वन थर्ड, बट अभी भी ये सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि एग्जैक्टली यह अभी भी ट्रांसलेट नहीं हो पा रहा है रियलिटी में। सो, धर्म, संप्रदाय व राजनीति, क्या इनका भी कहीं न कहीं एक कनेक्शन देखने को मिलता है? सर आइडियाज, आइडियल्स और वैल्यू जो ड्रॉन की जा सकती है अलग-अलग रिलीजन से, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है पॉलिटिक्स के अंदर। शादी होनी चाहिए, क्या एज पे होनी चाहिए, कृषि होनी चाहिए, कैसे होनी चाहिए, बेरोजगारी हटानी है, कैसे हटानी है, जनसंख्या कम करनी है, किस तरीके से कम करनी है, ठीक है ना, पाकिस्तान से निपटना है, किस तरीके से निपटना है, है ना, और उग्रवाद से निपटना है, किस तरीके से निपटना है। तो कई हमारे पास में जो है अलग-अलग धर्मों से विचार, आदर्श और मूल्य आते हैं, और उनसे बेस्ड जो राजनीति होती है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है फिर आपके पास। तो people are able to express in the politics their needs, कि सर उनकी आवश्यकताएं क्या है, वो अपने इंटरेस्ट को जता सकते हैं, अपनी डिमांड रख सकते हैं as a member of religious community, right. क्या वो रख सकते हैं? जैसे हिंदू धर्म भी रखता है, मुस्लिम धर्म भी रखता है, इस्लाम धर्म भी रखता है, आपका जैन धर्म भी रखता है, है ना, ईसाई, सब लोग रखते हैं हमारे पास में कि सर हमारी ये आवश्यकता है, और बाकायदा इनको फंडामेंटल राइट्स के अंदर पर प्रोटेक्शन भी दी गई रिलीजियस राइट्स, रिलीजियस फ्रीडम्स के नाम पे। Those who hold the potent political power should sometimes be able to regulate the practice of a religion as well, है ना। अब जैसे कि सर सबरीमाला मंदिर में जाना है या नहीं जाना है, राइट। अब ट्रिपल तलाक लीगल है या इलीगल है, तो यह सारी चीजें क्या है, जो पॉलिटिकल पावर में बैठा हुआ है वो आदमी तो निर्धारित करते हैं ना, क्या कानून बनेगा, क्या रूल बनेगा, क्या रेगुलेशन बनेगा। So those who hold the political power should sometimes be able to regulate the practice of religion to prevent the discrimination in the operation, है ना, ताकि डिस्क्रिमिनेशन ना हो, ऑपरेशन ना हो, भेदभाव उत्पादन को रोकने के लिए सत्ता में बैठे लोग धर्म के अभ्यास को रेगुलेट कर सकते हैं, विनियमित करने में सक्षम होने चाहिए। ये राजनीतिक कृत्य तब तक गलत नहीं है जब तक कि वे हर धर्म के साथ समान व्यवहार करते हैं। ऐसा नहीं खाली मेरे धर्म के साथ ही हस्तक्षेप कर रहे हो, आप सभी धर्मों के साथ में सकारात्मक हस्तक्षेप कीजिए, आप अगर हम पे दो लगाम लगा रहे हैं, इन पे भी दो लगाम लगाइए, इन पे भी लगाइए, इन पे भी लगाइए। आप हमें दो चीजें एक्स्ट्रा दे रहे हैं तो सबको एक्स्ट्रा वो चीज प्रोवाइड कीजिए। अगर स्पेशल ट्रीटमेंट या मिस ट्रीटमेंट एक जने को है तो फिर वो क्या हो जाएगा, हॉस्टाइल हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा आपके पास में, उसको आइडेंटिटी क्राइसिस होने लग जाएगा कि सर मेरा तो बुर्का उठा दिया, मेरा तो ट्रिपल तलाक के ऊपर प्रश्न लगा लिया, यस और नो, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पर्टिकुलर धर्म को, पर्टिकुलर धर्म को, पर्टिकुलर धर्म को फेवर करें और एक धर्म के खिलाफ एक्शन लेते रहे। It should not happen. तो अतएव जाते हुए हमें अपने आंसर्स में यह भी लिखना चाहिए कि ये राजनीतिक कृत्य जो पॉलिटिकल एक्ट्स हम करेंगे रेगुलेट करने का, रिलीजन में प्रैक्टिसेस को रेगुलेट करने का, वह गलत नहीं है जब तक कि मैं हर रिलीजन को समान मान के चलूं। अब जब मेरे रिलीजन को, एक रिलीजन मेरे लिए कोई बड़ा हो गया, एक रिलीजन छोटा हो गया, एक रिलीजन बड़ा हो गया, एक रिलीजन छोटा हो गया, तब वो चीजें गलत है, तब वो चीजें क्या है, गलत है, अदरवाइज नहीं है। अब कम्युनलिज्म क्या है? धर्म तो हमको समझ में आ गया सर कि सर धर्म के आधार पे कुछ चीजें सकारात्मक हैं, उनको आगे चलना देना चाहिए, कुछ चीजें नकारात्मक है, इनको हमें रेगुलेट करना है। क्या करना है दोस्तों? रेगुलेट करना है। चलो सर ये बात समझ में हमको। पर अब कम्युनलिज्म क्या है, सांप्रदायिकता क्या होती है? कहते हैं ना कि आदमी बहुत ही कम्युनल आदमी, ये सांप्रदायिक आदमी है। चलो इसको समझने की कोशिश करते हैं। जब धार्मिक मान्यताओं को अन्य धर्म की मान्यताओं से बेहतर रूप में प्रस्तुत किया जाए, रिलीजन ए कहे कि रिलीजन बी बेकार है, हम ही हम हैं जो हम हैं, है ना, ये बिल्कुल बकवास है। ये अपनी मान्यताओं को इतना महत्व दे दे कि इनके साथ में वो बेसिकली दुर्व्यवहार पे उतरने को आमादा हो जाए। So when belief of one religion are represented as a superior to those of the religion of the other religion, when the demands of one religion group are formed in opposition to the another. हम्म, ये बुर्का पहनेंगे हम, बेसिकली क्या डाल देंगे आपके पास में, आ, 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 वो कौन सा मफलर डाल देंगे, आ, आ, कौन सा सेफ्रॉन कलर का मफलर डाल के बच्चे आएंगे स्कूल के अंदर। हाँ यार, अब ये सांप्रदायिकता हो गई स्कूलों के अंदर। यहाँ तो आप इसको, इसको भी तो अलाउ कर रहे हो ना स्कूल के अंदर, पब्लिक प्लेस के अंदर रिलीजन प्रैक्टिस करने का। मैं भी मेरा रिलीजन प्रैक्टिस करता हूं, मैं भी मेरा मफलर, देखो अभी हुआ है कर्नाटका के अंदर, केरला के अंदर हुआ है कि नहीं हुआ, ये मुद्दा हुआ था, ठीक है ना। So and when the state is power to use to establish the domination of the one religious group over the other. चलो ये धर्म या ये धर्म, ये समूह ये समूह आपस में एक दूसरे से सुपीरियर इंफीरियर दिखाने की कोशिश करे, समझ में आता है सर ये अपनी बात करेगा, ये अपनी बात करेगा। पर जब इसके ऊपर जो गवर्नमेंट बैठी है, अगर वो गवर्नमेंट किसी ग्रुप विशेष का फेवर लेने लग जाए तो अब क्या होगा कि सर अब एक जने की तो सुपीरियरिटी स्टैब्लिश होगी और दूसरा बेचारा थर थर कांपेगा, है कब पता नहीं क्या हो जाए उसके साथ में। तो अब सांप्रदायिकता होती है, अब कम्युनलिज्म फैलता है। तो कम्युनलिज्म क्या है यहाँ पे समझ में आया आपको?
कि जब राज्य शक्ति का उपयोग बाकी पर एक धार्मिक समूह के प्रभुत्व को स्थापित करने के लिए किया जाता है। कैसे राज्य की शक्ति, द गवर्नमेंट का पावर जो है उसको यूज किया जाता है एक रिलीजन को स्थापित करने के लिए, दूसरे रिलीजन को साइडलाइन या इंफीरियर दर्शाने के लिए, राइट। ये कम्युनलिज्म होता है। ये क्या है? कम्युनलिज्म होता है। So communalism is one of the major challenges in the democracy. आज जब हम डेमोक्रेसी, जब हम लोकतंत्र पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, तो हमारे पास में जो है मेजर चैलेंजेस डेमोक्रेसी में क्या है, वह सांप्रदायिकता भी है, है ना। The makers of the constitution were aware of this challenge, है ना, क्योंकि 1947 में देखो हिंदू मुसलमान के दंगे हुए थे, पार्टीशन हुआ था, लाखों लोग मारे गए थे विभाजन के दौरान। तो लोगों को पता था कि सर इसीलिए बेसिकली हमको किसी भी एक धर्म को विशेष को फेवर नहीं करना है, है ना, हमें तो सब धर्मों को साथ में लेकर के चलना है। तो यहाँ पे उन्होंने कहा कि भारत जो बनेगा वो सेक्युलर स्टेट बनेगा, कि भारत कोई धर्म निरपेक्ष राज्य बनेगा और यहाँ पे अलग से इसका कोई क्या नहीं होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए हमारे पास में, we should not have any state religion, there is no official religion for the Indian state. Bharat का कोई आधिकारिक धर्म नहीं है, तो भारतीय राज्य का आधिकारिक धर्म नहीं है। पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन खोलोगे ना तो पहला ही पहला लाइन क्या लिखा हुआ है, the Islamic Republic of Pakistan, है ना। पहला शब्द ही पाकिस्तान से पहले उसने लिख दिया इस्लाम। क्या लिख दिया? पाकिस्तान से पहले इस्लाम, पाकिस्तान और रिपब्लिक से पहले इस्लाम लिखा हुआ है वहां पे। मतलब स्टेट पहला उसका जो प्रिएम्बल या उसका कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते ही अपन को पता चल जाएगा कि हाँ इसके ये फीचर्स हैं, वो उसमें से ये इस्लाम को स्टैब्लिश करेगा, बात खत्म है। जबकि अपने यहाँ पे ऐसा है ही नहीं। हम तो क्या कहते हैं, we the people of India, और उस वी में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, है ना, सब आ गए। समझने की कोशिश करें तो इंडिया क्या है, धर्मनिरपेक्ष है, सेक्युलर है। Our constitution does not give a special status to any religion. किसी भी धर्म विशेष को क्या नहीं देता बेटा, स्पेशल स्टेटस नहीं देता, राइट। प्रिंसिपल डिस्टेंस इसको कहा जाता है इंडियन सेक्युलरिज्म को। क्या कहा जाता है? प्रिंसिपल डिस्टेंस, एक हाथ की दूरी। अब आज मोदी जी घने ही हिंदू हैं, पर हिंदुओं के साथ में बेसिकली जाकर के कोई नारेबाजी नहीं कर सकते, वो मुसलमानों के साथ में जाकर के नारेबाजी नहीं कर सकते, वो ईसाइयों के साथ, सिख के साथ जाके नहीं कर सकते। वह जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पदभार पे है, उनको सेक्युलरिज्म के प्रिंसिपल्स को लेके चलना होगा, उन्हें धर्मनिरपेक्षता, पंथ निरपेक्षता पे चलना होगा, उन्हें एक धर्म को मानते हुए दूसरे धर्मों को भी समान आदर देना होगा। यह धर्मनिरपेक्षता है। क्या है? प्रिंसिपल डिस्टेंस। सरकार कभी भी एक पर्टिकुलर धर्म में हस्तक्षेप नहीं करती। तुम्हें ताजिया निकालना है, तुम्हें ईद मनानी है, मनाओ। हाँ, अब तुम ट्रिपल तलाक जैसी गलत हरकत करोगे तो सुप्रीम कोर्ट हो चाहे भारत सरकार हो, दोनों डंडा मारेगी, और मारा भी है, यस और नो, है ना। तो गलत काम हुआ, कहीं फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है किसी के, तो मैं आऊंगा बीच में, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, है ना। वैसे ही कभी भी गलत होगा तो I will come down, I will come down and I will correct that mistake. तो यहां पे किया भी हमने, ट्रिपल तलाक बहुत लंबे टाइम से डिबेट चल रही थी, मोदी जी ने लाल किले की प्राचीर से ये चीज कहा था, और लास्ट में आते हुए क्या हुआ आपके पास में?
कानून बना, हाँ कानून बना कि नहीं बना आपके पास में? चलो ये चीज समझ में आ रही है आपको। So constitution provides all the individual communities freedom to profess, practice, propagate the religion. ये फंडामेंटल राइट में हम पढ़ चुके हैं, राइट। कहीं भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए धर्म के आधार पे, ये भी पढ़ चुके हैं। This allow the state to intervene the matter of the religion, ensure the equality. तो स्टेट तभी इंटरवीन करेगा, भारत सरकार संविधान के अनुसार तभी बेसिकली, आ, आ, जो है यहाँ पे <clears throat> हस्तक्षेप कर सकती है जब उसे समानता को सुनिश्चित करना हो। It has to ensure the equality, otherwise कहीं भी भारत सरकार बीच में नहीं कूदेगी, कहीं सेना, कहीं कोर्ट, कहीं भी सरकार बीच में नहीं कूदेगी। सो कास्ट और पॉलिटिक्स का भी लेना देना है, जैसे रिलीजन का और पॉलिटिक्स का लेना था, क्या कास्ट और पॉलिटिक्स का भी एक बड़ा लेना देना है? आज की तारीख में कास्ट और पॉलिटिक्स एक हैंड इन हैंड चलता है, सारी पॉलिटिकल इक्वेशन जाति के आधार पर है। So casteism is the root of the belief that caste is sole basis of the sole social community. हम कहते हैं समाज, है ना, सोसाइटी, समाज, है ना। अब सोसाइटी है, समाज जो है हमारे पास में, सामाजिक समुदाय जो है, जातिवाद ये कहता है कि जाति ही साम-, अ, सामाजिक समुदाय का आधार है, इट इज ए यूनिट। आपकी क्या जाति है सर? आप कहते हैं मैं ब्राह्मण हूं, तो क्या ब्राह्मण समाज? आपकी क्या जाति है सर? मैं जैन हूं, तो जैन समाज। आप सर मैं सिख हूं, तो सिख समाज। आप सर मैं विश्वकर्मा हूं, मैं तिवारी हूं, मैं मिश्रा हूं, मैं फला हूं, मैं फला हूं, तो वो समाज। तो ये क्या है, जातिगत आधार पे हमने हमारे समाज को बांट रखा है। यस और नो? यस और नो? और यह बेसिकली आज की तारीख में बेसिकली माना जाता है कि ये हमारे समुदाय का आधार, this is the basis of our social communities, ठीक है ना। कास्ट में पॉलिटिक्स जो होती है वह बेसिकली क्या है, जाति की इक्वेशंस को साथ में लेकर के तीनों की पावर्स को एंजॉय किया जाता है इस आदमी के द्वारा। है, आप सोचते हो कि इनके दादाजी की डेथ हो गई, इनके बेटी की शादी थी, है ना, और इनके स-, अ, ऑफिस का उद्घाटन था, एमपी साहब आए थे, हैं, हाँ, हाँ, ये तीनों को खुश रखना है। जब ये तीनों कम्युनिटी से वोट पड़ेंगे तो पांच हजार, पांच हजार, पांच हजार, पंद्रह हजार वोट पड़ेंगे, है ना। तो नेताजी चल पड़ेंगे फिर कैरेट लेकर के, हैं, सब लोग भाग रहे हैं इस कैरेट को खाने के लिए, और भागते भागते इनका तो खटोला पहुंच गया ना संसद तक, हाँ मजा आएगा। तो जातिगत राजनीति भी कुछ ऐसी होती है, जब पार्टी चूज करती है कैंडिडेट को इलेक्शन के अंदर, वो उसकी जाति का कंपोजिशन जरूर देखती है कि सर सपोज मेरे को जयपुर की इक्वेशंस को समझना है, तो जयपुर में मैं वेस्ट की बात कर रहा हूं या ईस्ट में बात कर रहा हूं, यहाँ पे सपोज मेरे पास में पांच लाख लोग रहते हैं, कितनी कितनी जातियां हैं, सपोज सर यहाँ पे मेरे पास में बीस जातियां रहती हैं, तो बीस जातियों में हर जाति में से कितने लोग हैं, उसमें से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लोग कौन हैं, उनमें जातियों में समाज कौन है, अध्यक्ष कौन है, कार्यकारिणी में कौन है, उनकी मीटिंग्स लो, उनके परिवारों से मिलो वगैरह वगैरह, राइट। सो किसको यहाँ पे वोट दिया जाना है, किसको यहाँ पे खड़ा किया जाना है, ये सारी चीजें जाति पे, कंपोजिशन पे, इलेक्टोरेट पे, नॉमिनेशन वगैरह सारा उसी के अनुसार होता है, from different caste to ensure कि नेसेसरी सपोर्ट मिले इलेक्शन के अंदर। यार देख यार हम तो भाई भाई हैं। अब सोचो तुम ट्रेन में चल रहे हो इंडिया में, तुम ऐसे किसी से बात नहीं करोगे, पर तुम्हारी ही जाति का एक तो तुम्हारे धर्म का कोई मिल जाए पहली बात तो, तो भी खुश हो जाते लोग, हम्म, तुम्हारी जाति का मिल गया।
और तुम्हारे एरिया का ही मिल गया, तुम्हारे गांव का मिल गया, तो, तो एक यूनिटी फील होती है कि नहीं होती तुमको? हाँ यार ये कहीं ना कहीं घर से बाहर भी घर वाली फीलिंग दे रहा है। तो सेम वे पॉलिटिक्स के अंदर भी है कि आप एक ऐसे आदमी को खड़ा करते हो जिसको कई लोग जानते हैं और कई लोग उसके साथ में खड़े होने के लिए तैयार है, रेडी है, वोट कर देंगे उसके लिए। So political parties and candidates in election makes the appeals to caste sentiments. Caste के सेंटिमेंट्स को देखा जाता है, आपके खिलाफ गलत हो रहा है, अभी तक आपको एस सी एस टी का दर्जा नहीं दिया, आपको ओबीसी का दर्जा नहीं दिया, आपके समाज का भवन नहीं, आपका हॉस्टल नहीं, आपकी शिक्षा नहीं, आपको रोजगार नहीं, ये नहीं वो नहीं, पिछलों ने क्या क्या हम करेंगे, ये है वो है। तो जाति का ज्यादा उपयोग लिया जाता है, उनके संवेदनशीलताओं का, ताकि बोले हाँ यार वास्तव में यार ये तो हम लोगों के लिए मसीहा आदमी है, समझ रहे हो, दे दो वोट। और एक बार हवा उसके फेवर में चलने लगी है ना, तो फिर ये खटोला यहां जाके रुकता है सीधा, उससे पहले रुकेगा नहीं। और फिर यहां एक बार नेताजी पहुंच गए तो इस खटोले को वापस पूछेंगे, वहां तो एम्बेसडर वेट कर रही है लाल बत्ती के साथ, बोलेंगे तुम जाओ, अब पांच साल बाद वापस आएंगे तुम्हारा उत्थान करने के लिए। <laughs> चलो, सो यहाँ पे यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज की बात की जाती है आपके पास में कि वयस्क मताधिकार कहा जाता है कि अठारह वर्ष से ऊपर के आयु के हर एक भारतीय नागरिक को मतदान देने का अधिकार है आपके पास में। सो एक व्यक्ति एक वोट का सिद्धांत है, हर आदमी का वोट बराबर होगा आपके पास में। Political leaders are to gear up to task the mobilising securing the political support. मतलब कॉलेज में पढ़ाने वाला एक प्रोफेसर और नरेगा के अंदर काम करने वाला, मिट्टी पेड़ पौधे इधर उधर करने वाला मजदूर भी एक वोट रखता है। अब सोचो उस एमपी को जिताने के लिए एक प्रोफेसर के सामने आकर के वो बात करेगा कि मैं ये कर दूंगा, प्रोफेसर वैसे ही उसको नंगा कर देगा बातों में, तर्क में, है तूने किया क्या है तेरे ऊपर, पहले तो इतना इधर आता तेरा वो <laughs> क्या है, कितने केस चल रहे तेरे पे, मर्डर के हैं, चोरी के, कितने केस चल रहे तेरे पर, इधर आते इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट खोल देते, क्या बोलता है इलेक्शन कमीशन तेरे बारे में, है वो नहीं चाहिए तुम्हारा वोट है। वो बाहर सड़क पे जाएगा, चार लोगों के साथ सेल्फी खरीदेगा है और उनको बुलाएगा कि आ जाना कल, है ना, एक मिक्सर, दो बोतल सब मिलेगा उधर, पांच सौ रुपए, दो हजार रुपए, कितना चाहिए तेरे को, साइकिल और दे देंगे, और हम आगे तो लैपटॉप और है तेरे बच्चों को, है सोच हम ही हम तो हाँ बस सब मिलके राज करेंगे, भारत को लूट बेच बेचेंगे। अब प्रोफेसर कहेगा मेरी दो लाख तनख्वाह है, तू क्या ही करेगा, <laughs> तू मेरे को देसी दारू देगा दो सौ रुपए में, वो पी के कोई मर जाएगा, मैं पीता भी नहीं हूं, है? मिक्सर मेरे घर में पड़ा हुआ है मर्फी रिचर्ड्स का है चौदह हजार का, मैं तेरे से लेके क्या करूं? <laughs> और इधर आ, तू क्या कह रहा था मेरे को? <laughs> वो बोले मैं तो आई नहीं, मैं नहीं खेल रहा तेरे साथ। वो उस वोट को तो नहीं लेना चाहेगा। पर बुद्धिजीवी लोग कितने समाज में, बुद्धिजीवी लोग कितने समाज में, तर्कशील लोग कितने समाज में, बहुत ही कम है। अच्छा फिर चले जाओ मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास के अंदर, है ना, और लोअर क्लास के अंदर जहां पे ज्यादा लोग शिक्षित नहीं है, साक्षर नहीं है, आ, आ, उनको कहीं ना कहीं एक जागरूकता नहीं है, तो उनको तो कोई क्रिमिनल भी हो ना, तो भी वो उससे क्या हो जाते हैं, देवा की अदालत, है ना, उसको हीरो समझते हैं कि इस एरिया में इसका सिक्का चलता है। क्या चलता है? सिक्का चलता है इस एरिया में। अरे भाई साहब अभी पुलिस से बच के भाग रहे हैं ये, एक बार लपेटे में आए तो अभी तो बैलगाड़ी पे बेल लेके बाहर चल रहे हैं कोर्ट से, एक बार अंदर गया तो ये दस पंद्रह साल दिखेगा नहीं। पर लोगों को बेसिकली उसका क्या होता है कि नहीं नहीं उनका इतना बड़ा फोटो लगा हुआ है वहां पे चौराहे पे, तो वो आदमी बड़ा हो गया। अरे वो पोस्टर दो हजार रुपए का है <laughs> उसने उसके पीछे कई करोड़ों के घपले किए। सो ये चीज समझने की कोशिश करो, what's happening in the society is कि आप कास्ट बेस्ड सेंटिमेंट्स को इन्वोक करते हो ताकि नंबर्स आपसे जुड़े। ऐसा क्यों करते हैं नेता लोग? क्योंकि हमारा संविधान में क्या है, वयस्क मताधिकार। अठारह साल का कोई भी आदमी, अब वो समझदार है या बेवकूफ, वोट दे सकता है। अब वो प्रोफेसर है या नहीं है, आम आदमी है, मजदूर है, वोट दे सकता है। अब एक मजदूर बोले कितना कमाता है दिन में, तीन सौ रुपए, इधर आ पांच सौ पकड़, और सुन और कितने तेरे पास में, बोले दस लोग लेकर आएगा तो कल तेरे को हजार रुपए दूंगा। बोला, हाँ ठीक, वो दस क्या पंद्रह को पकड़ के लेके आता है, बोले लाओ। सब, और ये होता है, that's what the reality is. Vote बेचे जाते हैं यहाँ पे, that's what the reality is all about. So you always be sure. ये यहाँ पे बात सही की गई, पहले सिर्फ बोला जाता था जो एजुकेटेड है, जिनकी जमीनें हैं, जो पुरुष हैं, जो डिसीजन मेकर्स हैं, वही वोट देते। तो ब्रिटिशर्स एक तरीके से पूरे तो गलत थे नहीं भी आपड़े <laughs> कुछ तो वो सही थे बेचारे, वो भी है। पर अभी बेसिकली भारत बोले यार ब्रिटिशर्स वाले काम हमको करने नहीं। पर अब हमने किया क्या पता है, हमने आ, आ, एक तरीके से कहूं लंगूर के हाथ में अंगूर दे दिया है। अब मैं बताता हूं तुम्हें, वोट देते जाते वक्त तुमको बेसिकली तर्क ही नहीं पता होता है कि वोटिंग देनी किस आधार पे, पता होता है? यह हाल है दुनिया का। इस क्लास में जितने भी बच्चे मेरे को सुन रहे हैं वो चीज सोचना इस पे। आप अपने पेरेंट्स को पूछना कि पापा आपने लास्ट बार एमपी एमएलए के वोट में किसको वोट दिया था, पंचायत और अर्बन लोकल बॉडी में किसको वोट दिया था। अच्छा वो बताएंगे फिर फला फला को वोट दिया था, इस पार्टी से बिलोंग करते हैं। अच्छा पापा क्यों दिया था? आज जाके उनसे ये पूछना सवाल अपने बड़ों से, चाचा दादा मम्मी, स्पेसिफिकली फीमेल से पूछना, वो तेरे पापा ने कहा था <laughs> हाँ वो हाथ पे, वो कमल पे, वो तो मैंने तो फिर घर वाली झाड़ू याद है, झाड़ू पे दबा दिया। <laughs> हाँ तो कुछ भी हो सकता है आपके पास में, एनीथिंग इज पॉसिबल। सो मम्मा लोग can do anything. You ask पापा लोग, है ना, पापा लोग को पूछो कि what is happening, why did you vote for him, उसको ही क्यों दिया, आपको क्या तर्क लगा। तो ऐसे ऐसे आपको बेतुके तर्क, ये ना तेरे दादाजी की डेथ हो गई थी, बारहवें पे आए थे बैठने के लिए हमारे घर में, ये देख फोटो है, तो पापा वो हमारे यहाँ आए, आपने उनको विधानसभा भेज दिया, लोकसभा भेज दिया, मतलब ये क्या तर्क हुआ? आपको लगता है ये आपसे बात नहीं, बात बात तो मैंने पापा कोई फोन है, पापा हमारे घर पे मैं पढ़ाई करता हूँ, लाइट चली जाती है, थोड़ा बात करो ना, पावर कट कम हो। वो तो नंबर ही नहीं है, वो तो वहीं जाना पड़ेगा बात करने के लिए, बिजली बोर्ड जाना पड़ेगा। पापा ये कोई काम करा सकता है हमारा कि कोई पहचान ही नहीं है, क्या कोई फोन उठाएंगे? उठाते ही नहीं है।
इलेक्शन के टाइम फोन उठाते क्या हम सामने से करते हैं, और भाई साहब खाना हो गया है, हैं? आज मीटिंग है, शाम को आना है, गार्डन में रखी हुई है, और हाँ अड़ोसी पड़ोसी को भी लेके आना। होता है कि नहीं होता है? सबको लेके आते हैं, क्योंकि आप इन्फ्लुएंस में हो उस वक्त। और जैसे ही एक बार वोटिंग आ गई, मालाएं पहन ली उन्होंने, हाथ खत्म, everything is over. So each caste group try to become the bigger by incorporating within the neighboring caste, sub caste, है ना। फिर उस वक्त बेसिकली सब एक होते हैं, चोर चोर भाई भाई हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं? अरे तेरी क्या कास्ट है? मैं जांगिड़ हूं। तेरी क्या कास्ट है? मैं सुनार हूं। तो हम दोनों हाथ से काम करते हैं। तेरी, मैं लोहार हूं, हम भी तो हाथ से काम करते हैं। अच्छा तेरी क्या कास्ट है? कि मैं फला एक्स वाई जेड कास्ट हूं। देख हम सब हाथ से काम करने वाले क्राफ्ट्समैन हैं, हम लोग सब क्या है, विश्वकर्मा के वंशज है। आओ हम सब लोग साथ हो जाते हैं और हम फला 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 को जिताते हैं, है ना। अब वो बेचारे कहते हैं ये सोनी जी, ये, ये जो करोड़पति आदमी है, है? ये लोहार भाई जिसके, जिसे मैं कभी बात ही नहीं कर रहा था शायद आज से पहले, हम सब भाई भाई है। और वो चंद हफ्तों का वो भाईचारा जो सोशल मीडिया के ऊपर चल रहा होता है, जो समाजों में उस वक्त धरातल पे चल रहा होता है, एक आदमी को जीता जाता है <laughs> और तुम्हें उससे क्या मिला? जो, जिनको जो फायदा लेना होता है वो लेके चले भी जाते हैं। You are just a puppet to that. That's why awareness is very important. लंगूर के हाथ में अंगूर है, ये यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, वयस्क मताधिकार, बहुत ही बढ़िया भारत के संविधान का फीचर्स। पर दुख की बात है कि आज भारत के अंदर अधिकांश लोगों को वोट क्या क्यों देना है, किसे देना है, किस तर्क पे देना है, इसका बिल्कुल भी आभास नहीं है। जो तर्क उनके द्वारा दिए जा रहे हैं वो मनगढ़ंत होते हैं, सुने सुनाए होते हैं और भविष्य की आशाओं पे आधारित होते हैं, ना कि रियल ग्राउंड फैक्ट सिचुएशन के ऊपर। ठीक है, तो ये सारी चीजें समझ में आई अभी आपको? हाँ, वन पर्सन वन वोट। <laughs> चल, so various caste groups are required to enter into the coalition with each caste and communities and thus enter into the dialogue and the negotiation, है ना। तो फिर कास्ट ए, है ना, अपने साथ में कास्ट बी को, कास्ट सी को, कास्ट डी को जोड़ती है। ऐसे ही फिर कास्ट जो होती है वन, वो अपने साथ में कास्ट टू और कास्ट फोर को जोड़ती है। फिर ये दोनों निगोशिएट करते हैं, हम दोनों साथ में आ जाते हैं कि तुम अपना कैंडिडेट मत करो, हम सब इकट्ठे होकर के हमारा एक ही कैंडिडेट नंबर वन कैंडिडेट को खड़ा कर देते हैं। तो अब हम आठ कास्ट इकट्ठी होकर के हमारा एक, एक आदमी खड़ा हो रहा है, तो अब हम सब में अंडरस्टैंडिंग है कि इसको जिताना है, और ये आदमी फिर हमारी इन सभी कास्ट की नीड को, नेसेसिटीज को ध्यान में रखेगा। This kind of caste groups have come up in the political arena like backward and the forward caste group, है ना। जो जितना कास्ट ग्रुप बड़ा बना वो फॉरवर्ड बन गया, जो नहीं बना पाए बेचारे वो बैकवर्ड बन गए। ठीक है, चैप्टर नंबर पांच है popular struggles and the movements, right. यहाँ पे दसवीं की एनसीईआरटी का बहुत ही महत्वपूर्ण भाग यूनिट थ्री हम यहाँ से शुरू कर चुके हैं, जहां पे हम पॉपुलर स्ट्रगल और मूवमेंट्स की दोस्तों बात कर रहे हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हम आज आपसे साझा करने की कोशिश करेंगे और यह जानकारी जो है आपको आगामी एग्जामिनेशंस के लिए एक पृष्ठभूमि बना देगी प्री और मेंस के अंदर। चलिए, पढ़ते हैं इसको। यहाँ पे कुछ प्रेशर ग्रुप्स की बात की, प्रेशर ग्रुप्स और कुछ मूवमेंट्स, आंदोलनों की बात की। हमने याद करो यहाँ पे पावर शेयरिंग वाला मुद्दा पढ़ा था, है ना, पावर शेयरिंग वाला मुद्दा पढ़ा। पावर शेयरिंग के टॉपिक में हमने एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी पढ़ी थी प्रेशर ग्रुप्स के बारे में। क्या है प्रेशर ग्रुप? क्या आपकी यूपीएससी के syllabus में भी है प्रेशर ग्रुप? क्या आपके स्टेट पीसीएस के syllabus में है प्रेशर ग्रुप? यस सर, दबाव समूह आपके syllabus का ही एक अभिन्न हिस्सा है। सो, ये ऐसे संस्थान, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है जो इन्फ्लुएंस करते हैं सरकार की नीतियों को, सरकार के डिसीजंस को। सो, दबाव समूह ऐसे संगठन जो सरकारी नीतियों को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं, लेकिन राजनीतिक दलों के विपरीत दबाव समूह का लक्ष्य सीधे राजनीतिक शक्ति को नियंत्रित या साझा करना नहीं है, है ना। अगर सोचो मैं लोकसभा के अंदर बेसिकली पक्ष और विपक्ष की बात करूं, है ना, एक आदमी पक्ष में है, एक आदमी विपक्ष के अंदर बात करता है, तो यहां पे तो मैं बेसिकली क्या है, सरकार में आकर के, पक्ष में आकर के, सत्ता में आकर सरकार चलाने की कोशिश कर रहा हूं। जब तक विपक्ष में हूं विरोध करने की, रेजिस्टेंस करने की कोशिश कर रहा हूं कि मैं पक-, मैं सत्ता में आ जाऊं कहीं, कोशिश यही रहती है कि नहीं रहती है आपके पास में, राइट, कि यह इसको विस्थापित करे। तो यहां पे तो आप सीधा बेसिकली क्या है, राजनीतिक शक्ति साझा करने की कोशिश कर रहे होते हैं, पॉलिटिकल पार्टी है तो। पर यहां आप राजनीतिक शक्ति नहीं ले रहे, भाई फार्म भी लौटा दो, भाई हमें स्टूडेंट्स के लिए नौकरियां ला दो, भाई बुजुर्गों के लिए कुछ कर दो, भाई कृषकों के लिए कुछ कर दो, दैट्स इट। मैं आपकी नीति नियमन को कहीं ना कहीं बेसिकली इन्फ्लुएंस कर रहा हूं। ये होते हैं प्रेशर ग्रुप, प्रेशर एग्जर्ट किया जा रहा है, अपनी डिमांड मनवाई जा रही है आपसे, ठीक है ना। विद्यार्थीगण आ सकते हैं आपके पास में, स्पेसिफिकली कोई अपनी डिमांड लेके आ सकते हैं। यहाँ पे रोजगार एक मुद्दा हो सकता है, कृषि एक मुद्दा हो सकता है, राइट, एनवायरनमेंट एक मुद्दा हो सकता है, काफी और नेशनल मुद्दे हो सकते हैं जिनसे रिलेटेड जो है प्रेशर ग्रुप सरकार की नीतियों के लिए यहाँ पे सरकार के समक्ष धरना प्रदर्शन कर सकते हैं। This organisation are form when people with the common occupation, interest, aspiration, opinions come together to achieve the common goals, है ना। अब पूरे पंजाब और हरियाणा के अंदर काफी लोग हैं अलग-अलग मानसिकताओं वाले, अलग-अलग जातियों वाले, अलग-अलग धर्म वाले, पर सभी लोग किसान, सभी लोग किसान। तो अभी वो सबका बेसिकली लक्ष्य तो एक ही कि सर कृषि हम जैसे कर रहे हैं वैसा होना चाहिए, सरकार जो कृषि कानून ला रही है वैसा हमको काम नहीं करना है। तो तभी समान व्यवसाय के लोग, समान हित, उनका हित, सबका इंटरेस्ट एक है, एस्पिरेशन उनकी आकांक्षा एक है, उनके विचार, उनके आइडियोलॉजी एक है, वह लोग सामान्य उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए एक साथ आ जाते हैं। उद्देश्य क्या था इस बार? फार्म लॉस को हटाना है। तो ये प्रेशर ग्रुप ही तो था एक बार कि सभी किसान मोर्चा साथ में आते हैं, हरियाणा के, पंजाब के, अलग-अलग जिलों के सभी लोग साथ में आते हैं और दिल्ली को धरना प्रदर्शन कर देते हैं वहां पे। और movement like an interest group. अच्छा, एक और शब्द आता है आपके पास में, इंटरेस्ट ग्रुप। पहला शब्द क्या है? प्रेशर ग्रुप। दूसरा शब्द क्या है? इंटरेस्ट ग्रुप। अब यहां पे हित समूह क्या होता है कि इसकी तरह आंदोलन भी चुनावी प्रतियोगिताओं में सीधे भाग लेने की बजाय राजनीति को प्रभावित करने का प्रयास करता है, लेकिन हित समूह के विपरीत आंदोलनों का एक ढीला संगठन है। So a movement like an interest group also attempt to influence the politics rather than directly taking part in the electoral competition. But unlike the interest groups, movements have a loose organizations. ठीक है ना। इंटरेस्ट ग्रुप में तो बेसिकली क्या होगा आपके पास में कि सर हम छात्रों का हित किसमें, जैसे इंटरेस्ट ग्रुप बताओ छात्र हित के लिए, छात्र हित सर्वोपरि कौन लिखवाता है ये? हैं आपके कॉलेजेस के अंदर इलेक्शन होते हैं, छात्र संघ नेता आते हैं, हैं वो सामने आते हैं, वो सब एक ग्रुप बनाते हैं, यूनियन बनाते हैं। कारण क्या है उसके पीछे? है छात्रों के साथ गलत ना हो, उनकी शिक्षा अच्छी हो, उनका रोजगार मिले, उनको अच्छी अवसर मिले जीवन के अंदर। तो यहाँ पे वो पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करते हैं। याद करो वो सीएम को, पीएम को, कलेक्टर को, एसपी को, रोज इसी को गालियाँ देते फिरते हैं। कारण क्या है? कारण क्या है भैया? इन्फ्लुएंस करना, दबाव बनाना उनके ऊपर, करो हम छात्रों के ऊपर। और याद करो आज जो हमारे सीएम है ना, बड़े बड़े जितने भी, आज जो बड़े बड़े पीएम है ना, ये सब एक वक्त क्या हुआ करते थे, ये इसी इंटरेस्ट ग्रुप से उठ के आए, सब राज्य की इसी छात्र राजनीति से उठ के हुआ है, स्टूडेंट पॉलिटिक्स से उठ के हुए आए आपके पास में, राइट। इनका ऑर्गेनाइजेशन लूज हो सकता है, इनका संस्थागत जो आपके पास में संगठन ढीला हो सकता है, इतना मतलब प्रभावी नहीं होगा जितना एक राजनीतिक दल का होता है। जैसे बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, इनका संगठन बहुत बड़े लेवल पे है, पर यहाँ पे इसका नहीं है। So the decision making is more informal and flexible, ठीक है ना। They rely much more on the spontaneous mass participation than the interest than a interest group. तो यहाँ पे आपके पास में प्रेशर ग्रुप में क्या है, प्रेशर ग्रुप में क्या है, ज्यादा से ज्यादा मात्रा में संख्या में लोग चाहिए होते हैं, जबकि इंटरेस्ट ग्रुप में क्या है, छात्र नेता और पीछे दस लड़के इधर, दस लड़के इधर, हैं हमारा नेता कैसा हो, हैं समझ लो हमारे जो भी अध्यक्ष साहब है उनके जैसा हो <laughs> समझ रहे हो। तो इंटरेस्ट ग्रुप थोड़ा सा लूज हो सकता है, फोकस हो सकता है एक विषय के ऊपर, है ना, जबकि प्रेशर ग्रुप जो है इसमें ज्यादा लोग पार्टिसिपेशन करते हैं। So the most of the movements are issue specific, जैसे कृषि के ऊपर, विद्यार्थियों के ऊपर। They seek to achieve the single objective within the limited time frame. क्या sir Assam student union federation याद है, आसू जिसको कहा था, असम स्टूडेंट यूनियन, है ना, जिन्होंने याद करो असम के अंदर बेसिकली एनआरसी वगैरह लागू कराने की बात की थी उन्नीस सौ अस्सी के अंदर। बांग्लादेशी बहुत आ गए सर, बांग्लादेशी बहुत आ गए थे, बोले ये लोग हमारा आर्थिक और भौगोलिक दोनों ही चीजों के ऊपर अधिकार जमा रहे हैं, तो बेसिकली इनको अलग ही कैलकुलेट करके रखो। बोले ठीक है, हम इनको अलग करेंगे, हम इनको अलग तरीके से ट्रीट करेंगे। सरकार ने फिर एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड में असम स्टूडेंट यूनियन के साथ में क्या किया था, एक एग्रीमेंट साइन किया था। Others are more general and generic movement, they seek to achieve the broad goal in the very long term. तो अलग-अलग लक्ष्य हो सकते हैं। अब एक सेक्शनल इंटरेस्ट ग्रुप भी हो सकता है जिसको पब्लिक इंटरेस्ट भी कहा जाता है, है ना, जिसको सार्वजनिक या जनहित समूह भी कहा जाता है, या एक सेक्शनल मतलब एक अनुभागीय हित समूह भी कहा जा सकता है। ये क्या होता है, यह बेसिकली प्रमोट करते हैं एक पर्टिकुलर सेक्शन और ग्रुप को सोसाइटी में, जैसे ट्रेड यूनियन हो गया, बिजनेस एसोसिएशन हो गया, है ना, सॉफ्टवेयर कंपनियाँ हैं, इन सबने मिलकर के कंपनी एक बना दिया एसोकैम। तो ये बेसिकली क्या है, एक तरह का सेक्शनल इंटरेस्ट ग्रुप है। अब ये सारी सॉफ्टवेयर कंपनियों का हित बेसिकली इनका स्पोक्स पर्सन आता है टाई के साथ में पोडियम पे।
ये जीएसटी लगा लिया, ये गलत कर लिया, हमको एक्सपोर्ट में इंपोर्ट में ये रियायत चाहिए, हमको एफडीआई में ये रियायत चाहिए, सरकार ये अच्छा कर रही है, ये बुरा कर रही है। तो वो भी तो यहाँ पे स्टेटमेंट देकर के 50 कंपनियों का आदमी, एक ऑर्गेनाइजेशन, एक एसोसिएशन, एक यूनियन जब स्टेटमेंट दे रही है, सरकार भी तो बेसिकली हिलती है ना। भाई ये सब विपक्ष में हो गए तो पैसा कहाँ से आएगा, इन्हीं से तो आएगा, ये सब है धनाढ्य सेठ लोग। यस और नो? ये भी सेक्शनल इंटरेस्ट ग्रुप्स भी बना सकते हैं। तो देखो अभी तक बेसिकली हमने क्या पढ़ा आपका, प्रेशर ग्रुप, दबाव समूह क्या हो सकता है, इंटरेस्ट ग्रुप क्या हो सकता है आपके पास में, फिर सेक्शनल इंटरेस्ट ग्रुप्स भी कुछ नाम की चीज हो सकती है आपके पास में, ठीक है। सो दैट सेक्शनल बिकॉज वो सिर्फ एक सेक्शन ऑफ द सोसाइटी को रिप्रेजेंट करते हैं, या तो वो श्रमिक, कर्मचारी या उनके प्रिंसिपल्स को बताते हैं। तो the principal concern is betterment and the wellbeing of the members, है ना, नॉट द सोसाइटी। कि सर हम जो श्रमिक है हम खुश रहे, समाज में चाहे कुछ भी हो, हम बिजनेसमैन खुश रहे, समाज में चाहे कुछ भी हो, हम ट्रेड यूनियन वाले लोग, हमारे जो मेंबर्स है वो खुश रहे, भले समाज में कुछ भी, मतलब वो सामाजिक सोसाइटी से उनका कोई लेना देना नहीं है, वो बस अपने हित की बात करते हैं, करते हैं कि नहीं करते। डॉक्टर्स की यूनियन, अब बेचारे लोग मर रहे हैं, फर्क नहीं पड़ रहा, पर हमने कह दिया हम प्रोटेस्ट करेंगे, हमारी ये मांग पूरी करो पहले, तब तक किसी का इलाज नहीं होगा। अभी हुआ था राजस्थान में कुछ दिनों पहले, यस। सो ये कैसे, ये क्या है फिर आपके, ये एक पर्टिकुलर सेक्शन को, समाज के एक पर्टिकुलर अनुभाग का हित सोचते हैं, उनका हित समूह है ये। समझ में आई बात आपको, है खोपड़ी में घुस रही है, पल्ले में पड़ रही है आपको ये सारी चीजें। चलो भैया, so the second type of group is called the promotional group और द पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप। अच्छा, प्रमोशनल है, पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप क्या होते हैं? Collective rather than the selective goods, है ना। वह ऐसी चीजों को जो आपके पास में आप, आ, आ, यह समूह वे चयनात्मक भलाई के बजाय सामूहिकता को, मतलब एक आदमी का नहीं, एक समूह का नहीं, वो सबका भला करने की कोशिश करते हैं। हम्म? साफ हवा मिले, सबको शिक्षा मिले, कन्या भ्रूण हत्या नहीं होनी चाहिए, धूम्रपान रोकना चाहिए, शराब की दुकानें स्कूलों के पास नहीं होनी चाहिए, ट्रिपल तलाक रुकना चाहिए, है ना, केरला स्टोरी फ्री में दिखानी चाहिए। तो ये सारी क्या है, आप कलेक्टिव गुड की बात करो, आप खाली एक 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 आदमी की बात नहीं कर रहे हो, आप सबकी बात कर रहे हो। तो अब एक क्या कुछ नया आया है मार्केट में, है? पहले था प्रेशर ग्रुप, फिर क्या आया है इंटरेस्ट ग्रुप, फिर क्या आया आपके पास में सेक्शनल इंटरेस्ट ग्रुप, फिर क्या आया आपके पास में, इस बार क्या आया है ये, हा? <coughs> कुछ नया आया मार्केट में, क्या है बताओ? हाँ, पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप क्या है आपके पास में, it is public interest group. क्या ये चार नई चीजें सीखी तुमने आज, हैं? क्या तुमको इस प्रीलिम्स में आ जाए तो तुम लिख पाओगे? क्या तुम इस मेंस में आ जाएगा तो लिख पाओगे एग्जाम्पल के साथ में अच्छे से सब्सटैंशिएट करके? हाँ sir. They aim to promote and help the groups other than their own members, for example fighting against the bondage labour, बंधुआ मजदूरों के खिलाफ अगर कोई काम करना है, वो खुद के लिए काम नहीं कर रहे हैं, वो जनता के लिए काम कर रहे हैं, बंधुआ मजदूरों बॉन्डेज लेबर के लिए काम कर रहे हैं, जो ऐसे बॉन्डेजेस के अंदर काम कर रहे हैं। इन्फ्लुएंस ऑन द पॉलिटिक्स, अब ऐसे मूवमेंट्स का, ऐसे प्रेशर ग्रुप्स का सरकार का राजनीति के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है? जो ये दबाव समूह आंदोलन विभिन्न तरीके से राजनीति को प्रभावित करते हैं, कैसे करते हैं? एक तो वो जनता का सपोर्ट सबसे पहले ले लेते हैं। अरे मोदी जी के खिलाफ क्या बात की 20 लाख किसान खड़े हैं, हाँ कितने टाइम से? दो साल से खड़े हो क्या? हाँ। ओ, तो जनता भी इन्फ्लुएंस होने लगती है कि यार कुछ तो गलत है, कुछ तो गलत है वहां पे, ठीक है ना। To gain the public support and sympathy their goal and their activities carrying out information campaign, है ना। वो पर्चे पे लिख के देते, देखो हम क्या कर रहे हैं, हम क्यों कर रहे हैं, हम बेसिकली बेईमानी का काम नहीं कर रहे हैं, हम तो किसान हैं, हम मजदूर हैं, हम सबको छोड़ के यहाँ खड़े हैं, क्या करेंगे। So organising the meeting, filing the petition, सरकार के पास जाते हैं, कोर्ट के पास जाते हैं, हर एक के सामने जाकर के अपनी गुहार भी लगाते हैं, सारा काम करते हैं। दे ऑफन ऑर्गेनाइज प्रोटेस्ट, अगर कुछ नहीं करोगे तो हम विरोध करेंगे, विरोध के रूप में क्या करेंगे, आपके पास में हड़ताल करवा देंगे। आपके यहाँ पे हमने हड़ताल करवा दी, अब करवा लो काम हमसे, कैसे करवाओगे काम। So some person from the pressure groups or the movement group may participate in the official bodies and the committees that have that offer advice to the government. तो कुछ व्यक्ति आधिकारिक निकाय और समितियों में भाग ले सकते हैं। अब 20 लाख लोग तो वहां पे बेसिकली नहीं जा सकते ना, 2 लाख लोग जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो नहीं जा सकते, तो उन दो में से 2 लाख में से बेसिकली क्या मोदी जी बुलाते हैं, आओ तो 10 जन आओ, तुम्हारे कौन कौन लीडर आ जाओ, बैठ के बात करते हैं, एक बार आओ पीएमओ में आओ, सीएमओ में आओ, बुलाया जाता है फिर इन लोग को। तो ये बेसिकली उनके सामने सोचो, पीएम के सामने बैठ के बात करेगा, एग्रीकल्चर मिनिस्टर के सामने बैठ करके वो लोग बात करेंगे, सोचा भी ना था कभी, है। चलो, तो ये इन्फ्लुएंस होता है इस स्ट्रगल मूवमेंट का। तो they depend upon the they deepen the democracy, और यह लोकतंत्र को और गहरा करते हैं। The putting the pressure on the ruler is not unhealthy activity in the democracy, कि जो हमारा रूलर, जो हमारा पीएम है, जो हमारा सीएम है, जो हमारा जनप्रतिनिधि है, उस पर दबाव डालना कोई गलत बात नहीं है, राइट। सो यह अस्वास्थ्यकर गतिविधि नहीं है जब तक कि वे हर किसी को यह अवसर मिलता रहे। खाली एक ही समुदाय विशेष कर पा रहा है यह काम तो अस्वस्थ करे, सभी कर पा रहे हैं, स्वस्थ करे, है। It is healthy for the democracy to do so, it is healthy for democracy that it is happening. क्या समझ में आया, क्या मजा आया, कुछ चीजें नहीं जानने को मिली, हाँ? Pressure group, interest group, sectional interest group और पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप, पांच चीजें और उनका प्रभाव। बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर इस क्लास का, मैंने ऑलरेडी बताया आपको, एक महत्वपूर्ण चैप्टर है आपका फेडरलिज्म, राइट। और इसके द्वारा, इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण चैप्टर है वो है पॉलिटिकल पार्टीज का। यह दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। बाकी के चैप्टर्स जो हैं आप कहीं उनके साथ में कॉम्प्रोमाइज भी कर सकते हैं, है ना, कि सर समरी पढ़ ली, नोट्स नहीं बनाए, या दो ही रिवीजन किए, दस रिवीजन नहीं किए, पर ये तो दो चीजें ऐसी हैं इनको आपको बहुत अच्छे से जानना जरूरी है, इनका रिवीजन भी प्रॉपर होना आपका बेहद जरूरी है। आओ इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं दोस्तों। राजनीतिक दल, पॉलिटिकल पार्टीज, यह एक समूह होता है जिसको जो <coughs> चुनाव लड़ने और सरकार में सत्ता संभालने के लिए एक साथ आते हैं। Many people coming together forming a group, और इस बार फॉर्म क्यों किया हमने ग्रुप, ग्रुप बनाने का रीजन है to contest the election and hold the power in the government. तो यहाँ पे ये दो चीजें याद रख लेना, पहला लक्ष्य क्या है इनका, दूसरा लक्ष्य क्या है इनका, क्या ये इंडिविजुअल है या ग्रुप है? यह एक group of the people who came together to fight election and hold power in the government, right. इनकी कुछ पॉलिसीज होगी आपके पास, कुछ नीतियाँ होगी, है ना, इनके कुछ प्रोग्राम्स होंगे आपके पास में, सोसाइटी समाज में कुछ परिवर्तन लाने की कोशिश करेंगे आपके पास में, जो कलेक्टिव गुड की बात करेंगे आपके पास में, जो सामूहिक भलाई को बढ़ावा देने के ऊपर समाज में ज्यादा जोर देंगे। कांग्रेस कुछ अलग करना चाहती है, बीजेपी कुछ अलग करना चाहती है, आम आदमी पार्टी कुछ अलग करना चाहती है। क्या ये सभी राजनीतिक दल हैं? यस। क्या इसमें भी ग्रुप ऑफ द पीपल है? यस, लोगों का, जनता का समूह है। क्या फाइट करते हैं इलेक्शन, कंटेस्ट करते हैं? यस। क्या वो सत्ता को भी संभालने की कोशिश करते हैं सरकार में? यस, राइट। सो कई पॉलिटिकल पार्टीज हमारे सामने हैं आपके पास में, है ना। जल्दी से मुझे कमेंट्स में बताओ कि यह किसका साइन है, यह किसका साइन है, यह किसका साइन है, यह किसका साइन है, राइट। कुछ पॉलिटिकल पार्टीज तो आपको बहुत फेमस पता होगी, पर कुछ पॉलिटिकल पार्टी शायद नहीं पता होगी। सो आपको बेसिकली क्या करना चाहिए, you should research on it. हम भी बताएँगे आपको इस क्लास के अंदर आज। सो पॉलिटिकल पार्टीज बेसिकली जो है पॉलिटिकल डिवीजन्स को बताती है। क्या हमने कल बताया था कि ग्रुप ऑफ द पीपल जो अपने लाइकिंग्स के ऊपर, जो अपने डिसीजंस के ऊपर, हैव्स एंड हैव्स नॉट के ऊपर बेसिकली ग्रुप होना शुरू हो जाते हैं। ग्रुप ए अलग हो गया, ग्रुप बी अलग हो गया, ग्रुप सी अलग हो गया, यस और नो, इस तरीके से चल रहा है आपके पास में। सो, सभी राजनीतिक दल समाज में मौलिक राजनीतिक विभाजन को दर्शाते हैं। सो पॉलिटिकल पार्टीज किसको रिप्रेजेंट कर रही होती है? पॉलिटिकल डिवीजन को। कि सर पिताजी तो कांग्रेस को मानते हैं और चाचा जी जो है बीजेपी को मानते हैं, हैं? और बेटा जी जो है वो आम आदमी पार्टी के अंदर लीडर है। समझने की कोशिश कर रहे हो? तो ये बेसिकली समाज में क्या दर्शा रहा है आपके पास में कि यहाँ पे पॉलिटिकल डिविजन्स पॉसिबल है, it's quite possible over here. A political party has three component. यहाँ पे कितने होंगे आपके पास में? प्रमुख तीन घटक होते हैं, right, the leader, active members and the followers. तो एक आदमी तो यहाँ पे लीड करने के लिए चाहिए ही चाहिए होगा आपके पास में, राइट। फिर आपके पास में क्या होगा, उसके एक्टिव मेंबर्स भी होंगे कुछ, कि ये सेक्रेटरी, ये प्रेस सेक्रेटरी, ये वो सेक्रेटरी, ये फला सेक्रेटरी, ये महासचिव, ये वो सचिव, राइट और रॉन्ग। हम्म, अच्छा, फिर बाद में आते हैं इनके फॉलोवर्स। फिर कौन आता है आपके पास में? फॉलोवर्स, राइट। इन्हीं फॉलोवर्स में से क्या आप और हम भी हो सकते हैं? क्या आप भी किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के फॉलोवर हैं? यस और नो? यस और नो? We all are. कोई ना कोई पॉलिटिकल पार्टी से कभी इससे रही होगी, इससे नहीं बनी तो फिर इससे रही होगी, इससे नहीं बनी तो इससे रही होगी, राइट और रॉन्ग। नहीं तो लास्ट में जाते हुए अपना सबका झाड़ू तो है ही। <laughs> चलो, सो लीडर्स, वर्कर्स या मेंबर्स जो है, एक्टिव मेंबर्स और फॉलोवर्स, ये तीन जो घटक मिलकर के जो हम ग्रुप ऑफ द पीपल कह रहे हैं वो इसके अंदर आ रहे हैं। कौन कौन है? एक लीडर है, मेंबर है और फॉलोवर्स हैं आपके पास में। घटक नेता, सक्रिय सदस्य व अनुयायी उनके फॉलोवर्स होते हैं। तो पॉलिटिकल पार्टी क्या है, उसके प्रमुख घटक क्या होते हैं, वो किसको दर्शाती हैं, वो राजनीतिक विभाजन को दर्शाती हैं, यह चीजें क्लियर होती है। सो, अब इनके फंक्शंस क्या है, ये क्या है, और कौन-कौन हैं ये जान चुके हैं। अब इनके कार्य क्या है, इन कार्यों को थोड़ा समझने की कोशिश करें। सबसे पहले नाम ही पॉलिटिकल पार्टी है तो ये इलेक्शंस को कंटेस्ट करने का काम करेगी आपके पास में, राइट। यहां पे हर पॉलिटिकल पार्टी अपना एक वो, जैसे पार्टी ए जो है वह यहाँ पे अपना एक कैंडिडेट जो है वह रिप्रेजेंट करेगी। पार्टी बी जो है वह अपना एक आदमी जो है हर कॉन्स्टिट्यूएंसी, हर विभाग निर्वाचन क्षेत्र के अंदर जो है एक आदमी रिप्रेजेंट करेगी। यस और नो? तो मतलब इसकी टिकट पे यह लड़ रहा है, इसके बनिस्बत यह लड़ रहा है, इसकी गुडविल पे यह लड़ रहा है। So election are fought mainly among the candidate put up by the political party. बहुत ही कम होते हैं जो निर्दलीय होते हैं, वो कोई न कोई दल, कोई न कोई राजनीतिक दल से, पार्टी से जरूर बिलोंग करते हैं। बेहद ही कम होता है कि सर निर्दलीय कोई खड़ा हो गया कि बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी, किसी ने टिकट नहीं दिया, किसी ने उसको टिकट नहीं दिया, तो एक हो सकता है आपके पास में कोई आदमी निर्दलीय भी आ सकता है, जिनको हम क्या कह सकते हैं, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट। क्या कह सकते हैं, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट आ सकता है, वो स्वयं ही आ सकता है, वो सेल्फ खड़ा हो सकता है। यस, क्योंकि भारत में तो यह चीज कही जाती है पॉलिटिकल डिवीजन है, तुम्हारी इससे नहीं बनी, इससे नहीं बनी, तुम खुद जाके खड़े हो जाओ, और जीतने चाहिए हो, अगर नहीं जीते तो जमानत जब्त हो जाएगी। पूरा प्रोसेस बताएंगे तुमको इस क्लास के अंदर, ठीक है। चल, तो पॉलिटिकल पार्टीज के कुछ फंक्शंस है। सबसे पहला फंक्शन क्या है, इलेक्शन लड़ना व जीतने की कोशिश करना, पब्लिक ओपिनियन को शेप करना। बड़े-बड़े भाषण दिए जाते हैं, हम्म, अब की बार, हाँ हाँ, देश को क्या है, क्या मोदी जी के इलेक्शन के टाइम वो गाना बनता है, बजता है ना, क्या नाम है उसका, I am just forgetting that song, ये देश नहीं झुकने दूंगा, ये देश नहीं मिटने दूंगा, है फला फला फला, राइट। सो यहाँ पे एक पब्लिक ओपिनियन बेसिकली जो है वह फॉर्म होता है, right. You form a public opinion, so it helps people to access the government machinery and welfare schemes as well, है ना। आपके पास में गवर्नमेंट के सारे संसाधन, वेलफेयरिस्टिक स्कीम्स आप यहां से यूज कर सकते हैं। Parties which lose elections play their role in opposition. जैसे अभी हमने बताया था कि कोई इलेक्शन हार गया तो वो ऑपोजिशन का रोल करेगा, मतलब विपक्ष में बैठेगा, मतलब पीएम ने, सीएम ने सही काम नहीं किया, वो आ जाएंगे धरना प्रदर्शन करने, जनता के सामने इंटरव्यू देंगे, टीवी पे, न्यूज़पेपर पे, रेडियो पे कि देखो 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 ये गलत हो गया, है ना। So they forms and runs the government at the different levels. तो पंचायत लेवल हो, म्युनिसिपैलिटी लेवल हो, स्टेट लेवल हो या सेंट्रल लेवल हो, हर अलग अलग लेवल पे ये पॉलिटिकल पार्टीज सरकारें बनाती हैं। Decisive role in formulating laws of the country. Obviously जो सरकार बनाएंगे, एमपीज होंगे, एमएलएज होंगे, वो हमारे लेजिस्लेचर में जाके बैठेंगे, और जब वो हमारे लेजिस्लेचर में जाके बैठेंगे अतएव वो बेसिकली क्या करने वाले हैं, वहां वोट करने वाले हैं, बिल क्या बनेगा, एक्ट क्या बनेगा, राइट। तो वो हमारे कंट्री के कानून व्यवस्था को बनाने के लिए, लॉ को बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। यस, ये put forward different policies in the programme. तो अलग-अलग नीतियां लेके आते हैं, कोई जीएसटी लेके आ रहा है, कोई कुछ लेके आ रहा है, कोई एनआरसी लेके आ रहा है, कोई धारा 370 लगा रहा है तो कोई धारा 370 हटा रहा है, कोई इनकम टैक्स की न्यू रेजिम लेके आ रहा है। तो ये कौन लेके आ रहा है सारा, है? These are the candidates of the political party only, जो कहीं मिनिस्टर बने हुए, जो कहीं लेजिस्लेचर में बैठे हुए, they are doing it. So क्या पॉलिटिकल पार्टीज के फंक्शंस पता चले? So the functions of the government indirectly Is nothing but the functions of political parties only, right? चलिए आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। So political parties put forward different policies and the programme, right? आपके अलग-अलग नीतियां और कार्यक्रमों का बेसिकली जनता के सामने रखना, मतदाताओं को बेसिकली जो है उनमें से और मतदाता उनमें से चूज, चूज करते हैं। जैसे मैं आया तो आपकी बेटी को साइकिल, आपके लड़के को लैपटॉप और आपकी बीवी को मिक्सर और साड़ी और आपको एक खंबा और नौकरी। बोले यार ये तो होना ही है, फिर ऐसा आदमी आएगा कि नहीं आएगा, इलेक्शन जीतेगा। और दूसरा आदमी आया, वो कहता है कुछ नहीं होगा, बस हम देश संभालेंगे, देश के लिए अच्छा करेंगे। अब कोई राष्ट्रभक्त आदमी होगा वो उसको वोट दे देगा, है ना, और कोई खुद भक्त आदमी होगा तो वो बेसिकली क्या पहले वाले कैंडिडेट को देगा आपके पास में। सो, हर पॉलिटिकल पार्टीज अपना अपना क्या देती है, मैनिफेस्टो देती है, है ना, अपना अपना मैंडेट देती है कि अगर मैं आया तो मैं ये ये काम करवाऊंगा, ये ये काम करवाऊंगा, है ना। अगर कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी है वो अपना कोई अलग से मैंडेट देती है। तो बीजेपी ने कहा 370 करेंगे, बीजेपी ने कहा अयोध्या करेंगे, बीजेपी ने कहा यूनिवर्सल सिविल कोड लाएंगे। ये सारी चीजें क्या है, बीजेपी की पॉलिसीज और प्रोग्राम्स में इन्वॉल्व है। यस और नो? यस और no? So political parties play decisive role, क्योंकि वही कानून बनाते हैं देश के अंदर। यस, वही एमपीज, वही एमएलएज वहां पे लेजिस्लेचर में, विधानसभा और संसद में, लोकसभा में जाके बैठते हैं, वही डिबेट करते हैं और वही कानून पास करवा रहे होते हैं। सो, ज्यादातर मेंबर जो है वो पॉलिटिकल पार्टी में they belong to the direction of the party leadership. Modi ji ने बोल दिया ये होना है, मंत्री जी ने बोल दिया ये होना है, पार्टी प्रेसिडेंट ने बोल दिया ये होना है, तो होगा, irrespective of the personal opinion. मैं खुद से अलग कुछ चाहता हूं, पर क्योंकि मेरे लीडर ने बोल दिया तो मेरे को लोकसभा में, मेरे को राज्यसभा में, मेरे को विधानसभा में वो ऐसा काम करना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ पे पर्सनल ओपिनियन मैटर नहीं करता उस वक्त। हो सकता है बीजेपी जो दुनिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी आज साइज वाइज मानी जाती है, साइज वाइज जो पॉलिटिकल पार्टी सबसे बड़ी मानी जाती है, उसके अंदर कोई एक ऐसा भी तो आदमी हो सकता है जो शायद मोदी जी के, मोदी जी का बहुत बड़ा फैन नहीं है। जैसे बीजेपी के अंदर ही है आपके पास में एक सुब्रमण्यम स्वामी, हाँ सुब्रमण्यम स्वामी, ही क्रिटिसाइजेस निर्मला सीतारमन, अरुण जेटली, सुषमा स्वराज, ऐसा कोई बा-, बंदा नहीं जिसको इसने क्रिटिसाइज नहीं किया हो। बहुत ही शानदार और रैशनल पर्सन, तार्किक पर्सन, बहुत ही शानदार नॉलेज इनका। अब मोदी जी को भी ये क्रिटिसाइज करते हैं, हो सकता है बीजेपी के अंदर है पर ये पसंद नहीं करते उनको, इट्स क्वाइट पॉसिबल। बट जब इनको वोट करना होगा एज ए एमएलए और एज ए एमपी, इनकी पॉलिटिकल पार्टी ने कुछ भी कह दिया कि ये करना है, he will vote in that manner only, he will go with that, क्योंकि वहां पर्सनल ओपिनियन, व्यक्तिगत ओपिनियन काम नहीं करता, वहां पार्टी का कलेक्टिव डिसीजन काम करता है, है ना। What is the collective decision of my political party that will matter the most. क्या ये पॉइंट क्लियर हुआ बच्चा?
Those parties that lose in elections play role in opposition to the parties in the power by voicing different views, criticizing the government for the failures and the wrong policies. बोले जीते नहीं तो हारे, हारे तो भी क्या हुआ, अगर तुम हार के पांच वर्ष विपक्ष में बैठोगे तभी कहीं ना कहीं चांस है कि तुम पांच वर्ष में जो सरकार काम कर रही है उनकी खामियां जो रहने वाली हैं आपके पास में, है ना, उनको क्रिटिसाइज कर पाओगे, उनके फेलियर्स को और उनकी रॉन्ग पॉलिसीज को आलोचना कर पाओगे, उनकी गलत नीतियों को, उनकी विफलताओं को जनता के सामने रख पाओगे। सो पॉलिटिकल पार्टीज का रोल होना जरूरी है डेमोक्रेसी के अंदर। तो विपक्ष का महत्वपूर्ण रोल है। अगर विपक्ष कमजोर हो गया तो, जैसे अभी चल रहा है पिछले दस वर्षों से, विपक्ष बहुत ही कमजोर चल रहा है, बहुत ही वीक चल रहा है, तो इसके कारण क्या है, ना ही तो सरकार की विफलताएं सामने आ पा रही हैं और ना ही फेलियर सामने आ पा रहा है, ना ही सरकार को प्रॉपर क्रिटिसाइज हो रहा है, तो सरकार अपनी ही धुन में चल रही है, सही या गलत डिसीजन जो भी लेती है वो। अतएव देखो, जब बीजेपी, अ, यूपीए के टाइम में विपक्ष में बैठती थी तब क्या होता था आपके पास में, एट that टाइम बहुत ही अच्छा बीजेपी जो है विपक्ष का रोल प्ले करती थी। याद करो सुषमा स्वराज, अरुण जेटली जैसे लीडर्स, हाँ, कटघरे में खड़ा कर देते सारे मंत्रियों को, आओ धोते हैं तुम्हें। राज्यसभा की डिबेट्स देखो उस वक्त की 2008, 10, 12 की, जब हम कॉलेज में हुआ करते थे, I used to go through those debates, और उन डिबेट्स के थ्रू जाते वक्त मेरे को कुछ चीजें महसूस होती थी कि यार मेरे को ये लग रहा था कई बार तो कि ये जो मिनिस्टर साहब है ना आपके पास में, ए के एंटनी साहब है ना, इनसे कुछ प्रश्न पूछते थे सुषमा स्वराज जी, और वो चुपचाप खड़े हो जाते थे, लाइक आंसर ही नहीं है। और सुषमा स्वराज फिर उसका सही आंसर भी देती थी कि ये है, मतलब पूरा हाउस साइलेंस के ऊपर, मतलब सिंगल लेडी। तो BJP was playing a very good role in the opposition also, कि इतना क्रिटिसाइज किया, जनता को लगने लग गया कि यार ये यूपीए वास्तव में थोड़ा बहुत हाँ दाल गल नहीं रही है यहाँ पे, उनके फेलियर्स कहाँ हैं वो बता रहे हैं, उनकी रॉन्ग पॉलिसीज। अब लोकसभा में चल रहा, राज्यसभा में चल रहा, टीवी में, अखबारों में, जनता को तो लगेगा ना, है, जनता ने अपना ओपिनियन शेप किया। इधर मोदी जी उठ के आए, लगातार दस वर्ष उन्होंने गुजरात में अच्छा काम किया, तो जनता को लगा कि ये तो डूब रहा है और ये यहाँ पे अच्छा काम कर रहा है, और अगर यही आदमी को सेंटर में बिठा दिया तो that was the Modi wave, है ना। मीडिया के थ्रू उसको प्रोपोगेट किया गया जनता के कॉन्शियस सबकॉन्शियस के ऊपर आईटी सेल के द्वारा, और अब की बार मोदी सरकार आ गए 2013 में, है, आगे वापस 2019 के अंदर, यस और नो। सो पॉलिटिकल पार्टीज अगर यहाँ पे प्रॉपर रोल प्ले किया उन्होंने, तभी तो डेमोक्रेसी में ऐसा हुआ। अदरवाइज सोचो कांग्रेस को अगर ऐसा लगता ही नहीं कि कोई हमको चैलेंज कर सकता है, आज बीजेपी को अगर नहीं लग रहा है कि कोई हमको चैलेंज कर सकता है, तो ये हमारी खामी है, तो ये हमारी डेमोक्रेसी की खामी है। तो डेमोक्रेसी में बहुत इंपॉर्टेंट एसेट है या नहीं है पॉलिटिकल पार्टीज, राजनीतिक दल। तो कई लोग कहते हैं कि हम लोग आईएएस आईपीएस बन के या स्टेट पीसीएस बन के बेसिकली क्या करेंगे, देश सुधारेंगे। मैं कह रहा हूं अगर आपका दिमाग रैशनल है, आप में तर्क की शक्ति है, क्षमता है, आप में सत्य को साथ देने का साहस है, तो जाइए पॉलिटिकल पार्टीज ज्वाइन कीजिए, पॉलिटिकल पार्टीज ज्वाइन कीजिए। पर हम पॉलिटिक्स बेसिकली जो है गुंडे बदमाशों का, अमीर लोगों का, बेसिकली खेल देखते हैं कि ये तो बिजनेसमैन लोग करते हैं, ये तो बड़े-बड़े लोग करते हैं पॉलिटिक्स वगैरह, हम क्या करेंगे। यही तो देश में विडंबना है आज की तारीख में, यही तो देश का बेड़ा गर्क हो रहा है आज की तारीख में कि सर पॉलिटिकल पार्टीज में जो इन्वॉल्वमेंट है उन लोगों की हो रही है ना जो ना ही एडुकेटेड है, ना ही वेल इन्फॉर्म्ड है, और जो गाइडेड है ओल्ड रैशनल से, ओल्ड माइंडसेट से, उनको ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरीज के क्या पैरामीटर्स हैं, they are not minding those parameters, and hence हमारा डिसीजन मेकिंग, हमारा डिसीजन फॉर्मुलेशन और हमारा डिसीजन का एडमिनिस्ट्रेशन और एग्जीक्यूशन पूरी तरीके से क्रिपल हो जाता है, and the society is bearing the cost of the same. You see in the many government failures, you see in the many government over delays this thing, right? तो ये सारी चीजें होती है कि नहीं होती है, है ना? तो अगर तुम ईमानदारी से पढ़ रहे हो तो ये मत सोचना कि खाली हमारा लक्ष्य पीसीएस या आईएएस ही है, तुम्हारा लक्ष्य इससे भी ऊपर हो सकता है। शायद यह जिसको रिपोर्ट करेगा वो मंत्री तुम बन जाओ, वह मिनिस्टर, वह सीएम, वह पीएम तुम बन जाओ। कितने लोग सोचते हैं हमारे देश के अंदर आपकी और मेरी एज में कि मैं पीएम बनूंगा। संविधान बोलता है 25 साल लोकसभा के लिए, 35 साल राज्यसभा के लिए सदस्यता की पात्रता है, भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है ना। आप में से कितने लोग अभी 25 के हो चुके हैं या होने वाले हैं या अगले 2 4 5 साल में हो जाएंगे, और कितने लोग आज ये सोचते हैं कि मेरे को सीएम बनना है, मेरे को पीएम बनना है, मेरे को एमएलए बनना है, एमपी बनना है? नो, क्योंकि ऐसी शिक्षा भी नहीं दी जाती, ऐसी दीक्षा भी नहीं दी जाती है, क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो भारत में एक उन्माद पैदा होगा, एक क्रांति पैदा होगी। यही रैशनल वाले लोग कहां जाके बैठ जाएंगे? एमएलएस बन के लेजिस्लेचर में। अब बताओ उनसे कोई भी बेसिकली धर्म की बातें कर लो, जाति की बातें कर लो, वो करेंगे शिक्षा की बात, वो करेंगे रिहेबिलिटेशन की बात, वो करेंगे राइट्स की बात, वो करेंगे फंडामेंटल राइट्स की बात, वो करेंगे इकोनॉमी की बात, वो करेंगे एनवायरनमेंट की बात, वो करेंगे फ्यूचर की बात। अब उनसे बातें करवा लो, क्योंकि they are the well read people like you. उसकी जगह एक आदमी जो गांव के अंदर बेसिकली जो है उनकी अच्छी खासी जमीनें हैं या धौस है या धाब है, अब किसी बड़ी उच्च जाति से वो बिलोंग करते हैं और वो जाकर के बैठ जाएंगे तो आपने बोल दिया काम करवाओ, ये बात खत्म। अब कलेक्टर भी बेचारा करे क्या है, यूपीएससी से पास आउट टॉपर, पर अब करे क्या, जब फोन बजता है एमएलए साहब का, ठीक है साहब करवाते हैं, क्योंकि उसको पता है पनिशमेंट पोस्टिंग कहीं और दे दी जाएगी। हेंस हमेशा बेसिकली क्या करना है, अगर यही लोग इसको अपना कैप ना बनाए और इससे भी ऊपर का सोचे, क्या ये काफी कुछ अच्छा कर सकते हैं। सोचो एस जयशंकर सर जब तक फॉरेन सेक्रेटरी थे, आईएफएस ऑफिसर थे, कितने लोग जानते थे उनको? शायद उनके पूरे भारत में तो नहीं जानते थे, हम राजस्थान में, आप शायद बिहार या यूपी के अंदर शायद जानते थे, बहुत ही कम लोग थे, है ना, गिने चुने लोग जो बाकी यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर यूनाइटेड नेशंस का कोई रिपोर्ट वगैरह पढ़ रहे हैं या कोई भारत का वक्तव्य पढ़ रहे हैं या इंडिया का कोई बेसिकली प्रेस सेक्रेटरी के द्वारा जो मीट है उसके अंदर स्टेटमेंट पढ़ रहे हैं, तो पता था अच्छा ये हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं, ये हमारे विदेश सचिव हैं, आईएफएस सीनियर मोस्ट हैं, चाइना में यूएसए में इन्होंने सर्विसेज वगैरह दी है, फलाफल। पर द मोमेंट ये IFS officer Indian, Indian foreign services के अंदर जो थे बंदे, इनको बेसिकली बनाया जाता है फॉरेन मिनिस्टर। आज देखो वो आदमी यूरोप की आंख में आंख डाल करके बेसिकली बोलता है कि हाँ मैं करूंगा जो कर रहा हूं, वो तो क्या करोगे, तुम भी वही कर रहे हो।
इससे पहले करने की किसी की हिम्मत नहीं थी, है? बिकॉज आपने एक वेल रेड पर्सन को ले जाकर के वहां पे खड़ा कर दिया। इससे पहले आप किसको ले जाके खड़ा कर रहे थे? जो कॉलेज पॉलिटिक्स से उठा हुआ, जो रीजनल पॉलिटिक्स के अंदर मथा हुआ एकदम, है ना, जो रीजनल, जो क्षेत्रीय मुद्दों के ऊपर बंदा अच्छा खासा कर रहा है। अब पूरे वर्ल्ड पे क्या चल रहा है, डोनेस्क में क्या चल रहा है, रशिया में क्या चल रहा है, यूक्रेन में क्या चल रहा है, जर्मनी में क्या चल रहा है, फ्रांस में क्या चल रहा है, उसको कोई पता नहीं। वो जाता, वो वैसे ही गोरे चेहरे को देख करके और इतनी चकाचौंध देख करके अपने गर्दन वैसे ही झुका देता उनके सामने। राइट और रॉन्ग? कुछ लोग ऐसे होने चाहिए हमारे बीच में जो हो सकता है 20, 25, 30 तक सर्विसेज में तो ना जाए, पर 20, 25, 30 तक उनके अंदर एक बीज अंकुरित होना चाहिए देश सेवा का। और देश सेवा पॉलिटिक्स के थ्रू भी हो सकती है, और पॉलिटिक्स किसी बाप की बापूती नहीं है, कोशिश करो। अरविंद केजरीवाल शायद वह आईआरएस, इंडियन रेवेन्यू सर्विस का आदमी, आप ही की तरह वेल रेड पर्सन, आप ही की तरह अच्छा खासा पढ़ा लिखा आदमी, जाता है एक पॉलिटिकल पार्टी बनाता है, और आज वह पॉलिटिकल पार्टी एक बहुत ही अच्छा ऑपोजिशन कई राज्यों के अंदर क्रिएट कर रही है, और बहुत ही अच्छा पावर में भी है, हैं? कहां पे पावर में है? दिल्ली में है, पंजाब में है। यस और no? I am not favouring any political party here, I am just favouring the rationale, the तर्क, द बुद्धि, कि हम यहां तक ही कैप क्यों लगाए, क्यों नहीं हमारे परिवार में, हमारे समाज में, हमारे माँ बाप, हमारे शिक्षकगण हमको ये चीज क्यों नहीं सिखाते कि बेटा यह कुछ है, इससे भी ऊपर कुछ है। हाँ, हम पहले ही अपने आप को अंडरमाइन क्यों कर लेते हैं? We should not do that, right? We should not do that, we should refrain from this. So जितनी भी जन कल्याणकारी योजनाएं हैं, सरकारी मशीनरी का उपयोग है, वो राजनीतिक दल ही बेसिकली जनता को अवेल करवाने की कोशिश करते हैं। ये इनके फंक्शंस हैं। तो क्या हमारे पास में काफी सारी पॉलिटिकल पार्टीज है देश के अंदर, दुनिया के अंदर? Yes, there are plenty of the political parties that are currently in India and the world. तो लोकतंत्र में नागरिकों का कोई भी समूह एक राजनीतिक दल बना सकता है। कल आप और मैं मिलकर के कोई नई पॉलिटिकल पार्टी भी तो बना सकते हैं, यस और नो? जैसे आम आदमी पार्टी बनी, यस और नो? आम आदमी पार्टी बनी आपके पास में, कोई और दूसरी पार्टी बना सकता है, जैसे खाप आदमी इसकी पार्टी <laughs> है, है? कुछ भी बना सकता है आपके पास में, स्पेशल आदमी की पार्टी सांप, <laughs> right? So it can be anything. आपको क्या अच्छा लगता है, यू कैन डू इट, है ना? अब आप क्या होना चाहिए उसके अंदर, जनता ज्यादा से ज्यादा जुड़नी चाहिए, ऐसा लीडर हो, ऐसे मेंबर्स हो, ऐसे फॉलोअर्स हो आपके साथ में जुड़े। तो कुछ देशों में केवल एक ही पार्टी की सरकार नियंत्रित करती है, जैसे पूरा चाइना एक ही पार्टी है यहाँ पे ली, अ, लीडर करती है आपके पास में, और चलाने की अनुमति, अतः इन्हें एक पक्षीय प्रणाली कहा जाता है। उदाहरण के लिए चीन, चाइना, मतलब कुछ कंट्रीज में only one political party to allowed, है ना, only one is allowed to control and run the government, है ना। चाइना में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ही कर पाती है, बाकी कोई नहीं कर पाता है, राइट और रॉन्ग।
तो मतलब कोई ऑपोजिशन ही नहीं। और सोचो जब यहाँ पे कोई ऑपोजिशन करने वाला ही नहीं है, कोई क्रिटिसाइज नहीं करेगा, उनकी गलत पॉलिसीज को, उनके फेलियर्स को उजागर ही नहीं करेगा, तो हो सकता है इस बार जो गलत पॉलिसीज है अगली बार बड़ी गलत पॉलिसी हो, तीसरी बार और बड़ी पॉलिसीज हो गलत करे। Yes, it is quite possible. That's why, that's why Russia का ब्रेक अवे हुआ, क्योंकि गलत पॉलिसीज काफी थी, किसी ने क्वेश्चन नहीं उठाया। अब चाइना भी उसी राह पे है, गलत पॉलिसीज पर कोई उजागर करने वाला नहीं है। क्या चाइना भी ब्रेक अवे हो सकता है? रशिया को तो बेसिकली काउंटर करने के लिए कौन था? यूएसए था। चाइना को काउंटर करने के लिए है ही नहीं। अब यूएसए वालों को तो बेचारों को बेसिकली वहां का जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन, उसके ऊपर बेसिकली कितनी समस्या आ रखी है। डी डॉलराइजेशन पढ़ा होगा तुमने अगर न्यूज के अंदर, नहीं पढ़ा तो ये होमवर्क लिख दो, डी डॉलराइजेशन है ना, डी डॉलराइजेशन। डी डॉलराइजेशन क्या है दोस्तों? देखो डी डॉलराइजेशन जो है आपके पास में कि कई कंट्रीज जो हैं बिजनेस के लिए डॉलर्स पे डिपेंड नहीं रह रही है, राइट। यूएसए के ऊपर भी बेसिकली डेट है, 32 ट्रिलियन डॉलर का डेट है। कितना है? 32 मिलियन नहीं, बिलियन भी नहीं, ट्रिलियन डॉलर्स का डेट है। अब वो 32 ट्रिलियन डॉलर का सरकार के ऊपर जो ऋण है वह चुकाने की जो डेट है वह है आपके पास में 1 जून 2023। अब सरकार अगर ये पैसा अवेलेबल नहीं कराया तो जो अमेरिका दूसरों को डॉलर्स, डॉलर्स देके कंट्रोल करता है, इसको खुद को भी पाकिस्तान के साइड में लाइन में बैठना पड़ेगा, है लिबर्टी के नाम पे, डेमोक्रेसी के नाम पे दे दे बाबा। सो, अभी यहां पे बेसिकली पार्लियामेंट जो है, वहां की कांग्रेस जो है वो तय करती है कि सरकार अपने कार्यों को, अपने प्रोग्राम्स को, अपनी पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करने के लिए कितना मार्केट से पैसा उठा सकती। तो एक सीलिंग, एक लिमिट लगा रखी है कि सर 32 बिलियन, 32 ट्रिलियन डॉलर के आसपास में। क्या वहां की कांग्रेस बढ़ा सकती है? हाँ, पर याद रखना हमारे यहाँ तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, पर यूएसए में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है क्या? नहीं। वहां पे basically presidential form of government, मतलब वहां की गवर्नमेंट वहां के लेजिस्लेचर को रेस्पॉन्सिबल नहीं है। वहां की गवर्नमेंट 32 ट्रिलियन डॉलर उठा लेती है मार्केट से, वह लेजिस्लेचर को रेस्पॉन्सिबल नहीं है। अब उसकी फंसी कहां? सर 32 ट्रिलियन डॉलर उठा लिए, अभी और पैसा चाहिए उसको, तो अब वो पैसा की अनुमति कौन देगा? कांग्रेस देगा। क्या सरकार का कांग्रेस पे मतलब पार्लियामेंट पे कोई लेना देना है, हस्तक्षेप है? नहीं है। तो जब तक अब बेसिकली इन दोनों की फंसी पड़ी रहती है, गवर्नमेंट की, एग्जीक्यूटिव की और लेजिस्लेचर की, कांग्रेस की। तो वो इनको थोड़ा अंदर से जाकर के बोलो ना मम्मी को, बोलो ना पापा को, थोड़ा सा पैसा और दे दे, हैं गोवा जा रहे हैं, <laughs> समथिंग लाइक दैट। अब जो बाइडन भी कह रहा है, अब जो बाइडन थोड़े दिनों पहले बेसिकली कहाँ आ रहा था? ऑस्ट्रेलिया आ रहा था क्वाड समिट के लिए। अभी 2-3 दिन पहले ऑस्ट्रेलिया आ रहे थे वो क्वाड समिट के लिए। वो फोन करके बोलते हैं भैया हम नहीं आ पाएंगे। रीजन क्या, हमारे देश के अंदर खुद आग लगी पड़ी है, हम कहाँ हैं बेसिकली दुनिया के इस क्वाड की चिंता करें, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएसए क्वाड कंट्रीज। बोले बात तो सही है। तो ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर आते हैं टीवी पे, बोलते हैं हाँ अमेरिका खुद चैलेंजेस फेस कर रहा है तो वो क्वाड की मीटिंग अटेंड नहीं कर रहा। सोचो ये अमेरिका की हालत हो गई। 1960s से 1990s के बीच में यूएसएसआर को कंट्रोल करने के लिए, सोवियत रूस को कंट्रोल करने के लिए तो अमेरिका था जब कोल्ड वॉर चल रहा था, इसको कंट्रोल कर पाया, सिंगल पार्टी रूल को कंट्रोल कर पाया वहां पे। बट अभी चाइना को कौन कंट्रोल करेगा? चाहे जितना डेट इसके पास में है ना, उसका आधा डेट तो चाइना का ही है। चाइना से पैसा लिया है इसने उधार। तो ये जब भी बेसिकली अपनी वेशल, अपनी तोप, अपनी मिसाइल्स लेके पहुंचता है, चाइना बोलता है ये मेरी बनी हुई है, इसमें चिप मेरी लगी हुई है, इसमें रेडार मेरा दिया हुआ है, इसका कंप्यूटर मेरा बनाया हुआ है, ये इसके ऊपर का जो मशीन है ये सारा रेयर अर्थ मटेरियल मैंने भेजा है। अच्छा ये खरीदने के लिए तुमको पैसा चाहिए था, वो पैसा भी मैंने ही दिया है तुमको। समझने की कोशिश करो चाइना कितना कंट्रोल कर रहा है आज की तारीख में दुनिया को। Yes, is it going to be the next super power? Yes. आप जल्दी से कमेंट करके बताओ क्या चाइना अगला सुपर पावर बन सकता है? अगर बन गया तो कितने रेपरकशंस होंगे दुनिया के ऊपर? क्यों? क्योंकि ये ऐसी गवर्नमेंट्स के द्वारा रन हो रहा है जो सिंगल पार्टी के द्वारा चलती है, जिसको ना ही कोई क्रिटिसाइज कर सकता है, ना ही कोई कंट्रोल कर सकता है, राइट, ना ही उनके फेलियर्स को उजागर किया जा सकता है। अगर ये कोई कैटास्ट्रोफ क्रिएट करते, जैसे कोविड नाइनटीन, इनके लैब के एक्सपेरिमेंट के कैटास्ट्रोफ थे, पूरी दुनिया को दो साल तक, हमारे यहां हो जाता तो, हमारे यहां हो जाता तो मॉरल ग्राउंड पे ही मिनिस्टर्स रिजाइन कर देते, विपक्ष घेर लेता और सरकार को रिजाइन करना पड़ता, और ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज बेस से ही खत्म हो जाती शायद देश के अंदर। क्योंकि बाहर से जब लोग कहना, हमारे यहाँ पे बेसिकली क्या है, घर के अंदर लोग डांटते हैं वो उनको महसूस नहीं होता, बाहर वाला नहीं कहना चाहिए। तुम्हारे घर वाले भी कहते हैं कि नहीं कहते हैं, अरे ऐसा मत करो, शर्मा जी क्या कहेंगे, वर्मा जी क्या कहेंगे, बुआ क्या कहेगी, मौसी क्या, ताऊ जी क्या कहेंगे तुम्हारे, यस और नो। मतलब हमें फर्क नहीं पड़ता बिल्कुल भी घर में क्या बात चल रही है, बाहर वाले नहीं कहना चाहिए। और जब अगर हमारी गलतियों का बाहर इतना नकारात्मक प्रभाव पड़ता, कोविड जैसी गलतियों का, तो क्या हमको बहुत प्रभाव पड़ता उससे? यस। चाइना, चाइना के इन्वेस्टिगेशन के लिए बेसिकली पूरा वर्ल्ड लेवल पे एक इन्वेस्टिगेशन कमेटी बनी कि हम चाइना के अंदर क्या फेलियर है कोविड नाइनटीन के हम रिसर्च करेंगे। चाइना बोलते आने ही नहीं देंगे, एयरपोर्ट भी रोक लिया उनको, पचास जन को, वापस जाओ रे। और उनको और बोला पंद्रह दिन तुम पहले यहीं रहोगे कमरे के अंदर। बोले क्यों? कोविड नाइनटीन <laughs> तुम बाहर से आए हो, तुम शायद कोविड नाइनटीन लेकर आए। बोले हम चेक करना है, इन्वेस्टिगेट करना है। बोले नहीं नहीं तुम कोविड फैला रहे हो, है ना। तो उल्टा से उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, बोले हम तुम्हें चेक करना है। बोले चेक कहां करोगे, ये चाइना है, single party rule bro, where are we going, आगे नहीं जा सकते, यहीं रुक जाओ। और उन इन्वेस्टिगेटर्स को पंद्रह पंद्रह दिन बेसिकली वहां पे एयरपोर्ट के आसपास ही बेसिकली कर्टेल करके रखा। पंद्रह दिन में ना फोन ना इंटरनेट, है ना, और खाने के अंदर सुशी और वो चावल। तो बेचारे बोले हम मैं नहीं खेल रहा, मैं जा रहा। यूएन वाले सारे के सारे भग लिए वापस न्यूयॉर्क चले गए। वो बोले हम नहीं जा रहे, चाइना में जाके क्या करेंगे। तो चाइना ने अपने चारों तरफ ना ही तो इंटरनेट ना ही सोशल मीडिया है, पब्लिक लिबर्टीज को इतना कर्टेल कर रखा है कि you are not having those avenues of expressions which we simply enjoy for the God sake in country of like Bharat जैसे देश में जो चीजें स्वतंत्रता अभिव्यक्ति की, विचारों की, प्रश्न की जो हमें है वो वहां है ही नहीं।
जो हमें पॉलिटिकल फ्रीडम है वो वहाँ है ही नहीं, वहाँ पॉलिटिकल डिफरेंस डिवीजन हो ही नहीं सकते। एक ही पॉलिटिकल पार्टी डिफरेंस करके देखो जेल में चले जाओगे। बोलो कम्युनिस्ट पार्टी हाय हाय, है तो बता देंगे तुम्हें हाय हाय के आगे हाय गर्मी भी आता है, गर्मी लगेगी तुम्हें जेल में डालेंगे फिर ये। चलो उदाहरण चीन समझ में आया, सिंगल पॉलिटिकल पार्टी क्या है? I guess इसकी वृहद परिभाषा बेसिकली हमने यहाँ पे जानने की कोशिश की दोस्तों। Right, moving forward, any democratic system that must allow at least two political parties to compete in the election, जहां पे फेयर चांसेस रहते हैं कि या तो ये पार्टी आएगी या फिर ये पॉलिटिकल पार्टी आएगी आपके पास में, ठीक है ना। तो आपके पास में डेमोक्रेटिक सिस्टम में तो क्या होता है कि सर एक पार्टी नहीं, कम से कम दो जने तो हो ही हो। अब रेस में तुम अकेले ही भाग रहे हो, एक मिनट में पूरी कर रहे हो या एक घंटे में या एक दिन में या एक महीने में, मेरा, मेरी मर्जी बीच में रुक गया है, मेरी मर्जी बीच में रुक गया, जीतूंगा तो हमेशा मैं ही, पर अगर दो हो तो अब थोड़ा मेरे ऊपर प्रेशर रहेगा, कंपटीशन फील होगा, इससे बेहतर करना है, इसकी गलतियां दोहरानी नहीं है, इससे और अच्छा करना है, लोग, लोगों के बीच में नाम करना है। तो इसको बाई पार्टीशन सिस्टम कहा जाता है, जो यूएसए में क्या है आपके पास में बाई पार्टीशन सिस्टम कहा जाता है। दो पॉलिटिकल पार्टीज यहाँ पे रन करती हैं। लोकतांत्रिक प्रणाली में कम से कम दो दल चुनावी प्रतिस्पर्धा में अनुमति होनी चाहिए, और जो कई कंट्रीज में है, और यहाँ पे सत्ता में आने के लिए उचित मौका दोनों को ही मिलना चाहिए। क्या मिलता है? डेमोक्रेट्स एंड रिपब्लिकन, यूएसए के अंदर दो पॉलिटिकल पार्टीज है, राइट। तो ऐसा है आपके पास में, मिलता ही है आपके पास में अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज को यहाँ पे। So NIMD helps political parties to develop a clear policies as well. जबकि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज में बेसिकली क्या है आपके पास, the power usually changes between the two main political parties. Several other, अन्य जो राजनीतिक दल है आपके पास में, सेवरल अदर पार्टीज में exist, contest election and win a few seats in the national legislature, but only the two main parties have the series, serious chance of winning the majority of the seats to form the government. Such a political party system is called the two party system. मतलब ऐसा नहीं कि खाली दो ही हैं, दो के अलावा दो बड़ी पार्टीज हैं, दो के अलावा कई छोटी-छोटी पॉलिटिकल पार्टीज हो सकती हैं। In United States of America the United Kingdom is an example. तो यूएसए है, यूके है, है ना, यह एग्जाम्पल है। यूएसए के अंदर कौन-कौन सी दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज है बताओ? ये कौन सी है? डेमोक्रेट्स, और एक कौन सी है? रिपब्लिक। अब यूके में कौन सी दो पॉलिटिकल पार्टीज हैं बताओ? यूके के अंदर भी तो दो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, बताओ, ठीक है ना। चलो, तो सेवरल पॉलिटिकल पार्टीज कंप्लीट करने लग जाए कि अगर आपके पास में कई दल जो है सत्ता के लिए स्पर्धा करे, प्रतिस्पर्धा करे, है ना, and more than two political party has reasonable chance of coming to the power either of their own strength और ऑन द अलायंस, और उसमें से दो ऐसे दल हो जाए जो खुद से सत्ता में आ जाए या फिर कोई गठबंधन अलायंस बना के आ जाए, then we call it a multi party system. उसको क्या कहते हैं हम लोग? बहुदलीय प्रणाली कहते हैं। तो हमारे भारत में क्या है? बहुदलीय प्रणाली है आपके पास में, यस और नो। सो इस प्रकार हमारे भारत में एक बहुदलीय प्रणाली है, मल्टी पार्टी सिस्टम है। It is formed by various parties, कई कार साथ में आकर के कॉलिशन बना सकती है। जैसे अब हम कहते हैं कि सर सत्ता में इलेक्शन में जीतने के लिए बेसिकली हमको लोकसभा में क्या चाहिए होगा?
मेजॉरिटी। मेजॉरिटी का क्या मतलब हुआ आपके पास में सर? ऑलमोस्ट जो है सबसे ज्यादा सीट्स हमारे पास हो। मैं ये मान लूं क्या 50% प्लस वन, 50% प्लस वन, यस और नो, यस और नो। पर अगर ऐसा हो कि सर यहां पे जब इलेक्शन हुआ तो तीन पॉलिटिकल पार्टीज को 30-30% सीटें मिल गई, है ना। अब कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के पास में स्पष्ट जो है ए, बी और सी पॉलिटिकल पार्टी तीनों के पास 1/3 है, उनके पास में स्पष्ट क्या नहीं है, क्लियर मेजॉरिटी नहीं है, 51% किसी के पास में भी नहीं है। तो ऐसे में यह अकेले से सरकार नहीं बना सकता। जब ये जाएगा ये दोनों विपक्ष में वोट दे देंगे, बोले तुम्हारी मेजॉरिटी है ही नहीं, तो ये सरकार नहीं बना पाएगा, इसको प्रेसिडेंट अलाउ नहीं करेगा। तो यहां पे फिर क्या होता है, ऐसे दो पॉलिटिकल पार्टी साथ में आते हैं और यहां पे एक गठबंधन बनाते हैं जिसके उनके नंबर जो है वह मेजॉरिटी में आ जाते हैं, ठीक है ना, 50 प्लस 1 हो जाते हैं। अब ये 66% हो गया। अब जब ये जाकर के इलेक्शन, अ, अ, लोकसभा के अंदर कहेंगे हमारी सरकार बनेगी, हमारा गठबंधन होगा, हमारा अलायंस लड़ेगा, तो बिल्कुल बना सकते हैं यहाँ पे। फिर ये अपना एक पॉलिटिकल लीडर अपॉइंट कर देंगे, जैसे यूपीए यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, जैसे बीजेपी वाला नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, यस और नो, यस और नो, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। अच्छा, इन सब चीजों से होगा क्या <clears throat> कि सर अकेला चना बाहर नहीं फोड़ सकता था, पर अगर ये दोनों साथ में आ गए तो अब इनके नंबर्स कंप्लीट हो रहे हैं, ये सरकार बनाने में सक्षम है। देखो बीजेपी यह ट्रिक्स कई जगह पे खेलती है। कैसे? कई कंट्री, कई स्टेट्स में जाकर के देखोगे बीजेपी को मेजॉरिटी नहीं है, पर वहां बीजेपी की क्या है, सरकार है। अब पता चला कैसे बनती है सरकार बीजेपी की, है? अमित शाह को हम कहते हैं चाणक्य, वो चाणक्य कहां से आया है? अलायंस सिस्टम, क्योंकि उसको एग्जैक्ट पता है कहां से कौन आएगा, कैसे आएगा, साम दाम दंड भेद, आइडियोलॉजी, बुद्धि, हर चीज लगाता है वो आदमी, ठीक है ना। कुल उसका टारगेट क्या है, fifty plus one, fifty percent plus one. So क्या ये याद रख सकते हैं? सो कई पार्टी साथ में आकर के कॉलिशन बना सकती हैं, अलायंस बना सकती हैं, जिसको गठबंधन कहा जा सकता है, और मल्टी पार्टी सिस्टम में वो साथ में आती हैं, कंटेस्ट करती है इलेक्शन भी, तो इसको अलायंस कहा जाता है आपके पास में। तो कॉलिशन कब बनता है आपके पास में, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। कॉलिजन और अलायंस में क्या डिफरेंस है? बहुदलीय प्रणाली में सरकार गठबंधन में एक साथ अगर आए जाए तो उसको बेसिकली हमने क्या कह दिया आपके पास में, गठबंधन कह दिया आपके पास में, है ना, आपके पास में। और विभिन्न दलों द्वारा बनाई जाती है। जब बहुदलीय प्रणाली में कई दल चुनाव लड़ने, सत्ता हासिल करने के लिए हाथ मिला देते हैं तो इसको गठबंधन मोर्चा भी कहते हैं, है ना। इलेक्शन लड़ने से पहले की बात है आपके पास में, है ना, आपके पास में चुनाव लड़ने के लिए, चुनाव से पहले हमने कह दिया, ये नहीं कि सर जीतने के बाद में हम साथ में आए, जीतने के बाद में मैंने इस बी पार्टी को साथ में लिया या इस सी को साथ में लिया ना, हाँ, जीतने से पहले ही कह दिया कि ए और बी दोनों मिलकर के सरकार चलाएंगे।
दोनों मिलके इलेक्शन लड़ेंगे। यस और नो? तो ये चीज समझ में आई, कॉलिशन और अलायंस समझ में आया ना? National democratic alliance BJP lead करती है आपके पास में, है ना? यूपीए को लीड करती है इंडियन नेशनल कांग्रेस आईएनसी। तो यहाँ पे आपका होमवर्क है यूपीए और एनडीए के अंदर कौन-कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज है, इसकी लिस्ट बना के दोगे। क्या दोगे? लिस्ट बनाओगे नोट्स के अंदर, यूपीए कब बना, एनडीए कब बना, कितनी सरकार रही, कब ये विपक्ष में रहा, कौन-कौन सी मुख्य पॉलिटिकल पार्टीज है इनके अंतर्गत और कौन लीड करता है, कौन इनका नेतृत्व करता है। पहले इनकी हिंदी की आपको आनी चाहिए proper full length. United Progressive Alliance, National Democratic Alliance Hindi में क्या कहेंगे, कौन लीड करता है, कब बना था, है ना, अभी क्या परिस्थिति है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो मल्टी पार्टी सिस्टम में बेसिकली हमको जो है काफी मैसी लगता है ना, तो and leads to the political instability in the countries as well. जैसे यूपीए की जब सरकार थी, है ना, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस की जब सरकार बनी थी वर्ष 2003 से 2008 तक, इस वर्ष में बेसिकली क्या था, हमारे मनमोहन सिंह जी जो थे हमारे भारत के प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे। और मनमोहन सिंह साहब की प्राइम मिनिस्टरशिप के अंदर बेसिकली आपको पता होगा तो आपके पास में सिविल न्यूक्लियर डील हुई थी। क्या हुई थी दोस्तों? सिविल न्यूक्लियर डील हुई थी। उस वक्त जो है यूएसए के बराक ओबामा प्रेसिडेंट हुआ करते थे और वह भारत आते हैं और इंडिया के क्रेडेंशियल्स को देखते हुए कि पीसफुल पर्पसेस के लिए, डेटरेंस के लिए यूज कर रहा है, सिविल न्यूक्लियर डील भारत के साथ साइन की जाती है। इंडिया की एनर्जी नीड्स को कंप्लीट करने के लिए, एनर्जी सिक्योरिटी के लिए बहुत बड़ी बात थी। पर उस वक्त हमारा जो लेफ्ट हुआ करता था, हमारे जो वामपंथ हुआ करते थे, जो हमारे लिबरल पॉलिटिकल पार्टीज हुआ करती थी, है ना, वो मना करती थी। कम्युनिस्ट पार्टी क्या कहती थी? Communist Party of India CPI M कहती थी कि सर हमने, हम क्या हैं, सीपीआई वॉज पार्ट जो फेवर कर रही थी इस अलायंस के अंदर थी। बोले अगर ऐसा हुआ कि बराक ओबामा के साथ में आपने ये डील साइन कर ली तो हम क्या कर लेंगे, इस अलायंस से बाहर आ जाएँगे। और ये अलायंस टूटा तो क्या 50% से कम सीट नंबर होते ही बेसिकली यहाँ पे ये सरकार टूट जाएगी? हाँ टूट जाएगी। तो सरकार को हिलाने की कोशिश भी की गई थी। तो अब इस लाइन को वापस पढ़ो कि जो मल्टी पार्टी सिस्टम है, जहाँ अलायंस है, जहाँ कोलिशन है, जहाँ गठबंधन है, ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी साथ में आकर के सरकारें बनाती है, वह मैसी और इंस्टेबल रहता है आपके पास में, वो अक्सर बहुत ही गंदा और अस्थिर नजर आता है। Two G, three G, Colgate, spectrum घोटाला है कि नहीं गंदगी अपने आप में? हाँ, क्या अस्थिर था या नहीं था? हाँ, मनमोहन सिंह जी बेचारे बहुत ही सीधे आदमी, बहुत ही इंटेलिजेंट आदमी, पर करे क्या, फंसे हुए, रजिया गुंडों में फंस गई। What to do over there, you can not help it, you can not help it, right. तो यहाँ पे परिस्थितियाँ ही ऐसी हो जाती है कि आप एक दल को खुश करने के लिए कुछ करेंगे तो दूसरा नाराज हो जाएगा, दूसरे के लिए कुछ करेंगे तो पहला नाराज हो जाएगा, और दोनों के लिए कुछ नहीं किया तो जनता नाराज हो गई, और जनता नाराज हो गई तो अगले साल आएँगे कि नहीं आएँगे। तो उनको सरकारें भी चलानी है, ग्रैंड अलायंस भी बनाना है, मतलब एक तरीके से ज्वाइंट फैमिली चलाने से भी टफ काम होता है सरकार चलाना गठबंधन में। आज बीजेपी चला पा रही है तो रीजन क्या है? रीजन क्या है कि बीजेपी के पास में ऑलरेडी 50% से ज्यादा नंबर है, तो बाकी के लोग जो 15-20% उसके साथ में जुड़े हुए वो है या नहीं है फर्क नहीं पड़ता।
फर्क नहीं पड़ता हमारे पास में, हाँ या ना? इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता है, तो क्या कर लेगा तू, दो चार पांच लोग चले जाएंगे तो वो बीजेपी बोलते आराम से चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं। अभी पिछले दस सालों में ऐसा हुआ क्या कि कभी भी मोदी जी को बेसिकली इस तरीके से बात करनी पड़ी हो, हाथ जोड़ के बात करनी पड़ी हो? नहीं। उस वक्त तो सीपीआई के लीडर्स सामने आकर के बोलते थे हम सरकार गिरा रहे हैं कल, हम कल अपना सपोर्ट वापस दे रहे हैं यूपीए से। आज आकर के कोई बोल जाए यूपी एनडीए के खिलाफ, समझ रहे हो, पॉसिबल ही नहीं है वो। क्यों नहीं पॉसिबल है? क्योंकि एनडीए ऑलरेडी 50% वन में, तो जब आप मेजोरिटी में खुद से नहीं है तो दूसरों पर डिपेंड रहना पड़ता है। आज एनडीए दूसरों को साथ में लेकर चल रहा है क्योंकि ऑलरेडी 50% बेंचमार्क खुद ने कंप्लीट कर लिया लोकसभा में, तो लोकसभा में कोई हिला नहीं सकता आपके पास में इनको, राइट। तो क्या ये सारी चीजें समझ में आ रही है? तो इंडिया में धीरे धीरे मल्टी पार्टी सिस्टम जो इवॉल्व हुआ है, बिकॉज सोशल और ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी भारत में काफी रही, तो हर स्टेट की अलग आवश्यकता थी। महाराष्ट्र की, गुजरात की, पंजाब की, तमिलनाडु की, आंध्रा की, केरला की, हर जगह अलग अलग आइडियोलॉजी, अलग अलग विचारधारा, अलग अलग शिक्षित वर्ग और अलग अलग उनकी डिमांड्स, और उन डिमांड्स के ऊपर अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज बनी। तो हमारे भारत में क्या मल्टीपल पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम क्यों बना? क्योंकि डाइवर्स कंट्री है और एक पॉलिटिकल पार्टी उन सभी डाइवर्स कंट्री की नीड्स को पूरा नहीं कर सकती। तो सर शुरुआत में कांग्रेस खाली अकेली थी, हाँ, क्योंकि वह आजादी के संगठन को एक करने के लिए एक पॉलिटिकल मोर्चा, पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म दिया गया था, ए ओ ह्यूम, याद है आपको? ए ओ ह्यूम 1885 में कांग्रेस का गठन करते हैं, जो एक्स सिविल सर्वेंट थे ब्रिटेन के, राइट। तो कांग्रेस एक सेफ्टी वॉल थ्योरी के द्वारा बनाया गया था, जो अठारह से बेसिकली जो है पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस को, एजिटेशंस को और अंग्रेजों के खिलाफ जो अलग अलग मोर्चे ना खुल जाए, एक ही जगह पे गर्म दल और नरम दल दोनों बैठ के बात करते थे। समझ में आई बात आपके पास में? तो धीरे धीरे भारत में आजादी के बाद में डाइवर्सिटी थी। अब कांग्रेस के खिलाफ भी कई पॉलिटिकल पार्टी, शुरुआत के बीस तीस साल तो फिर भी कांग्रेस का ही वर्चस्व रहा, उन्नीस सौ सैंतालीस से सत्तावन से सड़सठ से सतहत्तर तक। और जैसे ही अस्सी का दशक आता है उसके बाद में पॉलिटिकल पार्टीज में विभाजन, कांग्रेस के दो तीन टुकड़े अलग अलग हुए, फिर और नए नए पॉलिटिकल पक्ष आपके सामने आए उत्तर भारत में, दक्षिण भारत में, और ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटीज को देखते हुए, सोशल डाइवर्सिटी को देखते हुए काफी सारे पॉलिटिकल पार्टी साथ में आए। In such a large country is not easily absorbed by the two और थ्री पॉलिटिकल पार्टी। तो दो तीन पॉलिटिकल पार्टी पूरा देश चला सके ये पॉसिबल ही नहीं है, इतना बड़ा देश है हमारा, ठीक है। सो कई बहुदलीय प्रणालियां यहाँ पे विकसित हुई हैं हमारी सामाजिक भौगोलिक विविधताओं को देखते हुए, और कई नेशनल पार्टीज भी है हमारे पास में, है ना। <clears throat> Every party in the country has to register with the Election Commission of India. वह निर्वाचन आयोग के साथ में अपना पंजीकरण करवाना होगा उसको। अब आयोग जो होगा वो सभी पॉलिटिकल पार्टीज को समान मान के चलेगा, आपके पास बड़ी है या छोटी है, ठीक है ना। It offers some special facilities, और उनको लार्ज और एस्टेब्लिश पार्टीज को बड़ी फैसिलिटीज देता है आपके पास में। These parties are given the unique symbol. <clears throat> अब आप पूरे भारत में इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, पूरे भारत में इलेक्शन लड़ना चाहते हैं तो बीजेपी दिल्ली में इलेक्शन लड़ रही है फूल के साथ में, साउथ में इलेक्शन लड़ रही है गुलाब के फूल के साथ में, राजस्थान में लड़ रही है गेंदे के फूल के साथ में। बोले तो ये तो गलत हो गया। अच्छा इस बार गेंदे का फूल राजस्थान में है, अगली बार अगर कांग्रेस का हुआ गेंदे का फूल राजस्थान में तो लोग कंफ्यूज हो जाएंगे किसको देखा है वोट है। तो बोले यार नेशनल पॉलिटिकल पार्टी है ना, तो पूरे कंट्री के अंदर नॉर्थ साउथ वेस्ट हो चाहे ईस्ट हो, यह एक ही एक ही बेसिकली क्या होना चाहिए, इनका सिंबल्स होना चाहिए, इनका एक ही सिंबल होना चाहिए। तो इनको स्पेशल यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे सिंबल्स वगैरह दिए जाते हैं ताकि कंफ्यूजन कम हो, क्योंकि इनको खाली एक ही राज्य में तो इलेक्शन नहीं लड़ना है ना, इनको तो कई राज्यों में इलेक्शन लड़ना है, नॉर्थ ईस्ट में, साउथ में, है ना, वेस्ट में, सब जगह इलेक्शन लड़ना है आपके पास में। तो यूनिक सिंबल दिया जाता है, अनोखा चिन्ह दिया जाता है इन पार्टीज को। दे गेट द प्रिविलेजेस, उनको कुछ विशेष अधिकार प्रिविलेजेस दी जाती है, कुछ सुविधाएं दी जाती है आपके पास में चुनाव आयोग द्वारा। जब उनको मान्यता मिलती है तो उसके साथ में ही उनको बोला जाता है, क्या जाता है, that is why these parties are called the recognised political party. क्योंकि चुनाव आयोग किसको मानता है? आपने कल की तारीख में एक पॉलिटिकल पार्टी बना दी है ना, एक बच्चा भी आपने देखा होगा बीच में ट्रेंडिंग में चल रहा था, कलेक्टर ऑफिस के बाहर बैठ करके धरने पे बैठ जाता कि स्कूल में बहुत ज्यादा होमवर्क दे रहे हैं <laughs> तो होमवर्क नहीं देना है बोल करके। <coughs> अच्छा ऐसे बच्चे के साथ में और कई और अनेक बच्चे साथ में जुड़ गए तो एक नई बेसिकली जो ऑल इंडिया क्या है, ऑल इंडिया बुद्धू बच्चा समिति करके <laughs> नई पॉलिटिकल पार्टी आप बना दो क्या सर होमवर्क नहीं होना चाहिए, क्लास में पढ़ाई भी नहीं होना चाहिए, टीचर डंडा नहीं मारेगा, क्लास में जाते टीचर पंखा करेगा हमको तो खाली है, आओ तुम्हारी सेवा करें हम। <laughs> तो ऐसी ऑल इंडिया बुद्धू बच्चा समिति आपने बनाई, बोले हमारा नेता कैसा हो, रिंकू भैया जैसा हो, दसवीं में दस बार फेल <laughs> रिंकू भैया जैसा हो। अब तुम्हें लग रहा है कि हम पॉलिटिकल पार्टी में है, ये हमारे भारत का भावी भविष्य है, पर क्या इलेक्शन कमीशन ने इसको रजिस्टर किया एज अ स्टेट पार्टी या नेशनल पार्टी? अगर नहीं किया तो ये रिकॉग्नाइज्ड नहीं है। तो आपने बीजेपी बनाई, आम आदमी पार्टी बनाई, कांग्रेस बनाई, पर जब तक इलेक्शन कमीशन आपको रिकॉग्नाइज नहीं करता, रजिस्टर नहीं करता, उसका पंजीकरण नहीं होता, तब तक आप रिकॉग्नाइज नहीं है, तब तक आप मान्य राष्ट्रीय पार्टी नहीं है, राइट। रिकॉग्निशन मिलना जरूरी है, रिकॉग्निशन मिलेगा तो यहां पे सिंबल मिलेगा, तो यहां पे जो है आपको अन्य स्पेशल सुविधाएं प्रिविलेजेस दी जाएगी। अदरवाइज बैठे रहो कलेक्टर ऑफिस के बाहर, होमवर्क तो करना पड़ेगा <laughs> नहीं करोगे दूसरे दिन हम ही धुनाई कर देंगे क्लास में। <laughs> चलो, so election commission has laid down detail criteria, क्या क्या होना चाहिए, कितने वोट मिलने चाहिए, कितनी सीट मिलनी चाहिए हर पार्टी को, तब जाके मैं उसको रिकॉग्नाइज करूंगा, है ना। एक पॉलिटिकल पार्टी को कि भाई अच्छा तुम पॉलिटिकल पार्टी हो, हाँ हम पॉलिटिकल पार्टी, क्या किया तुमने, वो पंचायत में लड़े थे हम लोग, अच्छा कितनी सीट आई तुम्हारी, अच्छा स्टेट पार्टी में लड़े, एमएलए के इलेक्शन में लड़े, अच्छा तुम्हारी कितनी सीट थी, तुम्हें कितने वोट आए थे बताओ तो मेरे को। पूरे राजस्थान में सपोज दो करोड़ वोट है, तुमको कितने वोट पड़े? आ, सर हम लोग को तीन वोट पड़े थे।
हम तीनों ने वोट किया था हमारी पॉलिटिकल पार्टी के लिए, है? क्या बात कर रहे हो? बोले जाओ घर जाओ, मैं नहीं रिकॉग्नाइज कर रहा, तुम नॉन सीरियस हो। क्या हो? ऐसे लोगों की जमानत जब्त कर देता है। ये जो पैसा बेसिकली यहाँ पे जमानत के रूप में दिया जाता है, पहले अगर हम नहीं जीते या इतने परसेंट वोट नहीं आए तो हमारा पैसा तुम रख लेना। इलेक्शन पॉलिटिकल पार्टीज, हाँ, इलेक्शन कमीशन के पास में तुमको पहले जमानत जब्त करनी होती है, बॉन्ड भरना होता है। क्यों? नॉन सीरियस कैंडिडेट, ऐसे नॉन सीरियस कैंडिडेट आ जाए आपके पास में, है ना, आपके इनकी जगह कोई दूसरा भी हो सकता है आपके पास में। कल की तारीख में ऑल इंडिया बहुत होशियार सब, बच्चा समिति है ना, यहाँ पे तो बुद्धू बच्चा समिति है, यहाँ पे होशियार बच्चा समिति है। वो कहे सर बहुत ही कम पढ़ाया जाता है, मात्र आठ घंटे की क्लास और दस घंटे का होमवर्क है। बोले खाली टाइम में जिंदगी में कुछ करने को नहीं है, हमारे को इवनिंग में नाइट में हर जगह पे होमवर्क चाहिए होगा सर। तो हो सकता है ऐसी भी कोई पॉलिटिकल पार्टी आ जाए। अब ऐसी नॉन सीरियस पॉलिटिकल पार्टी जब आना शुरू हो जाए, बुद्धू बच्चा समिति, समझदार बच्चा समिति, अच्छा बच्चा समिति है, <laughs> तो अब ऐसे ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज को बेसिकली डिस्करेज करना है। तो इलेक्शन कमीशन कहेगा ये कुछ नहीं है, तीन वोट इसके पड़ेंगे, दो वोट इसके पड़ेंगे, है ना। तो बोले ऐसे लोगों को डिस्करेज करना है तो क्या करेंगे? तो इनके लिए कुछ मापदंड रख लिए कि लाओ तुम इलेक्शन लड़ो, कोई बात नहीं, हम तुम्हें सारी सुविधाएं देंगे, तुम्हें अलाउ भी करेंगे। क्योंकि भारत में क्या है, डेमोक्रेसी का मतलब ही है पॉलिटिकल डिवीजन, पॉलिटिकली डिवाइडेड है कि हमारा एजुकेशन मिनिस्टर, हमारी स्कूल व्यवस्था सही नहीं है, हमको इतना होमवर्क दिया जा रहा है, जबकि इसके ठीक विपरीत किसी की पॉलिसीज है कि सर होमवर्क बहुत कम दिया जा रहा है, क्लासेस में पढ़ाया नहीं जा रहा है, तो हम आएंगे तो हम ऐसा एजुकेशन सिस्टम लेकर आएंगे। इनकी नीति, इनका मैनिफेस्टो अलग ही बात कर रहा है। पर ऐसे लोगों को डिस्करेज करना भी तो जरूरी है। ऐसे तो हर गली के अंदर दस पॉलिटिकल पार्टी खोल के खड़े हो जाएंगे लोग। तो हमें बेसिकली क्या करना है, इनको हतोत्साहित करना है। तो कहेंगे ठीक है आ जाओ लड़ लो इलेक्शन, पर अगर नहीं लड़ पाए तुम्हारी जमानत जब्त कर देंगे, जो बीस तीस चालीस पचास हजार रुपए जो बॉन्ड में जमा कराते हो इलेक्शन पास, है ना। अच्छा अब जमानत जब्त हो गई, बोले तीन बच्चे बोले तेरी पॉकेट मनी, तेरी पॉकेट मनी, पांच पांच हजार इकट्ठा करके पंद्रह हजार जमा तो करा दिया, अब हार गए, इलेक्शन कमीशन में रख भी लिया। अगली बार ये खड़े होंगे तो लोग क्या कहेंगे इनको? ये कहेंगे हमें वोट दिलवाना चिंकू भैया, रिंकू भैया, मिंटू भैया। बोले क्यों? कि हम तुम्हारा, जैसे कहते हैं ना किसानों का क्या कहते हैं, तुम्हारा ऋण माफी कर देंगे, हैं, कृषि ऋण माफी कर देंगे। बोले हम तुम्हारा होमवर्क माफ करवा देंगे। <laughs> क्या बोला चिंटू भैया? बोले ठीक है मेरा वोट तुम्हारे साथ में है, ठीक है ना। अब ऐसे लोग जब भी अगली बार जाएंगे पांच साल बाद में कि वो तुम्हारा होमवर्क बंद करा देंगे, तुम्हारे संडे के अलावा Monday Tuesday Wednesday Thursday चार संडे होंगे आपकी, है ना, हफ्ते में तीन ही दिन पढ़ाई होगी, चार दिन छुट्टी होगी, क्या बात कर रहे हो, हैं। तब यहाँ पे रिंकू भैया पूछेंगे उनसे, देखो चिंकू भैया पिछली बार तुम्हारी जमानत जब्त हो गई थी, है, इस बार पता नहीं होगा कि नहीं होगा, रहने दो, हम तुम्हें वोट नहीं कर रहे। तो ये थोड़ा डिस्करेज हो जाएंगे। तो पॉलिटिकल पार्टी से ये बेसिकली क्यों लिया जाता है, उनको रिकॉग्निशन क्यों दिया जाता है, उनका कुछ वोट का क्राइटेरिया क्यों रखा जाता है, ताकि उनकी सीरियसनेस, उनका औहदा, उनका दर्जा पता चले हमको, हाँ ये कुछ लेवल है इनका।
ये ऐसा सोशल डिवीजन है, पॉलिटिकल डिवीजन है जो वाकई में लोगों के बीच में कुछ संख्या बल रखता है, लोग वाकई इनसे जुड़े हुए हैं। हाँ, अब ऐसे लोगों का ठीक है। अगर सोचो सौ में से अगर दो चार पांच परसेंट भी अगर उनको वोट पड़ रहे हैं, मतलब कुछ मुद्दा है, कुछ है इनके पास में, मुद्दे की बात है। अगर <laughs> तीन ही लोग हैं, तीन ही वोट पड़ रहे, तीन में भी दो ही वोट पड़ रहे, बोले मेरे को तो पैसे पे लेके आए थे, पैसे ही नहीं दिए, मैंने वोट ही नहीं दिया, <laughs> दूसरे को वोट दे दिया है। तो ऐसे भी हो सकते हैं कई बार, ऐसे भी हो सकते कि नहीं हो सकते। हमारे गांव में एक बार सरपंच साहब के इलेक्शन हुए, उसके अंदर उसकी फैमिली में पचास लोग सरपंच की जॉइंट फैमिली में हैं, उनको वोट पड़े तीस, बोले घर के अंदर बीस गद्दार <laughs> घर में बीस गद्दार बैठे हुए थे भाई साहब के, तो, तो अगली बार वापस सरपंच नहीं बन पाए आपके पास में। तो जोक्स अपार्ट, क्या समझ में आ रहा है पार्टीज क्या है? हम्म, चलो, सो रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टीज पता चला आपके पास में। कोई भी पार्टी को कम से कम छह परसेंट, कितना बच्चा, सिक्स परसेंट टोटल वोट जो है ना इलेक्शन के अंदर, लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर चाहिए होगा जब एमएलए का एग्जाम होगा आपके पास में, और कम से कम दो सीट्स चाहिए होगी। तो मतलब सौ अगर वोट पड़े हैं तो उसको कितना चाहिए होगा बच्चा कि सर उसको सिक्स वोट उसके फेवर में आए हो, है ना। और अगर आपके पास में सपोज जितनी भी सीट है, दो सीट उसके पास में आई हो, क्या आई हो, दो सीट्स। अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ये करने में सफल हो गई तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारत का निर्वाचन आयोग, उससे क्या देगा, रिकॉग्नाइज स्टेट पॉलिटिकल पार्टी का तमका देगा, उसको एक यूनिक सिंबल और कई प्रिविलेज, विशेष अधिकार देगा कि हाँ सीरियस हो, सौ में से छह लोग तुम्हें सुन रहे हैं, तुम्हारी दो सीट भी है, बधाई हो, है। So these party secure at least six percent of the total votes in the Lok Sabha. अब मैं एमएलए नहीं, मैं एमपी लेवल की बात कर रहा हूं, मैं स्टेट पॉलिटिकल पार्टी नहीं, मैं नेशनल पार्टीज की बात कर रहा हूं। तो नेशनल पॉलिटिकल पार्टी कौन सी होगी? लोकसभा के अंदर छह परसेंट आपको क्या मिल रहे हैं, एटलीस्ट छह परसेंट टोटल वोट्स मिल रहे हैं आपके पास में, है ना। फोर स्टेट में, मतलब चार राज्यों के अंदर कम से कम आपने जो है चार सीटें जीती हैं, चार राज्यों में चार सीटें जीती हैं लोकसभा के इलेक्शन के अंदर, तो आप पॉलिटिकल पार्टी हो नेशनल लेवल के, क्या हो, तो आप नेशनल पार्टी हो आपके पास में। समझ में आया? तो यहां पे क्या था, जिस राज्य में लड़ रहे हो एमएलए के लिए वहां छह परसेंट वोट, टोटल वोट का छह परसेंट है आपके हाथ में, और दो एमएलए की सीट आपके पास में। और नेशनल पार्टी बनना है तो क्या मतलब हुआ, मतलब सर मैं खाली राजस्थान में ही जनरल इलेक्शन या लोकसभा इलेक्शन ही लड़ रहा हूं, मैं गुजरात, एमपी, महाराष्ट्र, है ना, छत्तीसगढ़, कई जगह पे लड़ रहा हूं। और जब मैं दस पंद्रह स्टेट में लड़ रहा हूं, उनमें से चार राज्यों में सर मैंने छह परसेंट, है ना, चार राज्यों के सोचो सपोज जो जितने भी वोट पड़ते हैं लाख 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 करके छह लाख, अब छह लाख का छह परसेंट मतलब छत्तीस हजार वोट मेरे को पड़े हैं सर टोटल। प्लस मेरे को सर यहां पे बेसिकली क्या है, हर राज्य में मैंने चार चार सीटें भी लोकसभा की सीट लेके आया हूं मैं। हाँ, अब ऐसा मुद्दा है तो आओ तो हम तुम्हें नेशनल पॉलिटिकल पार्टी का दर्जा देते हैं, पूरे भारत में अब तुम्हारा एक सिंबल होगा, एक चिन्ह होगा, ठीक है ना। समझ में आई बात आपको? चार राज्यों में वो थोड़ा सीरियसनेस के साथ समझ में आएगा तो भारत को भी समझ में आएगा उसको, ठीक है।
कैसे मान्यता मिली राज्य को? छह परसेंट वोट और दो एमएलए सीट, ये स्टेट पॉलिटिकल पार्टी का क्राइटेरिया है। और नेशनल पॉलिटिकल पार्टी का क्या क्राइटेरिया है आपके पास में? छह percent total votes Lok Sabha election में मिले, या और आपके पास में आ, आ, क्या है आपके पास में फोर स्टेट्स के अंदर आपके पास में क्या हो आ, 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 और assembly election in the four states and wins at least four seats in the Lok Sabha, है ना। तो अगर आप चार राज्यों के अंदर चार यहाँ पे सीट्स लेके आ रहे हैं तो यहाँ पे बात बनने वाली है, ठीक है। चलो यहाँ पे चार राज्यों के अंदर नहीं है, यहाँ पे ओवरऑल ही चार सीट ही बोला गया है ना। Six percent vote in the six percent vote हर राज्य के अंदर छह छह परसेंट वोट मिल रहे हैं, प्लस लोकसभा में चार सीट है तुम्हारी, ये याद रखना, हर राज्य में चार सीट नहीं है, ठीक है। चलो ये करेक्शन था आपका एक। चलो नेशनल और रीजनल पार्टीज पता चली। अब इसको पूरे नेशन के अंदर खुद का एक यूनिक सिंबल है। क्यों है इनका यूनिक सिंबल? क्योंकि टोटल छह परसेंट वोट और चार सीट लेके आ गए। इनको अपने राज्य अपने रीजन के अंदर बेसिकली क्या दिया गया है, यहाँ पे स्टेटल एक यूनिक सिंबल दिया गया है और स्पेशल राइट दिए गए। क्यों? क्योंकि इन्होंने अपने स्टेट के अंदर बेसिकली कितना छह परसेंट छह परसेंट टोटल वोट इनको मिले हैं और दो एमएलए की सीट इनको मिली है। समझ में आई बात आपको? हाँ, तो डिफरेंस समझ में आया? ऐसी कुछ पॉलिटिकल पार्टीज है जिनके बारे में आपको बुक में दिया गया है, जो कि बेसिक सी जानकारी है, आपको इनको जानना चाहिए। पर मैं ये मानता हूं कि यह कुछ फैक्चुअल सी इंफॉर्मेशन है, जैसे तृणमूल कब बनी थी आपके पास में, इसका सिंबल में क्या है, घास है न फ्लावर है न, है ना। पॉलिटिकल पार्टीज वेस्ट बंगाल में थी न, है ना, पावर में थी न, कहाँ कहाँ राज्यों में रही। तो ये काफी सारी चीजें फैक्चुअल है और जो बेसिकली बच्चा खुद से जान सकता है, मतलब इसको मेरे को एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। A for apple B for boy है, इसको समझा जा सकता है। बहुजन समाजवादी पार्टी का भाई आपके पास में क्या क्या इनके मुद्दे रहे थे, ठीक है ना। और <clears throat> भारतीय जनता पार्टी 1980 के अंदर बनी है, अर्स्टवाइल जो पहले भारतीय जनसंघ था आपके पास में, श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने बनाया था 1951 में, यही आगे जाकर के बेसिकली बीजेपी बनता है आपके पास में, ठीक है। और यहाँ पे ये क्या करना चाहती है, मॉडर्न इंडिया बनाना चाह रही है, एंशिएंट कल्चर और वैल्यूज को लाना चाह रही है। दीनदयाल उपाध्याय की जो आइडियोलॉजी इंटीग्रल ह्यूमनिज्म या फिर अंत्योदय है ना, इसलिए देखो कई स्कीम्स का नाम आप बीजेपी देखो क्या रखती है, अंत्योदय अन्न योजना। क्यों रख रही है? दीनदयाल उपाध्याय के इंटीग्रल ह्यूमनिज्म को आगे लाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे। एकात्म मानववाद है ना, तो एकात्म मानववाद क्या है ये पता चला आप। तो तुम अगर यूपी और बिहार की पॉलिटिक्स में <laughs> इंटरेस्टेड हो तो यहाँ पे ये सारी चीजें तुम्हें पता होनी चाहिए। कल्चरल नेशनलिज्म, हिंदुत्व की यहाँ पे बात की जाती है, क्या अवधारणाएं हैं इनकी, है ना। सीपीआई कब बना था, आजादी के पहले 1925 में। सेकुलरिज्म, डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी, लेनिनिज्म की बात कर रहा है आपके पास में, है ना। यहाँ पे ये अलगाववाद, सांप्रदायिकता की ताकतों का विरोध करता है, फला फला काफी सारी चीजें और है आपके पास में से। और सीपीआई फिर टूट के इसका एक अलग भाग बन जाता है उन्नीस सौ चौसठ में, 1964 में सीपीआई एम, है ना, माओइस्ट।
कहाँ कहाँ किस किस राज्य में इसकी प्रेजेंस है आपके पास में, वर्किंग क्लास फार्मर्स और गरीबों को साथ लेके चलता है। फिर जो 1964 में सीपीआई का अलग टुकड़ा बना, सीपीआईएम, ये अलग से पॉलिटिकल पार्टी है, सोशलिज्म, सेकुलरिज्म, डेमोक्रेसी में विश्वास रखती है आपके पास में ये, ठीक है ना। और ये कहती है आपके पास में ऑब्जेक्टिव है सोशो इकोनॉमिक जस्टिस। क्या कहती है आपके पास में? सामाजिक और आर्थिक न्याय दिलाएँगे हम आपको। <laughs> हमारी नेशनल कांग्रेस क्या करती है नाइनटीन एटीन एटी फाइव में कब बनाई गई थी? 1885 में ए ओ ह्यूम ने बनाई थी आपके पास में, ठीक है ना। काफी आज इसमें विभाजन हो चुके हैं, पर फिर भी आज भी ये डोमिनेंट रोल प्ले करती है भारत की पॉलिटिक्स में, राइट। नेहरू जी की शुरुआती लीडरशिप थी आपके पास में ना, और ये सेंट्रिस्ट है पॉलिटिकल पार्टी। एनसीपी 1991 में, 1999 में कांग्रेस से अलग होकर के एनसीपी बनाई गई, है ना। सोशल जस्टिस, फेडरलिज्म, सेकुलरिज्म की गांधी की बात करते हैं ये भी। दैट्स इट. अभी तक हमने जो है पावर शेयरिंग, फेडरलिज्म क्या है, democracy, diversity, gender, religion, caste, power struggle movements क्या है, पॉलिटिकल पार्टीज किस तरीके से काम करती हैं, क्या होती हैं। फिर हमने आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी और चैलेंजेस पढ़ने हैं, है ना। बहुत ही ब्रीफली एग्जाम के दृष्टिकोण से आइए इनकी जानकारी लेते हैं। प्लीज नोट्स बनाते साथ में चलिएगा। डेमोक्रेसी क्या है, <clears throat> उसका रोल क्या है, उसका आउटकम क्या है, उससे हमने क्या सकारात्मक चीजें और क्या नकारात्मक चीजें हमको इससे मिली है, वो जानने की कोशिश करते हैं। सो डेमोक्रेसी बेटर है, क्यों है वह बेटर, क्यों है वह बेहतर? वह बिकॉज ये प्रमोट करती है समानता को कि सर सभी नागरिक समान रहे, सभी को बेसिकली वह डिग्निटी, गरिमा देती है, है ना, और सभी को बेसिकली वो quality of the decision making देती है कि सभी व्यक्ति अपने निर्णय लेने की गुणवत्ता को सुधार कर सकते हैं आपके पास में। और एक मेथड देती है कि कभी कंफ्लिक्ट होता है, कभी आपके पास में संघर्ष होता है लोगों में, तो वो किस तरीके से उसको रिजॉल्व कर सकते हैं और किस तरीके से आपके पास में अगर कोई गलतियाँ हो चुकी हैं तो उनको ठीक किया जा सकता है, राइट। क्या डेमोक्रेसी के अलावा कहीं जगह पे दूसरी और जगह पे ये सारी चीजें संभव हैं बेटा? It's not quite possible. So democracy produces a government that is accountable to the citizens. किसके लिए अकाउंटेबल है दोस्तों ये? सिटीजन्स के लिए, and responsive to the needs of the expectations of the citizen. यह ऐसी सरकार बनाने की बात करता है जो जनता के लिए जवाबदेह हो और उनके लिए बेसिकली उनकी जरूरतों, उनकी अपेक्षाओं के लिए उत्तरदायी हो। और लोकतांत्रिक सरकार, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नागरिकों के लिए सरकार को जवाबदेही ठहराने के लिए तंत्र विकसित करती है, है ना। एक ऐसा मैकेनिज्म डेवलप किया जाता है गवर्नमेंट के अंदर कि आप बेसिकली सिटीजन्स जो है वो सरकार को अकाउंटेबल ठहरा सकते हैं। क्या हम ये काम कर सकते हैं? आप बताओगे तुम कैसे करते हैं सर ये काम? है? क्या यहाँ पे विपक्ष होता है? क्या यहाँ पे रिकॉल किया जा सकता है उनको? राइट टू रिकॉल भी होता है आपके पास में? यस, ये सारी चीजें पॉसिबल है। So mechanism for citizen to take part in decision making whenever they think fit. तो यहाँ पे कई तरीका है, खाली ये मत सोचो कि सर पाँच साल बाद में ही वापस मेरे को पूछा जाएगा, इसके बीच में भी कई तरीके हो सकते हैं। अभी हमने देखा था pressure groups, interest groups and all and all, आप सरकार पे प्रेशर बना सकते हो।
Democracy is based on the idea of deliberation and the negotiation. Sir विचार विमर्श होगा, बातचीत होगी, डायलॉग होगा, तब जाके कोई काम आगे बढ़ेगा। And they are based on the political equality, है ना। डेमोक्रेसी किस पे बेस्ड है? राजनीतिक समानता। कोई भी आदमी हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हो, है ना, कोई भी धर्म से बिलोंग करते हो आप, कोई भी देश से, अ, अ, कोई भी प्रदेश से बिलोंग करते हो आप राजनीति में इन्वॉल्व हो सकते हो। The individual have equal weight in the electing representative. क्या कहा था हमने? One person is equal to one vote, right और wrong? One person is having one vote. क्या यह भी महत्वपूर्ण चीज है? Yes. So democracy stand much superior to any other form of the government in promoting the dignity and the freedom of individual. So democracies have had greater success in setting up regular and the free elections and in setting up the conditions for open public debate. क्या आपके पास में अगर यहाँ पे फ्री इलेक्शंस नहीं होते, है ना, रेगुलर इलेक्शंस नहीं होते, तो क्या प्रॉपर डेमोक्रेसी होती? नहीं होती। ये डेमोक्रेसी, थैंक्स टू डेमोक्रेसी, जनतंत्र, लोकतंत्र के कारण ही नियमित और स्वतंत्र और लगातार इलेक्शन होते हैं, सार्वजनिक बहस हो पाती है कि सर किस तरीके से जो है हमारे पास में हम बेहतर काम कर पा रहे, पब्लिकली डिबेट हो पाती है, सारी चीजें खुले में बात हो पाती है। क्या ब्रिटिशर्स के टाइम आप खुले में डिबेट कर पाते थे ये, हैं? उससे पहले कर पाते थे? नेवर पॉसिबल कि हमसे रूलर के खिलाफ कोई आंख भी उठा ले। Democratic government do not have the very good record when it comes to the sharing information with the citizens. कि वह बहुत अच्छा रिकॉर्ड तो नहीं है, सरकार जनता के साथ में ज्यादा जानकारी नहीं साझा करती है। So democratic government is legitimate government, वह वैध सरकार है। मतलब कहीं ना कहीं मोदी जी आज बैठे हैं तो हमने चुना है एमपीज को और मेजोरिटी ऑफ द एमपीज के दल ने उनको अपना प्रतिनिधि चुना है, अपना लीडर चुना है, तो वो बन के बैठे हैं आपके पास में प्राइम मिनिस्टर। सो ये एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट है, ये स्लो हो सकती है क्योंकि इतने सारे एमपी एमएलए, इतने सारे लोगों को साथ में लेके चलना है, लेस एफिशिएंट हो सकती है। अब देखो <clears throat> मनमोहन सिंह जब सरकार में थे तो उस वक्त बेसिकली काफी सारी उनकी भी कंडीशंस थी कि वो कुछ काम कर पा रहे थे पर कुछ काम नहीं कर पा रहे थे। तो यहाँ पे एफिशिएंसी कम हो सकती है, रेस्पॉन्सिव थोड़ा सा, it's not always very responsive और वेरी क्लीन, करप्शन के केसेस भी हो सकते हैं। But democratic government is people's own government, वो जनता की सरकार है, जैसी जनता वैसे सरकार बनेगी, जैसा निर्णय वैसा बेसिकली तुमको सरकार का प्रतिरूप देखने को मिलेगा। अतएव यह कहा जा सकता है democracy remains democracy only as every citizen has the chance of being in the majority at the same point of time. So लोकतंत्र तभी लोकतंत्र बना रहता है जब तक हर नागरिक के पास कभी ना कभी बहुमत में होने का मौका होता है। यदि किसी का जन्म के आधार पर बहुमत में होने से रोक दिया जाता है तो लोकतांत्रिक शासन उस व्यक्ति और समूह के लिए उदार होना बंद हो जाता है, है ना। It cease to be accommodative, it cease to be liberal, है ना, to for the person और the group. Democracy in India has strengthened claim of the disadvantaged and the discrimination section for equal status and the opportunity. और यहाँ पे बताया जा रहा है डेमोक्रेसी इंडिया के अंदर तो और भी स्ट्रेंथ हुई है। ये क्लेम करती है कि सर जो डिसएडवांटेज और <clears throat> डिस्क्रिमिनेट सेक्शन है ना, उनको भी कहीं ना कहीं समानता का अवसर मिलता है। मिलता है कि नहीं मिलता है? महिलाओं को मिल रहा है, ओबीसी को मिल रहा है, एससी को मिल रहा है, एसटी को मिल रहा है। यस और नो? यस।
राइट। तो इस तरीके से इनके ये पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स हैं कुछ समान, कहां कहां पे डेमोक्रेसी अच्छा कर रही है, कहां बुरा कर रही है, क्या सकारात्मक नकारात्मक है, यह आपको पता होनी चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों अगला चैप्टर है हमारे पास में जिसको हम पढ़ रहे हैं, last chapter, the challenges to the democracy, challenges to the democracy. तो जो डेमोक्रेसी के जो चैलेंजेस है आपके पास में, इसको ढंग से पढ़ने की कोशिश कर लीजिए आप लोग, ठीक है ना, बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है आपका ये। और <clears throat> हमारा लोकतंत्र, लोकतंत्र क्या है, लोकतंत्र क्यों है, ठीक है ना, पावर शेयरिंग क्या है, फेडरलिज्म क्या है, डाइवर्सिटी क्या है, जेंडर कास्ट रिलीजन के ऊपर क्या क्या इक्वेशंस है, पावर स्ट्रगल क्या है, हमने समझने की कोशिश की थी आपके पास में, मूवमेंट्स हैं, प्रेशर ग्रुप्स, इंटरेस्ट ग्रुप हमने जाने थे, पॉलिटिकल पार्टीज नेशनल रीजनल है ना, multi party system, alliance system हमने जाना था, फिर आउटकम्स ऑफ द डेमोक्रेसी हम जान चुके हैं बहुत ही अच्छे से। अब चुनौती क्या है, चुनौती क्या होती है कोई भी चीज में, नकारात्मकता है क्या, क्या निगेटिव एलिमेंट्स है, जो चीज डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहा है वो होते हुए भी पिछले 75 साल से हम कह रहे हैं कि India is a democratic republic country, है ना, लोकतांत्रिक गणतांत्रिक राज्य है, प्रजातांत्रिक गणतांत्रिक राज्य है, बट स्टिल अभी भी भारत के अंदर आपको कई कमियां देखने को मिलती है, राइट। हमारे पॉलिटिकल सेटअप में, उसके एग्जीक्यूशन के अंदर कई कमियां देखने को मिलती है, कई चैलेंजेस देखने को मिलते हैं, कई चुनौतियां क्यों है, क्या है, उनको जानने की कोशिश करते हैं। अब इसकी क्या यूटिलिटी रहेगी आपके पास में, इसकी यूटिलिटी प्री के अंदर कोई स्टेटमेंट बना के दे देगा आपको ये, है ना, what are the challenges, which of the following is not a challenge, है ना। अच्छा, फिर मेंस के अंदर बेसिकली यह आपको यूज करना है, सोसाइटी के अंदर यूज कर सकते हो, है ना, प-, अ, जी एस, अ, टू के अंदर बेसिकली इसको यूज कर पाओगे अच्छे से, एथिक्स में इसको यूज कर पाओगे अच्छे से, और कहाँ यूज कर पाओगे, ऐसे में यूज कर पाओगे, है ना, और ऑप्शनल में कहीं ज्ञान पेलना हो तो वहां भी यूज कर पाओगे, ठीक है ना। तो चलो भैया हम चैलेंजेस, चुनौतियों को थोड़ा पढ़ने की कोशिश करते हैं। ब्रेन मैप बना लेना, माइंड मैप बनाना, पॉइंटर बनाना, फ्लो चार्ट बनाना, पर बनाना और याद करना इससे। चलो, सो, काफी स्टेब्लिश जो डेमोक्रेसीज हैं दुनिया के अंदर, काफी सारी जो है वह चैलेंजेस फेस करती है ऑफ एक्सपेंशन। क्या है आपके पास में, अधिकांश स्थापित लोकतंत्र के सामने विस्तार की चुनौती। लोकतंत्र तो है पर वो फैल नहीं पाता। हम भारत लोकतंत्र है, क्या यह लोकतंत्र नेपाल तक पहुंचा पाए? क्या यह लोकतंत्र ढंग से श्रीलंका तक पहुंचा पाए? क्या यह लोकतंत्र ढंग से पाकिस्तान तक पहुंचा पाए? अफगानिस्तान तक पहुंचा पाए? नहीं पहुंचा पाए। तो एक्सपेंशन नहीं हो पाता इसका इजीली आपके पास में। This involves applying the basic principle of the democratic government across all the regions. कि सर आपको कश्मीर से कन्याकुमारी, गुजरात से अरुणाचल प्रदेश, सब जगह पे है ना लोकतांत्रिक सरकार बनानी होगी आपके पास में। अलग-अलग जो सोशल ग्रुप्स हैं, अलग-अलग जो इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको डेमोक्रेसी की लाइन पे सेटअप करके बनाना होगा। समानता का अधिकार, ये अधिकार, फंडामेंटल राइट वगैरह, कानून वगैरह, सब चीजों की पालना करवानी होगी, और हर जगह ये चीज नहीं हो पाती है आपके पास में। So ensuring the greater power of to the local government, के सर खाली सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट नहीं, अब जो लोकल गवर्नमेंट है जैसे अर्बन लोकल बॉडीज और पंचायती राज, इनको भी कुछ स्पेसिफिक पावर्स आपको देनी होगी। मतलब Democracy is all about the grass root level autonomy. कि आप ग्रास रूट पे, आप सबसे नीचे लेवल पे भी, गाँव में, शहरों में, जो हर आदमी जो है डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व कैसे हो सकता है, कैसे पार्टिसिपेट कर सकता है। We are talking about that, we are talking about that. So ensuring the greater power to the local governments, the extension of the federal principles to the units of the federations and the inclusion of the women, minority groups. तो जो वीकर, जो मार्जिनलाइज्ड, जो कहीं न कहीं हंसिया पे रहने वाले लोग हैं, उनको भी बेसिकली जो है यह हमें कैसे इसके अंदर इन्वॉल्व करें। तो क्या हमारा फेडरल सेटअप रहेगा, क्या डेमोक्रेटिक सेटअप रहेगा, अगर रहेगा तो क्या इसका एक्सपेंशन होगा कि नहीं होगा। जो वीकर सेगमेंट है हमारी सोसाइटी का, जो महिलाएँ हैं, जो हमारी माइनॉरिटीज हैं, जो हमारे चिल्ड्रन हैं, जो हमारे ओल्ड एज है, जो हमारे पर्सन विद डिसेबिलिटी दिव्यांगजन है, क्या हम इन सभी का अच्छे से समावेशन, रिप्रेजेंटेशन, प्रतिनिधित्व कर पाएँगे? ये चुनौतियाँ है सर, यह आम चुनौतियाँ हैं लोकतंत्र की। काफी और चैलेंजेस भी है आपके पास में, है ना, हर डेमोक्रेसी के अंदर, इन वन फॉर्म और another form. This involve strengthening of the institutions and practices of the democracy. कि सर जो संस्थाएँ हैं और जो प्रथाएँ हैं उनको कैसे मजबूत किया जा सकता है। संस्थाएँ जैसे इलेक्शन कमीशन बना तो दिया, अब इलेक्शन कमीशन सोचो ऐसे काम करता तो वो, वो मोदी जी बोलते हैं वो राहुल गांधी जी की सदस्यता कैंसिल कर दो, और इधर कैंसिल कर दी जाती तो थैंक गॉड कि हमारे पास तो सुप्रीम कोर्ट है, थैंक गॉड के इलेक्शन कमीशन बहुत स्ट्रांग है, तो आसानी से इन्फ्लुएंस नहीं हो सकता। लोकतंत्र पारदर्शी भी रहेगा और लोकतंत्र की वैल्यूज भी बनी रहेगी आपके पास में। कई चैलेंजेस आते हैं आपके पास में। इस डायग्राम को तुमने बना लावा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। कई चुनौतियाँ हैं आपके पास में, कई डिफिकल्टीज है डेमोक्रेसी के लिए। तीन तरह की चुनौतियाँ हैं। सबसे पहली मूल चुनौतियाँ है, है ना, विस्तार की चुनौतियाँ है, और डेमोक्रेसी को और प्रभावी और डीपन करने की चुनौतियाँ हैं। तो कुछ फंडामेंटल चुनौतियों में कौन सी चुनौती आपके पास में आती है, है ना। सरकार बनाने में चुनौती आ जाती है। सबसे पहले डेमोक्रेटिक सरकार कैसे बनाए, लोकतांत्रिक सरकार कैसे बनाए, जनता द्वारा, जनता के द्वारा चुनी हुई सरकार बनाने में ही चुनौती है, क्योंकि इलेक्शन करवाना होगा, फ्री एंड फेयर होना होगा, बहुत बड़ी मशीनरी लगानी होगी आपके पास में, है ना। आपको सबसे पहले तो जो नॉन डेमोक्रेटिक रूल है उसको हटाना होगा। अंग्रेजों को हटाने के लिए पहली इलेक्टेड सरकार बनाने के लिए सोचो हमने कितनी लंबी स्ट्रगल की थी। कांग्रेस कब बनी थी? अठारह सौ अट्ठावन, अठारह सौ, अठारह सौ पिचासी, एटीन एटी फाइव। उससे कई सालों पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, उससे कई साल पहले और, अ, मूवमेंट्स और एजिटेशन चल रहे। तो सोचो कब से हमने ये इनको नॉन डेमोक्रेटिक रूल्स को हटाने की कोशिश की। और डेमोक्रेसी के भाई उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ उनचास में हमारा संविधान बनता, उन्नीस सौ पचास में हमारे पहले इलेक्शंस होते हैं। तो सोचो हमने कितने वर्षों तक ये स्ट्रगल किए। तो ये सारे चैलेंजेस ही तो है ना, फंडामेंटल चैलेंजेस। कि सरकार बनाने के लिए पहले नॉन डेमोक्रेटिक जो बैठे हैं वहां पे, जो रूलर बैठे हैं वहां पे, जो यहाँ पे शासक बैठे हैं, उनको हटवाओ, just move them, not taking any military help, और मिलिट्री का कोई हेल्प नहीं ले सकते, अदरवाइज आप भी एक डिक्टेटर हो, एक डिक्टेटर दूसरे डिक्टेटर को हरा रहा है, right. Establishing the democratic country peacefully, शांति से, गांधी वाला तरीका से बनाना होगा आपको। So fundamental, uh, foundation of the democracy in Nepal, इसका एक एग्जांपल है कि जो पुरानी सरकार है, राजतंत्र को हटाया गया, किस तरीके से, पीसफुल तरीके से, मिलिट्री की हेल्प से नहीं, शांति के तरीके से, समझाइश के तरीके से नया संविधान लाया गया, नई सरकार बनाएगी। एग्जाम्पल, फंडामेंटल चेंजेस समझ में आए कि डेमोक्रेसी को लाना ही अपने आप में एक चुनौती है, राइट। अच्छा, अगर ला दिए तो उसका एक्सपांशन, उसका विस्तार करना भी एक चुनौती है आपके पास में कि सारे धर्म, सारे रीजन, सारे क्षेत्र, सारे ग्रुप, सारे समूह, सारे कम्युनिटी, सारे, सारे समुदाय उसको माने कि हाँ ये अच्छी बात है, है? अच्छा, ensuring the greater power to the local government, कि खाली आप केंद्र या राज्य सरकार ही नहीं, लोकल गवर्नमेंट, स्थानीय सरकारों को भी कुछ तवज्जो दे, उनको भी कुछ शक्तियां दें, बैकवर्ड क्लास, पिछड़े समूह को भी आगे लेके आए, है ना, और महिलाओं को समानता का अधिकार दे आपके पास में, और जातियां और कास्ट के बेस के ऊपर कोई डिस्टिंक्शन, कोई भेदभाव ना करे आपके पास में। तो यह एक्सपेंशनली चैलेंजेस है। क्या भारत में ऐसा हुआ था और इसको सुधारा गया? यस। क्या यूएसए में ऐसा हुआ नई डेमोक्रेसी के साथ, इसको सुधारा गया? यस। तो आप खाली केंद्र सरकार या राज्य सरकार बना के नहीं कह सकते हम डेमोक्रेटिक, हर संस्थानों के अंदर बेसिकली आपको उसको बेहतरी करनी होगी, हर डायमेंशन में आपको बेहतरी करनी होगी। डीपनिंग, आप उसको और गहरा और सक्षम और बेहतर कैसे बना सकते हैं। <clears throat> Strengthening of the democracy is very important, है ना। मोर पार्टिसिपेशन, जनता का ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेशन हो। कल 2000 का नोट बंद कर दिया मोदी जी ने, अब जनता क्या कह रही है, हमारा तो टीडीएस कट के आता है, हैं? अब जनता कुछ भी नहीं कह रही, नहीं सरकार ने इंटेंशन बताया, सरकार ने कहा आज दो आज 500 का 1000 का नोट बंद, और उसके 8 साल बाद में आज बोल दिया, 7 साल बाद में आज बोल दिया आज 2000 का नोट बंद। तो बोले हो क्या रहा है, व्हाट इज हैपनिंग, कोई क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है, जनता का पार्टिसिपेशन ही नहीं है, सिविल सोसाइटी स्ट्रांग नहीं है। So more participation of the people in the democracy is required, तब डेमोक्रेसी का डीपनिंग होगा, तब डेमोक्रेसी ग्रास रूट पे जाएगी और कंट्रोल जो है रिच और इन्फ्लुएंस लोगों का वह कम हो जाना चाहिए आपके पास में। So equal participation of the governmental decision making, तो जब जनता सरकार को डिसीजन ले, कोई कानून बनाए, जनता से पूछे हम ये कानून बना रहे हैं, आपको क्या लगता है करें या नहीं करें, हाँ पूछा जाता है, नहीं पूछा जाता। फिर वही जनता basically pressure group play card लेकर के कहां खड़ी हो जाएगी, दिल्ली की बॉर्डर पे, तो फिर फार्म लॉज आपको हटाने पड़ेंगे यहाँ पे, राइट और wrong. Equal opportunities to the poor people, गरीब लोगों को भी क्या आप समानता का हक दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं? तब बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, डीपनिंग ऑफ द डेमोक्रेसी, है ना, एक्सपांशन ऑफ द डेमोक्रेसी और फंडामेंटल चैलेंजेस, ये तीन चीजें आपकी इस पुस्तक में दर्शाई गई हैं, है ना। और इन चीजों को कैसे कर सकते हैं, how can we do that, क्या हम पॉलिटिक्स में रिफॉर्म ला सकते हैं? The law has an important role to play in the political reform. कानून अगर आप बनाएं तो कहीं ना कहीं उसके द्वारा यहां पे राजनीतिक सुधार हो सकते हैं। तो कानून में संविधान जो सावधानी पूर्वक तैयार किया गया बदलाव राजनीतिक प्रथाओं को हतोत्साहित करने में और अच्छे लोगों को प्रोत्साहित करने में मदद करेगा, है ना। तो पॉलिटिकल प्रैक्टिसेस जो चल रही है ना कि एक ही आदमी आएगा आगे, है ना, उनको हटाएगा, है ना, वंशवाद वाली चीजें खत्म होगी, डेमोक्रेसी के अनुसार बेसिकली फिर काम होगा आपके पास में। तो प्रिंसिपली पॉलिटिकल प्रैक्टिसेस जो है उस पर फोकस करना चाहिए, रिफॉर्म लेके आओ, स्ट्रेंथन करो डेमोक्रेटिक पॉलिसीज को, फोकस करो पॉलिटिकल रिफॉर्म्स के ऊपर। So it is about the solution, right, it is about the solution, कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं हम, उसकी बात करनी चाहिए हमको। That's it. इसी के साथ में दोस्तों हमने जिस मुद्दे के ऊपर बात की है वह कौन सा है आपका क्लास क्लास टेंथ का डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पार्ट टू जो है वह कंप्लीट हो चुका है, है ना, और टेंथ की यह पॉलिटी डन है नाउ, है ना। आपके आठों के आठों चैप्टर हो चुके हैं, आपको इस पे पीवाईक्यूज अच्छे से अटेम्प्ट करने हैं। Now the ball is in your court, revise कीजिए और रीड कीजिए। और आपको ये क्लास कैसे लगी, आपको लगता है अगर आपने अच्छे से सीखा समझा तो डेफिनेटली आप यहाँ पे लाइक कर सकते हैं, कमेंट करके जरूर बताएँ how did you like this class. इस क्लास को बनाने में आपकी तरफ बाइलिंगुअल इसको शेयर करने के लिए भी हमारे पीछे बैक एंड की तरफ से बहुत ज्यादा मेहनत लगी है। सो यू मेक श्योर कि आप इस क्लास को रिव्यू जरूर करें, रेट जरूर करें और एक अपना हम्बल कमेंट क्लास में जरूर ड्रॉप करें। That will definitely help other students to align with that, ताकि वह यूट्यूब के एल्गोरिदम में पहुंच पाए। थैंक यू, जय हिंद, सर्वदा शक्तिशाली, गॉड ब्लेस यू ऑल।